नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं Parvesh Sangwan. दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप सभी के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के सभी प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के टॉप हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस लेकर आया हूं। दोस्तों, यह वीडियो आने वाले CTET जो 31 जनवरी 2021 को जो एग्ज़ाम है और 25 अप्रैल 2021 को जो REET का एग्ज़ाम है लेवल वन और लेवल टू के लिए, दोनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, इसके अंदर हम सभी CTET, HTET, NVS, KVS और DSSB, UPTET सभी एग्जाम्स के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो सभी डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यह वीडियो आज की हमारी maha marathon class रहने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप के अंदर शेयर जरूर करें। और दोस्तों, आगे भी अगर इस प्रकार की वीडियो चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों, अगर आपको CTET के लिए NVS, CTET के लिए ईवीएस और मैथ्स की पेडागोजी और हिंदी और इंग्लिश की पेडागोजी की मैराथन क्लासेस की अगर ज़रूरत है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर।
जाती है। पहला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा बाल्यकाल यानी चाइल्डहुड का अन्य नाम नहीं है? प्रारंभिक विद्यालय आयु, स्फूर्ति अवस्था, गिरोह से पहले आयु या फिर गिरोह आयु या दल आयु। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक नंबर का क्वेश्चन आपके चाइल्डहुड या आपके एडोलसेंस से पूछा जाता है इनके नाम से संबंधित, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका, बताइए सही आंसर। देखते आज कौन सिकंदर बनेगा आज की क्लास में, कौन पूरे जवाब देगा और पूरे नहीं देगा कौन टॉप करेगा। बेसिकली आज की वीडियो के अंदर कौन टॉप करेगा, और टॉप करने के साथ साथ ये वीडियो मैं आपको कंफर्म कह रहा हूं 20 प्लस नंबर दिला देगी आपके पेपर के एग्जाम में। और जिनकी तैयारी पहले से हो रखी है 25 प्लस का स्कोर वो लोग प्लस CDP के अंदर करने वाले अपने CTET के होने वाले एग्जाम में। तो आज तक की सबसे महत्वपूर्ण वीडियो है CDP की, ठीक है। इसके अलावा आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी CDP के अंदर से। देखिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसका आंसर आपका थर्ड। इसमें पूछा कौन सा नहीं है। जैसे मैं आप, अगर आपकी बात करूं चाइल्डहुड यानी कि आपका बाल्यकाल, इसका जो टाइम पीरियड होता है वो होता है आपका छह साल से लेके बारह साल तक की अवस्था। अब देखो छह साल का बच्चा स्कूल में एंट्री लेता है तो एलिमेंट्री स्कूल एज, प्रारंभिक विद्यालय की अवस्था इसको बोला जाता है, ठीक है। स्मार्ट एज इसको बोला जाता है। अब देखो छह साल से लेके बारह साल तक का बच्चे के दाढ़ी मूछ तो आती नहीं है चेहरे पे, तो बड़ा क्यूट और स्मार्ट लगता है, तो इसलिए उसको स्मार्ट एज बोलते हैं। तीसरा गैंग एज इसको बोला जाता है, जो इसका नाम है। इसके बाकी के तीन, तीन नाम तो हो गए, बाकी के नाम मैं आपको लिख देता हूं, इनको भी आप लिख लो क्योंकि ये भी महत्वपूर्ण है।
इसको खेलों की अवस्था भी कहा जाता है। खेलों की अवस्था किसको कहा जाता है? बाल्य अवस्था को, ठीक है। और खिलौने की अवस्था किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है शेषावस्था को। कंफ्यूज मत हो जाना, खिलौनों की अवस्था शेषावस्था और खेलों की अवस्था बाल्यावस्था। उसके अलावा इसको गंदी अवस्था भी कहा जाता है। गंदी अवस्था कैसे कहा जाता है? देखो छह साल से लेकर जो बारह साल तक का बच्चा होता है उसको गंदगी में बड़ा मजा आता है। जैसे मान लीजिए स्कूल में से आ रहा है, रास्ते में कोई गड्ढा मिल गया, इसके अंदर पानी भरा हुआ है, तो इसके अंदर कूद जाएगा, उसे फर्क नहीं पड़ेगा मेरे कपड़े गंदे हो रहे, बैग गंदे हो रहे, लेकिन वो कूद जाएगा, इसलिए इसको गंदी अवस्था भी कहा जाता है। जीवन का अनोखा काल भी कहा जाता है बाल्यकाल को, यह आपका एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। उसके अलावा तार्किक चिंतन की अवस्था यह भी कहा जाता है आपका बाल्यावस्था को। देखो इसके जितने भी नाम थे जो जो आपके एग्जाम में आज तक पूछे गए या पूछे जाएंगे वो सभी मैंने इसके अंदर इंक्लूड कर दिए। या आपका कंफर्म मान के चलिए आपका एडोलसेंस या चाइल्डहुड से एक नंबर का जरूर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि व्यवहार का स्वयंगात्मक पहलू, इमोशनल एस्पेक्ट पूछा है आपका, निम्न में से कौन से किससे संबंधित है बताना है। सीखने के संज्ञानात्मक पक्ष से, यानी जो कॉग्निटिव डोमेन होता है लर्निंग का उससे, सीखने के भावात्मक पक्ष से अफेक्टिव डोमेन से, सीखने के क्रियात्मक पक्ष से यानी कि कोनेटिव डोमेन से। कोनेटिव डोमेन को बेसिकली साइकोमोटर डोमेन बोला जाता है, इसका दूसरा नाम ये भी है, ठीक है। उसके अलावा सीखने के मनोवैज्ञानिक पक्ष से, बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी आपका, बोल देते हैं ताकि बच्चों को याद हो जाए, वरना वीडियो के मैं कभी नहीं कहता, तो अपनी मर्जी से आप लोग लाइक कर दिया करो। चलिए क्वेश्चन इसका जो आंसर सही हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आपका भाई, देखो इसमें पूछा है स्वयंगात्मक पहलू, इमोशनल एस्पेक्ट, ये होता है आपका अफेक्टिव डोमेन से। अगर आपने पढ़ी होगी, मैंने इसको पढ़ाया हुआ है आपको ब्लूम टेक्सोनोमी के बारे में, इसके ऊपर वीडियो भी बनाई हुई है, ठीक है। ब्लूम टेक्सोनोमी के बारे में मैंने आपको बताया, तो इन्होंने कितने पक्ष बताए थे? इन्होंने बताए थे तीन पक्ष बताए थे। पहला बताया था आपका कॉग्निटिव डोमेन, सीखने का संज्ञानात्मक पक्ष। दूसरा बताया था इन्होंने अफेक्टिव यानी सीखने का भावात्मक पक्ष, और तीसरा बताया था इन्होंने कोनेटिव डोमेन यानी क्रियात्मक पक्ष, जिसको साइकोमोटर डोमेन भी बोल देते हैं। तो सीखने का संवेगात्मक पहलू होता है आपका अफेक्टिव डोमेन से, ठीक है, समझ गए। उसके अलावा एक क्वेश्चन आपको यह दिया हुआ था CTET के एग्जाम में कि व्यवहार का करना, ये तो आपका स्वयंगात्मक पहलू था, व्यवहार का करना निम्न में से किससे संबंधित है? तो देखिए करना हो जाएगा आपका क्रियात्मक पक्ष से, आंसर तब हो जाता है आपका तीसरा। ये दो क्वेश्चन आपके बेसिकली पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। चलिए बात करते हैं अब आपके अगले टाइप के ऊपर, अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका हमेशा पूछा जाता है कि बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में एयरफोर्स पायलट बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि की आवश्यकता है, ठीक है। बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया था? हावर्ड गार्डनर ने, इनको लिख लेना, ये थ्योरी आपके CTET में हमेशा ही पूछी जाती है, हावर्ड गार्डनर की थ्योरी, ठीक है। तो इसमें पूछा है एयरफोर्स पायलट बनने के लिए कौन सी बुद्धि की जरूरत पड़ेगी, वो आपको बताना है, अंतर्वैयक्तिक, भाषिक, गतिक या फिर इंट्रापर्सनल। बताओ सही आंसर क्या होगा।
Thank you SP Verma ji. जी कितनी बुद्धि बताई थी हावर्ड गार्डनर ने? शुरू में बताई थी सात, फिर एक और जोड़ दी थी कितनी हो गई आठ, फिर एक और जोड़ दी नौ। अगर तीनों एक साथ दिख जाए, दो दिख जाए तो आठ के साथ चले जाना, आपके एनसीईआरटी में आठ दिया हुआ है, ठीक है। अगर मैं बात करूं देखो एयरफोर्स पायलट बनने के लिए, तो एयरफोर्स पायलट बनने के लिए किसकी जरूरत होगी आपकी गतिक बुद्धि की, ठीक है, काइनेस्थेटिक की। इसके अंदर क्या होता है, ये होती है आपकी शारीरिक गतिक बुद्धि जो शरीर को गति देती है। ये किस किस के अंदर पाई जाती है? एयरफोर्स पायलट के अंदर पाई जाएगी। और लिख लो नाम जो आपके एग्जाम में पूछे गए, एथलीट के अंदर ये वाली बुद्धि पाई जाती है। उसके अलावा डांसर के अंदर ये वाली बुद्धि पाई जाती है। जो एक्टर और एक्ट्रेस होते हैं उनके अंदर ये वाली बुद्धि पाई जाती है आपकी गतिक बुद्धि, ठीक है। इन सभी के अंदर ये वाली बुद्धि पाई जाती है, शरीर को गति देने वाली बुद्धि। उसके अलावा ये वाली बुद्धि देखो आप, इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल। अब इन दोनों को ध्यान से सुनना। इंटरपर्सनल होता है जब कोई आदमी दूसरों के साथ बड़े अच्छे तरीके से इंटरेक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं देता हूं आपको नेता, जैसे पॉलिटिशियन होते हैं, नेता लोग होते हैं, तो दूसरों की मनोभाव को, दूसरे की दशा को बहुत इजीली समझ जाते हैं और बहुत ही जल्दी इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। जनता की नस पकड़ लेते हैं कि कौन सा मुद्दा उठाया जाए ताकि हमको वोट मिल जाए, तो हो जाता है आपके इंट्रापर्सनल। नेताओं में सबसे ज्यादा होती है बुद्धि। इंट्रापर्सनल वो लोग होते हैं जो खुद के साथ इंटरेक्ट करते हैं, जैसे कि आपके जैसे आध्यात्मिक गुरु जो होते हैं वो आपके इंट्रापर्सनल होते हैं, ठीक है। उसके अलावा कौन सी बच्ची आपकी लिंग्विस्टिक बच्ची, ठीक है, भाषिक बच्ची, शाब्दिक भाषाई बुद्धि बच्ची। इसमें क्या होता है, इसमें शब्दों और भाषा का ज्ञान होता है। जिनके अंदर ये वाली बुद्धि होती है, शाब्दिक भाषा बुद्धि, इनके अंदर क्या पता है मैंने अभी, शब्दों और भाषा का, भाषा का ज्ञान होता है। जैसे जो कवि होता है, देखो उनके अंदर शब्दों और भाषा का कितना बढ़िया ज्ञान मिलेगा। वकील के अंदर बहुत बढ़िया ज्ञान मिलेगा, ठीक है, बहस करवा लो कितनी भी। पत्रकार के अंदर मिलेगा, जो आप टीवी पर देखते हो ना, जो भी न्यूज एंकर पत्रकार देखते हो, उनके अंदर ये वाली बुद्धि सबसे ज्यादा पाई जाती है। तो देखो हावर्ड गार्डनर की ये चारों बुद्धि मैंने करा दी, ये चारों महत्वपूर्ण है। बाकी की जो बुद्धि है उसके ऊपर वीडियो बनाई हुई है डिटेल में, वो देख लेना। बाकी महत्वपूर्ण आपकी ये चारों ही है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला टाइप का क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को, यानी जो उसकी परफॉर्मेंस का करंट लेवल होता है, उसको सहयोग या सपोर्ट द्वारा विस्तारित करता है, तो उसको क्या कहते हैं, वो आपको बताना है। पहला खोजपूर्ण अधिगम, दूसरा समीपस्थ विकास का क्षेत्र यानी जेडपीडी, तीसरा स्कैफोल्डिंग यानी पहाड़ या ढांचा, फोर्थ अंत्य व्यक्ति निष्ठता। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। जैसे कि आप सभी को पता है लेव वाइगोत्स्की, इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था? लेव वाइगोत्स्की ने सिद्धांत दिया था, लिख लो आप लोग चाहे तो, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। ये लेव वाइगोत्स्की ने सिद्धांत दिया था। इस सिद्धांत के अंदर इन्होंने क्या बात बताई थी कि जो बच्चा सीखता है ना, वो अपने समाज और संस्कृति से सीखता है, यानी समाज के साथ इंटरेक्ट करके बच्चा सीख जाता है। जैसे मैं और आप लोग भी हुए जो वीडियो देख रहे हो, हम लोग चीजें कहां से सीखे? अपने समाज से सीखे ना। समाज के अंदर कौन आता है? हमारे घर वाले आ जाते हैं, हमारा स्कूल आता है, हमारे पास पड़ोस वाले आ जाते हैं, रिश्तेदार आते हैं, तो उन्हीं से इंटरेक्ट करके बच्चा सीखता है, ऐसा लेव वाइगोत्स्की कहते थे। तो इन्होंने कहा है अगर बच्चे के करंट इसकी परफॉर्मेंस को जो करंट लेवल है उसको सपोर्ट द्वारा विस्तारित करा जाए, उसको कह देते हैं भाई आपका स्कैफोल्डिंग यानी पार्ट या ढांचा। जैसे एग्जांपल देता हूं, जब हम छोटे से थे तो सभी ने साइकिल चलाना सीखा था, तो साइकिल चलाना आता नहीं था तो कौन सपोर्ट देता था? हमारे मम्मी और पापा सपोर्ट देते थे ताकि हम लोग साइकिल सीख जाए, गिर ना जाए, या हमारे जो बहन भाई होते थे वो सपोर्ट देते थे। तो जो टेम्परेरी सपोर्ट होता है, क्या होता है, जो टेम्परेरी सपोर्ट या जो टेम्परेरी गाइडेंस होती है उसको बोला जाता है स्कैफोल्डिंग, पार्ट यानी ढांचा। आंसर हो जाएगा इसमें आपका तीसरा सही हो जाएगा। उसके अलावा जो ये टेम्परेरी सपोर्ट देता है उसको बोला जाता है M K O, more knowledgeable other. जो ये सपोर्ट देते हैं टेम्परेरी सपोर्ट, इसके अंदर कौन हो गए? मम्मी पापा हो गए, बहन भाई हो गए, आपका टीचर हो गया, मैं यानी मैं भी खुद हूं, मतलब सचिन आपका, आपके लिए एमकेओ, मैं भी तो आपको टेम्परेरी सपोर्ट दे रहा हूं ना, ताकि आपका एग्जाम पास हो जाए और बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाए। दोनों टर्म हो गई आपकी, एमके हो गई आपकी, स्कैफोल्डिंग हो गई। उसके अलावा एक टर्म बची आपकी जेडपीडी, इसको देख लो जेडपीडी क्या कहा जाता है, किसको कहा जाता है? जेडपीडी बोला जाता है, इसको मैं फिगर के माध्यम से समझा देता हूं। जेडपीडी बोला जाता है वास्तविक विकास, इसको चाहे तो आप लिख लो वास्तविक विकास, और जो संभावित विकास होता है, इस इन दोनों के अंतर को, इन दोनों के डिफरेंस को बोला जाता है जेडपीडी। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये वाला एग्जांपल ले लो, यही देता हूं मैं आपको, सबसे बढ़िया एग्जांपल है कि मान लीजिए CTET में तो पास होने के लिए 90 नंबर चाहिए, लेकिन वास्तविक विकास कितना हो रहा है? वास्तविक विकास 80 नंबर तक हो रहा है सिर्फ, ठीक है, 80 तक हो जाते हैं, इक्यासी तक हो जाते हैं, बच्चा इतना स्कोर करता है। और संभावित कितना लेकर चलते हैं? 120 का। लेकिन जब इसको सपोर्ट दिया जाता है, टेम्परेरी सपोर्ट किसी तरीके का इसको प्रोत्साहन दिया जाएगा तो ये 90 को भी क्रॉस कर जाएगा। तो जो संभावित हो गया 120 और जो वास्तविक हो गया 80, इसके बीच का जो अंतर है इसको कहा जाता है जेडपीडी। तो फ्रेंड्स देखिए, लेव वाइगोत्स्की से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण चीजें थी मैंने आपको समझा दी, ये आपका सारा कंसेप्ट हो गया। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन आपको, कोलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास की एक ऐसी अवस्था जिसमें कोई व्यक्ति अपनी नैतिकता को वर्तमान में प्रचलित सामाजिक मानदंडों अथवा नियमों के अनुरूप आंकता है। कौन नैतिकता की कौन सी अवस्था कहा गया वो आपको बताना है। पहला, नैतिकता का पूर्व परंपरागत स्तर यानी pre conventional level of morality, दूसरा कन्वेंशनल लेवल, तीसरा post conventional level, fourth unconventional level. बताओ सही आंसर क्या होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण आपका। मैराथन क्लास आधे सब्जेक्ट की मैं दे चुका हूं, बाकी की जो आएगी उनको मैं जल्दी दे दूंगा, ठीक है। तो बेफिक्र रहिए आप लोग, 31 तारीख तक मैं आप लोगों के साथ बना हुआ हूं, जब तक आपका एग्जाम क्रैक नहीं हो जाता, आपके डिजी लॉकर में नहीं आएगा, ठीक है। डिजी एक बार क्रैक करो एग्जाम, उसके बाद आगे की तैयारी कराऊंगा, ठीक है। CTET को इतना ज्यादा सीरियस मत लो। देखिए जो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा वो सही आंसर हो जाएगा इसमें आपका second, conventional level of morality. इस वाले लेवल में के अंदर क्या होता है, जो नैतिकता होती है वो सोसाइटी के अकॉर्डिंग होती है, सोसाइटी पर बेस होती है। यही तो कहा है ना कि जिसमें व्यक्ति अपनी नैतिकता को वर्तमान में प्रचलित सामाजिक मानदंडों अथवा नियमों के अनुरूप मानता है, यानी इसमें नैतिकता समाज के अकॉर्डिंग होगी। अगर समाज ने कह दिया ये चीज सही है तो सही है, समाज ने कह दिया ये वाली चीज गलत है तो चीज गलत हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर सेकंड हो जाएगा। कोलबर्ग ने कौन सा विकास दिया था? कोलबर्ग ने विकास दिया था मोरल डेवलपमेंट थ्योरी, नैतिक विकास का सिद्धांत, जिसमें इन्होंने कितनी अवस्थाएं बताई थी? जिसमें बताई थी इन्होंने तीन अवस्थाएं बताई थी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर।
अगले टाइप का क्वेश्चन देखो, देखो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान से देना इसका आंसर। एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया, इस खबर को डैश के आधार पर अच्छी तरीके से समझा जा सकता है। पहला मनोसामाजिक सिद्धांत, दूसरा पुनर्बलित आकस्मिकताओं का सिद्धांत, तीसरा मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत यानी साइको एनालिटिकल थ्योरी, फोर्थ पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत, हिरार्किकल नीड्स। बताओ सही आंसर क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका। ये पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए, ठीक है, जो आज की क्लास है पेपर वन और पेपर टू के लिए जितने भी क्वेश्चन आपको करा रहा हूं, मैं बता रहा हूं ना, बीस प्लस आपको अपने एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। इतनी महत्वपूर्ण क्लास आज आपकी, चाहे पेपर वन हो चाहे आपका पेपर टू हो, ये वाली क्लास को जरूर करना, चाहे कुछ और करो या ना करो। देखो जो इसमें आंसर से हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आंसर आपका फोर्थ, पदानुक्रमित आवश्यकताओं का सिद्धांत। किसने दिया था ये वाला सिद्धांत? तो भाई ये वाला सिद्धांत दिया था एब्राहम मैस्लो ने, इसको आप लिख सकते हो। ये वाला सिद्धांत दिया था हिरार्किकल नीड्स वाला एब्राहम मैस्लो ने। अब देखो इस सिद्धांत को ध्यान से समझना, आपको सिद्धांत पक्का समझ में आ जाएगा, दोबारा कभी नहीं बोलोगे। देखो एब्राहम मैस्लो ने इस सिद्धांत के अंदर क्या बताया था, मैं आपको समझा देता हूं, समझते जाना इसको ध्यान से, ठीक है। ये इन्होंने पिरामिड शेप्स के बारे में जितनी भी नीड्स थी हमारी और आपकी जितनी भी नीड्स होती है उनको समझाया था, जिसमें इन्होंने जो नीड्स बताई थी वो पांच टाइप की नीड्स बताई थी। अब देखते हैं कौन कौन सी और नीड्स है पांच टाइप की। जो इन्होंने पहले नंबर पर नीड्स बताई थी, तो पहले नंबर पर इन्होंने बताया था बेसिक नीड्स जो होती है, ठीक है, कौन सी होती है? बेसिक नीड। तो बेसिक नीड के अंदर क्या आता है? तो बेसिक नीड के अंदर आ जाता है भूख, और क्या आ जाता है प्यास, और ये आ जाता है सांस। सबसे पहले आदमी को ये चीज चाहिए। इसको एक एग्जांपल ऐसे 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 समझो कि एक कोई रामू था, अब रामू को भगवान ने नीचे जमीन पर भेज दिया, तो रामू ने कहा कि बस मुझे सबसे पहले भूख, प्यास और सांस दे दो, मेरी जरूरत की सबसे पहली ये चीज है, उसके बाद मैं भगवान जी आपसे कुछ नहीं मांगूंगा। भगवान ने कहा ठीक है ले बेटा तुझे दे दी। पहली हो गई आपकी बेसिक नीड। उसके बाद जब रामू के पास ये वाली चीज आ गई तो रामू ने कहा कि अब मुझे सुरक्षा भी दो, यानी मुझे सेफ्टी दो। तो भगवान ने क्या काम किया, अच्छा तुझे अब सेफ्टी भी चाहिए तो ले एक काम कर, मैं तुझे घर दे देता हूं और मैं तुझे नौकरी दे देता हूं। घर और नौकरी दे दी फिर भगवान ने इसके, तो इसकी सेफ्टी हो गई। अब रामू ने क्या काम करा कि रामू पहुंच गया अब तीसरी स्टेज में, इसको बोला जाता है आत्मीयता। इसको आप लोग लिख लो, इसको बोला जाता है आत्मीयता। अब इसके अंदर क्या काम करता है, अब इसके अंदर रामू बोलता है कि भाई मैं सब, इसको इधर बना देता हूं एक सेकंड। आत्मीयता के अंदर रामू बोलता है कि मैं सबको प्यार करूं और सब मुझसे प्यार करे, ऐसा रामू बोलता है, ठीक है। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, आत्मीयता के अंदर जो आदमी होता है, कोई भी होता है, वो इसके अंदर शादी बनाता है, अपनी फैमिली से इंटरेक्ट करता है, अपनी धर्म या अपनी जाति से इंटरेक्ट करता है, उनसे प्यार करता है। देखते हो ना इस वाली स्टेज के अंदर ये स्टेप बाय स्टेप ऐसी बढ़ानी है। जो अब्राहम मैस्लो ने सिद्धांत बताया ना, बहुत ही परफेक्ट सिद्धांत बताया, देख लेना, इसी के अकॉर्डिंग हमारी लाइफ चलती है। उसके अलावा जो चौथी आपकी स्टेज थी, अब रामू ने कहा ये तीनों चीज तो मिल गई, अब भाई मेरा भी मेरा सम्मान होना चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए रामू की शादी कर दी पर कि चलते ही शादी कर देते हैं, तो रामू ने क्या काम करा कि भाई मैं दहेज नहीं लूंगा। क्यों भाई, मेरे पास भगवान जी आपने सारी चीज दे दी, मुझे भूख प्यास सांस दे दी, सुरक्षा भी मुझे दे दी, और उसके बाद नौकरी वोकरी सब दे दी, अब मैं दहेज नहीं लूंगा, ये मेरे सम्मान के खिलाफ बात होगी, तो ये हो जाएगी आपकी एस्टीम नीड्स हो जाएगी, ठीक है, दहेज ना लेना।
और बेसिकली लड़कों को लेना भी नहीं चाहिए। और लड़कियों के अंदर भी एक ऐसी आ जाती है भावना कि भाई हमें सेल्फ डिपेंडेंट बनना है अपने पैरों के ऊपर, ये नहीं कि लड़के के शादी कर ली उसके ऊपर भरोसे पे हो गए, तो वो वाले इस स्टेज में होते हैं। जो सबसे ऊपर की होती है वो होती है आपकी आत्मसिद्धि, इसको लिख लो आत्मसिद्धि। ये बेसिकली बहुत ही कम लोग यहाँ पर पहुंच पाते हैं आत्मसिद्धि के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है आत्मसिद्धि के अंदर, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन बोलते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है। आत्मसिद्धि को बोलते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। इसके अंदर बोलता है कि अपना यार देश या समाज के लिए कुछ किया जाए। अब रामू इस स्टेज में पहुंच गया कि ये सारी चीज तो मेरी फुलफिल हो गई, क्यों ना अब मैं अपने देश या सम, आ, समाज के लिए कुछ करूं। तो राम पहुंच गया सबसे ऊपर आत्मसिद्धि के अंदर। तो फ्रेंड्स देखो, ये अब्राहम मैस्लो का पदानुक्रमित आवश्यकताओं का सिद्धांत है, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और जो आत्मसिद्धि सिद्धांत के अंदर आप लोग एग्जाम्पल मांग रहे हो तो भगत सिंह सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, भगत सिंह, ठीक है, अपने देश के लिए अपनी जान उन्होंने न्यौछावर कर दी। तो इसको कर लेना जो मैंने आपको बताई है हायरार्किकल नीड्स के बारे में, बहुत ही महत्वपूर्ण आपके एग्जाम में पूछी जाएगी। एंड आई होप मैंने इसको आपको अच्छे तरीके से बता भी दिया, ठीक है। आप लोग रामू की जगह खुद को रख लेना और फिर इसी स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाना। बेसिकली आप लोग अभी किसमें हो खुद बताइए किसमें होंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन आपका, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन, ठीक है, यहां पर बात हो रही है एब्स्ट्रैक्ट लॉजिक और मैच्योर मोरल रीजनिंग की, ये किस स्टेज की विशेषता है वो आपको बतानी है। Sensory motor stage, pre operational stage, formal operational stage या फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। बताओ सही आंसर क्या होगा। देखिए जीन पियाजे बहुत ही महत्वपूर्ण है, आना ही आना है आपके CTET के एग्जाम में। इन्होंने कौन सा विकास का सिद्धांत दिया था? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी दी थी, जिसमें इन्होंने कितनी विकास की अवस्थाएं बताती? चार अवस्थाएं बताती। तो जो बच्चा अमूर्त तर्क और परिपक्व हो जाता है चिंतन के अंदर, वो किस स्टेज में हो जाता है? तो हो जाता है आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में, ठीक है। इनका आप सभी को पता होंगे, ये जन्म से दो साल तक की होती है, ये आपकी दो से दो से सात होती है, ये वाली कंक्रीट आपकी सात से ग्यारह और फॉर्मल होती है आपकी ग्यारह से लेके प्लस तक की या ग्यारह से लेके पंद्रह साल तक की, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा, आपका थर्ड सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर, बहुत ही महत्वपूर्ण आपका जीन पियाजे, ये आते ही आता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास और अधिगम यानी कि आपका डेवलपमेंट और लर्निंग के बीच संबंध को सर्वश्रेष्ठ रूप में जोड़ता है? पहला, विकास अधिगम से स्वतंत्र है यानी इंडिपेंडेंट है, इससे अधिगम विकास के पीछे रहता है। दूसरा, अधिगम और विकास समानार्थक परिभाषिक शब्द है। फोर्थ, अधिगम और विकास एक जटिल तरीके से अंतर संबंधित है। बताओ सही आंसर क्या होगा। आज देखते हैं आज कौन विनर बनेगा जो सभी टेस्ट का आंसर देगा, सबसे टॉप करेगा आज वो। आज लोग देख लेना, इसका मतलब यूट्यूब पे उस बच्चे की तैयारी सबसे बेस्ट होगी जो आज स्कोर करेगा। देखो जो इसका सही आंसर हो जाएगा भाई आपका, वो हो जाएगा फोर्थ, कि अधिगम और विकास एक जटिल तरीके से संबंधित है। भाई एक बात बताओ मुझे, अगर मान लो किसी बच्चे का विकास नहीं हुआ, विकास किसी भी तरीके का हो सकता है, चाहे उसका शारीरिक हो, मानसिक हो, किसी भी तरीके का, अगर सही तरीके से विकास नहीं हुआ तो चीजें सीख पाएगा? नहीं सीख पाएगा वो चीजें। जब तक बच्चे का अच्छे तरीके से विकास नहीं होगा तब तक वो चीजें सीख भी नहीं पाएगा। तो इसलिए दोनों एक तरीके से अंतर संबंधित होते हैं, ठीक है, एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, ना कि अलग-अलग होते हैं। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में दिया हुआ है, बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं, यह निष्कर्ष निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्यों पर आधारित हो सकता है? थॉर्नडाइक, वॉटसन, बंडूरा या फिर जीन पियाजे। बताओ सही आंसर आपका क्या होगा। देखिए आंसर इसमें सही हो जाएगा थर्ड, एल्बर्ट बंडूरा ना। एल्बर्ट बंडूरा ने कौन सा सिद्धांत दिया था? मैं बार बार बोलता हूं, इन्होंने सिद्धांत दिया था, लिख सकते हो आप, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत ये दिया था एल्बर्ट बंडूरा ने कि बच्चा समाज से सीखता है, समाज के अंदर जो चीजें हो रही है उसको अनुकरण करके कॉपी करके सीखता है। इसके लिए इन्होंने क्या काम किया था, एक एक्सपेरिमेंट किया था एल्बर्ट बंडूरा ने एक बच्ची के ऊपर। इसको इन्होंने तीन मूवी दिखाई, ठीक है, ये ऐसे इन्होंने बच्चे को तीन मूवी दिखाई और इस बच्चे के हाथ में यहाँ पर एक डोल दे दी कि तुम इसको पकड़ो अपने पास। तो पहली मूवी इसने दिखाई इसको समाज के ऊपर, जो समाज के ऊपर बनी हो, तो बच्ची ने क्या काम करा डोल के साथ, इसके साथ समाज जैसे रिलेशन बनाना शुरू कर दिया। समाज के बाद इसने इसको मूवी दिखाई प्यार के ऊपर, लव के ऊपर मूवी दिखाई, तो इसने डोल के को प्यार करना शुरू कर दिया। तीसरी मूवी इन्होंने दिखाई हिंसा के ऊपर, तो ये वाली मूवी को देखने के बाद बच्ची ने गुड़िया की गर्दन तोड़ दी। इसका मतलब क्या सीखा आपने कि बच्चों के सामने जो चीजें भी समाज में की जा रही है बच्चा उसको कॉपी करता है, जैसे उसको चीज दिखाई जाएगी बच्चा उसको कॉपी करेगा। तो यही कहा था इन्होंने एल्बर्ट बंडूरा ने अपने सामाजिक अधिगम सिद्धांत में कि बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को जल्द ही सीख लेते हैं। इसलिए हमेशा अपने बच्चों के सामने आपको सभी चीजें पॉजिटिव और अच्छी करनी चाहिए। समझ गए आप इसके बारे में? चलिए बढ़ते अब आप आपके अगली टाइप के ऊपर। मॉडलिंग का संबंध आपके अनु इसी से है, एल्बर्ट बंडूरा से, ठीक है, जब किसी को रोल मॉडल मानकर उसको कॉपी करना स्टार्ट कर देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि मानव विकास के संदर्भ में आनुवांशिकता तथा पर्यावरण यानी हेरिडिटी और एनवायरमेंट की भूमिका के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है वो आपको बताना है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का एकमात्र, ठीक है, ये दिख गया ना, आपने वीडियो देखी थी मेरी पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड वाली, पेडागोजी को उड़ा दोगे आप। और बेसिकली आज की वीडियो के अंदर आपके कंटेंट भी है और पेडागोजी भी है, पूरी कंप्लीट CDP आपकी। दूसरा, मैं आगे ऑप्शन ही नहीं पढ़ा, यही रुक गया। दूसरा, परिवेशीय प्रभाव पूर्ण, पूर्ण रूप से एक व्यक्ति के विकास को निर्धारित करते हैं। तीसरा, मानव विकास को ना तो आनुवांशिकता और ना ही पर्यावरण प्रभावित करते हैं। फोर्थ, आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। देखिए जिस भी ऑप्शन में मैंने कहा था आपको एकमात्र दिख जाए, ठीक है, कि ओनली आपको जिस भी ऑप्शन में दिख जाएगा उस ऑप्शन को देखते ही आप लोग गलत काट दोगे। अब बाकी के तीन ऑप्शन में से बताओ, आंसर सही हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ, कि जो आपकी हेरिडिटी और जो एनवायरनमेंट होता है, अनुवांशिकता और पर्यावरण, ये दोनों ही मानव विकास को प्रभावित करते हैं। अगर अनुवांशिकता, अनुवांशिकता मैंने क्या बताई थी, जो जीन्स होते हैं हमारे पेरेंट्स के, हमारे जो दादा दादी हो गए, पेरेंट्स हो गए, उनके थ्रू हमारे अंदर ट्रांसफर होते हैं। जैसे हमारी आंख, नाक और हमारा जो थिंकिंग होती है सोचने का, हमारे पेरेंट्स से ही तो मिलते हैं जीन्स जो हमको मिलते हैं, ये होती है अनुवांशिकता। जीन्स के अलावा बाकी जितनी भी चीजें हैं वो होती है आपकी एनवायरमेंट यानी कि पर्यावरण। उसके अंदर कौन कौन आ जाएगा, स्कूल आ जाएगा, आस पड़ोस आ जाएंगे, रिश्तेदार आ जाएंगे। तो बच्चे के विकास के लिए इन दोनों का ही होना बहुत ही जरूरी है। ठीक है, बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। संस्कृत की भी मैं जल्दी मैराथन लूंगा, बेफिक्र रहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि शिक्षण के दौरान आवाज में उतार चढ़ाव उदाहरण है, किसका उदाहरण है? उद्दीपन परिवर्तन कौशल का, यानी स्टिमुलस जो वेरिएशन होती है स्किल की उसका, दूसरा समापन कौशल, तीसरा पुनर्बलन कौशल, फोर्थ प्रस्तावना कौशल। बताइए सही आंसर क्या होगा। ठीक है, थैंक यू जी। कुछ बच्चों ने कहा है कि सर जब से मतलब आप इतनी लेट क्यों मिले, कि मतलब आप इतने पहले क्यों नहीं मिले, कि आपकी क्लास देखने के बाद हमने कुछ और देखना बंद ही कर दिया, सिर्फ आपको ही फॉलो करते हैं। ठीक है, थैंक यू ममता जी, वही वाली बात कह रहे हो। अब देखिए मैं इतना टाइम मुझे मिल ही नहीं पाता था कि मैं वीडियो बना पाऊँ। ठीक है, आप सभी को पता है बेसिकली मेरी जॉब भी होती है, तो जो सरकार पैसा देती है उसको भी बनाना पड़ता है भाई। चलिए तो देखिए जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आपका फर्स्ट, उद्दीपन परिवर्तन कौशल में। आपने देखा होगा ना कि जो कभी-कभी टीचर होता है कुछ ना कुछ अपने व्यवहार में परिवर्तन कर लेता है। बेसिकली उद्दीपन परिवर्तन व्यवहार परिवर्तन की बात हो रही है। जैसे अगर मैं अभी पढ़ाते पढ़ाते क्या काम करूं, उद्दीपन परिवर्तन कौशल इतनी तेज बोलूंगा, तो अगर मैं अपनी आवाज में उतार चढ़ाव करूंगा तो आपका क्या होगा, सीधा इंटरेक्ट करोगे मेरी तरफ को कि एकदम क्या हुआ, तो ये हो जाता है आपका उद्दीपन में परिवर्तन कौशल। ठीक है, जैसे कुछ टीचर होते हैं, मैंने आपको बताया था हमारे जो एक मैडम थी वो क्या काम करती थी, चुपचाप बैठ जाती थी, मतलब बिल्कुल मुंह को ऐसे बंद करके। तो समझ जाओ क्या कर रही है, अपने उद्दीपन जो होते हैं उनके अंदर परिवर्तन कर रही है, बच्चे सब चुप हो जाते थे। ठीक है, तो ये सभी जो व्यवहार में परिवर्तन होते हैं उसी को कहा जाता है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगले टाइप का क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा दिया गया था, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का, एरिक्सन, डार्विन, स्किनर या फिर जॉन डीवी। बताओ सही आंसर क्या होगा। उद्दीपन परिवर्तन सो नोट्स पढ़ के ऐसे लग रहा है क्वालिफाई हो जाएगा, वेरी गुड। नोट्स पढ़ने के बाद भी क्वालिफाई की बात करो, मतलब सिर्फ खाली नब्बे नंबर। नोट्स प्लस वीडियो दोनों को देखो, जो शुरू से टारगेट लेकर चल रहे हैं ना। अच्छा मैं कहता हूं कि अगर आप सात दिन पढ़ लिए तो आप पास हो जाओगे, लेकिन अगर आप कई महीनों से तैयारी कर रहे हो, आपको पता है कई महीने हो गए CTET की, तो आपको कम से कम 130 प्लस नंबर लेके आनी चाहिए। ठीक है, कोई बोलते हैं कि CTET के एग्जाम पास करने के लिए इसमें एक साल की जरूरत पड़ती है, कई महीनों महीनों की जरूरत पड़ती है, बहुत ही गलत बात है, इतनी जरूरत नहीं पड़ती। ठीक है, इतना बड़ा ये एग्जाम भी नहीं है। आंसर से हो जाएगा इसमें भाई आपका John Dewey, child centred जो एजुकेशन थी उसके विचारक कौन थे? जॉन डीवी थे, ठीक है। अच्छा एक चीज और देख लो, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में क्या होता है, बाल केंद्रित शिक्षा में मतलब सेंटर्ड में बच्चा रहता है, जितनी भी सारी चीजें लाई जाएगी वो बच्चे के लिए हित के लिए जाएगी। अगर बच्चे के लिए फायदेमंद है तो ठीक है, अगर नहीं है तो उसको छोड़ देंगे। इसके अलावा जॉन डीवी ने एक और कंसेप्ट आपका दिया था, अगर आपको याद हो, इन्होंने शिक्षा की त्रिध्रुवीय प्रणाली बताई थी। कौन सी बताई थी? त्रिध्रुवीय प्रणाली। इसको भी चाहे आप लोग लिख ले लो, लिख लो, महत्वपूर्ण है। इंग्लिश के अंदर बात करूं तो ट्राइपोलर प्रोसेस बताया था। अब इस त्रिध्रुवीय प्रणाली में इन्होंने कौन कौन से तीन फैक्टर बताए थे, देखिए इसके अंदर जो इन्होंने फैक्टर बताए थे तीन, यहां पर लिख देता हूं मैं। इसके अंदर बताया था आपका पहला टीचर, टीचर के अलावा दूसरा बताया था आपका बच्चा यानी कि बालक, और तीसरे नंबर पर बताया था पाठ्यक्रम, करिकुलम, ठीक है। ये त्रिध्रुवीय प्रणाली में तीन फैक्टर बताए थे। जो टीचर होता है वो तो होता है स्वतंत्र चर, बच्चा होता है आपका क्या हो जाएगा आश्रित चर, और पाठ्यक्रम हो जाएगा आपका इंटरमीडिएट यानी कि मध्यस्थ चर। इनको देख लेना, कभी-कभी सिंपल पूछा जाता है त्रिध्रुवीय प्रणाली में कौन सा है, तो इन तीनों से ही आपका क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। जॉन डीवी ने बताया था ट्राइपोलर प्रोसेस के बारे में। चलिए बढ़ते हुए आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए ये क्वेश्चन आपका लिया हुआ है सोशलाइजेशन से, कि निम्नलिखित में से कौन से कारक बच्चे के समाजीकरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? मीडिया, स्कूल, फैमिली या फिर पास पड़ोस। बताओ सही आंसर क्या होगा। ये विकास मात्रात्मक और गुणात्मक वाला क्वेश्चन अभी आएगा आएगा। मैंने कहा ना आज की वीडियो के अंदर जितने भी क्वेश्चन आंसर है, जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, सभी को इंक्लूड किया हुआ है। आपका कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा मुझे नहीं लगता, ठीक है। चलिए देखते हैं जो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आपका फर्स्ट, जो सोशलाइजेशन होता है, जो समाजीकरण होते हैं भाई, उसमें मीडिया भी भूमिका निभाता है, स्कूल तो निभाते ही निभाते हैं, परिवार तो सबसे पहले निभाता है और पास पड़ोस निभाते हैं। ये तो हो गया आपका आंसर पहला। अब मुझे एक बात बताओ, जो समाजीकरण होता है, जो सोशलाइजेशन होता है, उसकी प्राथमिक एजेंसी कौन सी होती है? सबसे पहली एजेंसी कौन सी है, कौन सी होती है सोशलाइजेशन की? बताओ कमेंट बॉक्स में। देखो प्राथमिक एजेंसी होती है बच्चे का परिवार, क्योंकि सबसे पहले बच्चा जो भी चीज सीखता है अपने परिवार से सीखता है, अपनी फैमिली से सीखता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं सेकंड की, यानी गौण की, यानी द्वितीय एजेंसी की बात करूं तो द्वितीय में आ जाएगा, उसके बाद आपका स्कूल आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद स्कूल आ जाएगा, पहले में परिवार, दूसरे में स्कूल, ये आपका सोशलाइजेशन के अंदर आता है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। इसे देखिए, अगले टाइप का क्वेश्चन आपका, जब एक क्षेत्र का अधिगम, ध्यान से पढ़ना इसको, दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता करता है तो इसको कहा, क्या कहा जाता है? Positive transfer of learning, negative transfer of learning, zero transfer of learning और फोर्थ हो जाएगा आपका एब्सोल्यूट ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक टाइप का आपका ट्रांसफर ऑफ लर्निंग का क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर।
देखिए क्वेश्चन को ध्यान से समझना। अब एक बात बताओ, सिंपल से मैं आपको बताता हूं। अगर मान लीजिए आपने आज CDP पढ़ी, CDP पढ़ी, आपका CTET का एग्जाम पास हो गया CDP पढ़ने के बाद, उसके बाद मान लीजिए कोई वैकेंसी निकलती है, टीचिंग की जॉब निकलती है, वहां पे भी आपको CDP से संबंधित क्वेश्चन आंसर पूछने को मिल गए, तो आपने जो यहां पर पढ़ा वो आपको आगे काम आया, यानी आपका क्या काम किया, सहायता करा। तो जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे के क्षेत्र में सहायता करता है तो बोला जाता है भाई पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, धनात्मक अंतरण। दूसरा, इसके अलावा देखते हैं, अगर मान लीजिए आज आपने CDP पढ़ ली और CDP पढ़ने के बाद आप अपना बैंक का या एसएससी का एग्जाम देने चले गए, तो बताओ CDP इन एग्जाम में आएगी नहीं आएगी? तो जब सहायता की जगह ये क्या काम करता है, बाधक बनता है, यानी समस्या बन जाता है। जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे में समस्या बन जाता है, वो हो जाता है आपका नेगेटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, यानी कि ऋणात्मक अंतरण। उसके अलावा मान लीजिए आपने CDP पढ़ ली और CDP पढ़ने के बाद आपने अपने जैसे CTET की तैयारी कर रहे हो तो ईवीएस पढ़ दी। अब CDP का ना तो रोल ईवीएस के अंदर है, ना तो इससे आपको फायदा होगा ना नुकसान होगा, ये हो जाएगा आपका जीरो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, यानी अधिगम का शून्य अंतरण। तो देखो तीनों ही मैंने आपको बता दिए, तीनों ही महत्वपूर्ण है, कोई ना कोई सा एक नंबर का इन्हीं में से आपको देखने को मिलता है। चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगले टाइप का क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि संज्ञान और संवेग, यानी कि जो आपका कोग्निशन और इमोशंस होते हैं, इसके बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है वो आपको बताना है। ये दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र प्रक्रिया है, यानी इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से। दूसरा, ये दोनों परस्पर जुड़े हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तीसरा, संज्ञान संवेगों को प्रभावित करता है किंतु संवेग संज्ञान को प्रभावित नहीं करता। फोर्थ, संवेग संज्ञान को प्रभावित करता है किंतु संज्ञान संवेगों को प्रभावित नहीं करता। बताओ सही आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका। देखिए जो सही आंसर हो जाएगा, मैंने आपको बताया हुआ है संज्ञान क्या होता है, कोग्निशन के बारे में आपको बताया था। इसके अंदर सिर्फ ये जान लो, इसका मतलब होता है जानना, किसी भी चीज को जानना। जैसा आपसे कोई पूछे कि भाई यूट्यूब पे सबसे बढ़िया कौन पढ़ाता है, तो सचिन पढ़ाता है, आपको इसकी जानकारी है, सिर्फ जानना, ये होता है कोग्निशन। उसके अलावा इमोशंस हमारे कौन से होते हैं, ये देखिए इमोशंस और संवेग कौन से होते हैं। जैसे मान लीजिए गुस्सा करना, दुख जाहिर करना, हंसना, ये सब हमारे इमोशंस होते हैं। अब एक बात बताओ, किसी की शादी है, अब किसी की शादी पर बेसिकली कौन सा इमोशन यूज किया जाता है, हंसने का, हंसी खुशी का माहौल होता है। अगर वहां जाकर कोई गुस्सा करे, क्रोध करे, या फिर वहां जाकर रोना शुरू कर दे, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, यानी उसको जानकारी नहीं है। तो संज्ञान और संवेग का दोनों का ही आपस में जुड़ा होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब तक हमें संज्ञान नहीं होगा, कोग्निशन नहीं होगा इमोशंस का, तब तक हम चीजों को सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं कर पाएंगे और शादी में जाके पिटेंगे और जाके अलग से, ठीक है। तो इसलिए दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण होती है और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, संज्ञान और संवेग। आंसर सेकंड से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक अच्छा स्कूल या विद्यालय वह है, कौन सा है अच्छा स्कूल वो आपको बताना है, जो कड़ी प्रतियोगिता की भावना पर जोर देता है, ठीक है, लिख लो भाई इसको, कड़ी प्रतियोगिता। अगला, जहां प्रत्येक बालक खुशी का अनुभव करे वह बिना एक दूसरे के सहयोग से व्यक्तिगत रूप से सीखते हैं, ये भी ठीक है भाई। आगे, जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे तथा कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए। फोर्थ, जो आदर्श उत्तरों को याद करने, आगे मैं पढ़ भी नहीं रहा, याद करना दिख गया, ठीक है। अब देखिए, जो मैंने आपको पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड वाली वीडियो बताई हुई है ना, उससे आप पेडागोजी को अपने एग्जाम के अंदर पूरा उड़ा दोगे। ये आपको नेगेटिव वर्ड बताए थे, देखते काट दो, सिंपल सा आपका एक ही ऑप्शन बचा, तीसरा आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। यूट्यूब पर सर्च मार लेना पॉजिटिव और नेगेटिव टैग वर्ड के नाम से, वरना नोट्स के अंदर मैंने सब डाले हुए, वहां पे आपको सब मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि सीखने के बारे में यानी लर्निंग के बारे में नीचे स्टेटमेंट दिए हुए कौन सा सही है वो आपको बताना है। कि सीखना कौशलों के संचय के समान है। सेकंड, सीखने को सामाजिक क्रिया सुविधा देती है। थर्ड, सीखना एक निष्क्रिय, आगे में पढ़ी नहीं रहा, मैंने कहा था जहां पर भी आपको बच्चे या बच्चे से जुड़ी चीजें दिख जाएगी उसको देखते ही टिक कर देना। और सीखना शिक्षार्थियों के पूर्व ज्ञान पर आधारित नहीं है। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक तो मैंने गलत काट दिया, तीन में से बताओ, तीन को लॉक कर दो। देखो इसमें पूछा है कौन सा सही है, ये आपका नेगेटिव है, निष्क्रिय है, तो ये तो गलत काट दिया ना, ठीक है कुमार जी। आंसर जो इसका सही हो जाएगा इसमें आपका, इसमें सही पूछा है तो सही हो जाएगा इसमें आपका सेकंड, कि सीखने को सामाजिक क्रियाएं सुविधा देती है। अब देखो चाहे आप लोग हो चाहे मैं लोग हूं, मैं हूं, तो हम लोग किससे सीखे, अपने समाज से सीखे ना भाई। समाज के अंदर जितनी भी प्रोसेस होती है तो उन्हीं से तो हम लोग सीखते हैं। तो सीखने के बारे में सबसे सही चीज है। और जो सीखना है शिक्षार्थियों को पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है, ठीक है। जो चीज अगर बच्चों को पता है, अगर उसके बेस के ऊपर उसको सिखाया जाएगा बहुत ही जल्दी सीखे हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हो जाएगा सही अगर ये आपको आधारित होता है मिल जाए, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आप लोगों से जुड़ा हुआ है। अब क्या होगा, हमसे कैसे जुड़ा हुआ है अब बताऊंगा कैसे जुड़ा हुआ है। देखिए इसको समझिए पहले, ये सचिन को यहां पर ला देता हूं। फ्रेंड्स उम्मीद करूंगा इस बार इस सचिन को आप लोग टॉप पर ले जाओगे, ठीक है। मैं आपसे ये उम्मीद करूंगा। बेसिकली मैं आप लोगों से ज्यादा मांगता भी नहीं हूं कुछ, लेकिन इसको आप लेकर चले जाना इस बार, इतनी मेहनत आप लोगों के लिए हो रही है। क्वेश्चन आपका, आकलन प्रक्रिया के दौरान कुसुम की उत्तेजना ऊर्जापूर्ण होती है जबकि महेश की उत्तेजना अनुत्साही होती है, तो दोनों के भावनात्मक अनुभव यानी जो उनके इमोशनल एक्सपीरियंस है उनके अंतर किससे संबंधित है। पहला आपका अनुकूलन का स्तर यानी जो लेवल ऑफ एडेप्टेशन होता है, विचारों का घनत्व, समयांतराल या फिर भावना की पराकाष्ठा। बताओ सही आंसर क्या होगा। अब देखो CTET का एग्जाम आप लोग सब देने वाले हो, आप में से कुछ लोग तो होंगे कुसुम जैसे, जो पता क्या होंगे, उनके अंदर उत्तेजना ऊर्जापूर्ण होगी कि बस जल्दी से पेपर मिल जाए, फाड़ दम पेपर के अंदर से, और सर ने जैसे बताया था इस CTET को उड़ा के अपनी आगे की वैकेंसी की तैयारी करे, जल्दी से आ जाए। कुछ तो होंगे ऐसे।
कुछ होंगे जिनकी तैयारी नहीं हुई, अभी तक नहीं होगी, वो होंगे महेश जैसे। वो कैसे होंगे? उनके अंदर उत्तेजना अनुत्साही मिलेगी, एक दूसरे का मुंह देखते मिलेंगे क्लासरूम के अंदर कि यार कुछ आता ही नहीं, इधर उधर से कुछ मिल जाए। <laughs> तो बेसिकली भावनात्मक अनुभवों का अंतर किससे संबंधित है? तो देखिए जो आंसर सही हो जाएगा इसमें आपका वो हो जाएगा आपका फर्स्ट लेवल ऑफ एडेप्टेशन, अनुकूलन का स्तर से। अनुकूलन के बारे में मैंने आपको बताया हुआ क्या हुआ है, वातावरण के साथ खुद को तालमेल बैठाना, ये होता है आपका अनुकूलन यानी कि एडेप्टेशन। आंसर पहला से हो जाएगा। अब देखिए ये यार मैंने आंसर ही बोल दिया, देखो जल्दबाजी में आंसर ही निकल गया, ठीक है। आंसर जो इसमें सही हो जाएगा आपका हो जाएगा थर्ड, एडोलसेंस यानी कि किशोरावस्था। ये दोनों ही अवस्था में से संबंधित एक नंबर आपके एग्जाम में कंफर्म आएगा। इसमें कहा हुआ है सुनहरी अवस्था, गोल्डन एज, वो कहा जाता है किशोरावस्था को। अगर मैं किशोरावस्था की बात करूं तो ये हो जाती है आपकी जब 12 साल का अंत होता है और 13 साल की शुरुआत होती है, और आपके जब से लेके 18 साल तक की एज होती है आपकी एडोलसेंस, ठीक है। इसके अलावा इसके और बाकी के नाम लिख लो। संघर्ष की अवस्था किसको कहा जाता है? किशोरावस्था को कहा जाता है। तनाव की अवस्था किसको कहा जाता है? किशोरावस्था को कहा जाता है। आंधी तूफान की अवस्था किसको कहा जाता है? ये सभी वो एक नाम है इसके जो एग्जाम में आपके पूछे गए, ठीक है। ये भी किशोरावस्था को कहा जाता है। उलझन की अवस्था किसको कहा जाता है? वो भी आपका किशोरावस्था को कहा जाता है। अमूर्त चिंतन की अवस्था किसको कहा जाता है? लिख लो भाई साथ के साथ, इतना आपको शायद कोई नहीं बताएगा। किशोरावस्था को कहा जाता है। जीवन का सबसे कठिन काल किसको कहा जाता है? तो किशोरावस्था कहा जाता है। एक और कौन सा बच गया अभी? एक और बच गया आपका, हाँ, वीर पूजा किसके अंदर होती है? हीरो वर्शिप किसके अंदर होती है? किशोरावस्था में होती है। जब किसी को अपना आइडल मान के उसको फॉलो करते हैं, इसको हीरो वर्शिप यानी वीर पूजा कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने सभी इसके नाम बता दिए किशोरावस्था के, मुझे नहीं लगता एग्जाम में इससे बाहर किशोरावस्था पूछा जाएगा। इनको कर लेना अच्छे तरीके से, आपका एक नंबर पक्का करा देंगे। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि role of a teacher in a class is to, कि किसी कक्षा में शिक्षक की भूमिका क्या होगी, बताइए। अच्छा एक चीज, क्वेश्चन मत पढ़ो अभी, इस क्वेश्चन को भूल जाओ। मेरी एक चीज ध्यान रखो जो मैं सबसे पहली चीज बता रहा हूं, जब भी अगर आपको एज ए टीचर आंसर देना होगा तो हमेशा एक आइडियल टीचर बनकर आंसर देना होगा। दूसरी बात, जब भी आपको किसी बच्चे के अकॉर्डिंग आंसर देना होगा, मैंने क्या बताई थी, उस बच्चे को अपना बच्चा समझकर आंसर देना कि ऑप्शन के अंदर जो बच्चा पूछा गया है वो हमारा खुद का बच्चा है। अब हम खुद के बच्चे के लिए क्या चीजें सही रहेंगी, आप पेडागोजी में मात नहीं खाओगे, कभी आंसर को गलत नहीं करोगे अगर आपने ये चीजें फॉलो कर ली तो, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन की। तो बताओ शिक्षक की भूमिका क्या होगी? समय सारणी का कठोरता से, आग में ऑप्शन ही नहीं पढ़ना, कठोरता, कठोरता से पालन करना आ गया। सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जुटाना और शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप की चिंतन की सुविधा देना, ठीक है भाई, अभी तक दूसरा सही लग रहा है। अपने ज्ञान से शिक्षार्थियों को परिपूर्ण करना और उन्हें परीक्षा के लिए तैयार करना, मैंने क्या बताई थी, जहां पर भी परीक्षा के लिए तैयार करने की बात आ जाएगी, उसको ग्रेड अंकों के लिए तैयार करने की बात आ जाएगी, व्यावसायिक शिक्षा की बात आ जाएगी, वो ऑप्शन आपका नेगेटिव हो जाएगा।
फोर्थ है सीधे तरीके से ज्ञान पहुंचाना और उन्हें शिक्षार्थियों को सही उत्तर के लिए तैयार करना, ये तो वैसी ऑप्शन है। देखो ये नेगेटिव टैग वर्ड जैसे आपको दिखे, आपने ये ऑप्शन गलत काट दिए, ठीक है, सीधा आपका आंसर बचा दूसरा, ये आपका दूसरा आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और फ्रेंड्स ये मेरी वाली चीज को इंप्लीमेंट जरूर करना, क्वेश्चन के अंदर अपने आप को एज ए टीचर बनकर आंसर देना, एज ए टीचर बनकर, और जो बच्चे के परिप्रेक्ष्य में जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो समझना है हमारा खुद का बच्चा है, कौन सा बच्चा है, खुद का बच्चा है, आप आंसर गलत नहीं दे सकते, आपकी आत्मा भी आंसर गलत नहीं दे पाएगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं अब कि निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन यानी फॉर्मेटिव असेसमेंट के लिए उचित उपकरण नहीं है, वो आपको बताना है। मौखिक प्रश्न यानी कि जो ओरल क्वेश्चन होते हैं, सत्र परीक्षा, टर्म टेस्ट, प्रश्नोत्तर और खेल, या फिर दत्तकार्य या फिर असाइनमेंट। बताओ सही आंसर क्या होगा। देखिए फॉर्मेटिव असेसमेंट के बारे में मैंने आपको बताया था, फॉर्मेटिव असेसमेंट वो असेसमेंट होता है जो आपका लर्निंग, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता रहता है। जैसे मैं अभी आपको क्लास पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान अगर मैं आपसे अभी कुछ क्वेश्चन पूछने लग जाऊं, आपसे कुछ मौखिक प्रश्न कर दूं, ठीक है, ये हो जाएगा। अगर आपसे कुछ और क्वेश्चन पूछ लूं, ये भी आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट हो जाएगा। अगर आपको कुछ असाइनमेंट दे दूं, ये भी आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट हो जाएगा। सत्र परीक्षा आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट नहीं होती, ये आपके समेटिव असेसमेंट होती है, इसको आप लिख लेना, ये होती है आपके समेटिव असेसमेंट, ठीक है, योगात्मक आकलन जिसको हिंदी के अंदर बोलते हैं। तो आंसर इसमें आपका सेकंड सी हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है आपका फॉर्मेटिव समेटिव एग्जाम में देखने को मिलते हैं। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, शरीर के केंद्रीय भाग से परिधियों या अंगाग्रों की ओर का विकास दर्शाता है, क्या दर्शाता है बताइए। विकेंद्रीकृत विकास के सिद्धांत को, मध्य बाह्य विकास के सिद्धांत को, सोपानीय विकास के सिद्धांत को, या फिर विकिरणीय विकास के सिद्धांत को। बताइए इसे आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स आज ऐसा लग रहा है कि आप लोग दस हजार कूद जाओगे, ठीक है, अभी छह हजार आए हैं तो मुझे लग रहा है आप लोग चाहे तो वीडियो को शेयर कर देना जो भी अपने यार दोस्त हो उनके पास, क्योंकि मैं चाहता हूं मेरी अभी तक सबसे बढ़िया वीडियो बन जाए, क्योंकि इसके अंदर बनाने के लिए मुझे पूरी मेहनत लग गई है आप लोगों के लिए। और तभी तो कह रहा हूं इस वीडियो के अलावा आपको CDP देखने को जरूरत नहीं पड़ेगी, बीस प्लस नंबर दिला देगी आपके CTET के एग्जाम में। और आज देखना भी है मुझे कि कौन आज की वीडियो के अंदर टॉप करता है बच्चा। आंसर जो सही हो जाएगा भाई इसमें आपका वो हो जाएगा इसमें आपका सेकंड, ठीक है, कि मध्य बाह्य विकास के सिद्धांतों को। देखो जैसा मान लो ये बच्चा है, मैं बत-, बना देता हूं ड्राइंग तो मेरी उल्टी सीधी खैर बनेगी। ये रहा बच्चा, ठीक है, ये बन गया बच्चा। अब ये इसमें पूछा है जब केंद्रीय भाग से यानी सेंटर से यानी इसके पेट से बाकी के अंगों की ओर जाता है, यानी इसके पहले पेट के अंदर इसका विकास हुआ, बाकी के इसके बाद इसके और जो इसके पार्ट्स है उनका विकास हुआ, फिर उसके बाद इसका मस्तिष्क का हुआ, तो ये हो जाएगा आपका मध्य विकास के सिद्धांत का, ठीक है। एक विकास इसके अंदर आपका होता है मस्त का दोमुखी विकास, इसको आप लिख लो मस्त का दो मुखी विकास। ये वाला किससे शुरू होता है? इसके अंदर पहले बच्चे का सबसे पहले मस्तिष्क का विकास होता है, उसके बाद बच्चे के सारे बॉडी पार्ट्स का विकास होता है। ये दो तरीके के विकास आपके अपने एग्जाम को देखने को मिलते हैं, दोनों ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। देखिए बच्चे का क्या हाल हो गया बेचारे का। <laughs> चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। इसको देखो कि हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानी को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता तो घर के कार्यों में लगा रहता है और माता साहसिक गतिविधियों को करती है। तो यह कदम किस लिए महत्वपूर्ण है? करिकुलम में ये चीज दी गई है ना ऐसे, तो ये बताया गया है किस लिए आपका जेंडर पक्षपात को सशक्त बनाता है, दूसरा जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है, तीसरा जेंडर स्थिरता को प्रोत्साहित करता है, फोर्थ जेंडर विभेदीकरण को बढ़ाता है। बताओ सही आंसर क्या होगा? एक नंबर का आपके एग्जाम में देखने को मिलता है जेंडर से संबंधित, बताइए। और देखो इसमें अलग-अलग टाइप के भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं जो बेसिकली इसने पूछा है। ये आपका जो आंसर से हो जाएगा वो हो जाएगा भाई इसमें आपका सेकंड, जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त कर रहा है। जहां पर भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाए कि जो पुरुष होते हैं, चाहे इसमें पिता लिया हो चाहे कुछ भी होता है, पुरुष सिर्फ साहसी काम कर सकते हैं, यानी बाहर के काम कर सकती है, और जो माता होती है वो घर के काम में लगी होती है। अगर ऐसा क्वेश्चन आपको दिख जाए तो वो आदमी समझ लेना वो आपका लैंगिक पूर्वाग्रह यानी जेंडर बाइस से वो आदमी ग्रसित होगा। या फिर दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि जो लड़कियां होती है वो मैथ्स के अंदर कमजोर होती है और लड़के मैथ्स के अंदर अच्छे होते हैं, ये भी आपका लैंगिक पूर्वाग्रह से है। उसके अलावा लड़के होकर रोते हो, ये आपके CTET में पूछे गए जो क्वेश्चन बता रहा हूं, लड़के होकर रोते हो तो यहां पर भी क्या हो रहा है, लड़के रो नहीं सकते क्या, तो वो भी आपका लैंगिक पूर्वाग्रह से संबंधित आपका, ठीक है। लड़कियों को गानों के लिए वरीयता दी गई, लड़कों को नहीं दी गई, क्यों? पहले से धारणा लड़कियों का गाना अच्छा गाती है, तो ये भी आपका लैंगिक पूर्वाग्रह से ग्रसित है। लेकिन जो करिकुलम है, जो पाठ्यचर्या है, उसमें आपके जब ऐसे टॉपिक दिए हुए वो इसलिए दिए गए ताकि आपकी जेंडर रूढ़िवादिता है इसको समाप्त किया जाए और लड़का और लड़की के अंदर कोई भेदभाव ना किया जाए, दोनों को इक्वल माना जाए, समान माना जाए, ठीक है, इनइक्वालिटी की बात नहीं होती। तो ये हो जाएगा आपका आंसर सेकंड सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगले टाइप का क्वेश्चन आपका, इसको देखते हैं कि औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू किन के बीच होगा? 50 से 59, 70 से 89, 90 से 109, 110 से 129। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा? सभी की मैराथन आएगी, आधी मैराथन आई आपकी 90 से लेके 109 के बीच में एवरेज इंटेलिजेंस वाला जो बच्चा होता है। उसके अलावा जिन बच्चों की बुद्धि लब्धि, इसको भी लिख लो, 130 प्लस या 140 प्लस होती है, 140 लिख लो आप, ठीक है, एग्जाम में 140 आया हुआ। तो ये होते हैं आपके प्रतिभाशाली बच्चे। कौन से होते हैं? प्रतिभाशाली बच्चे। ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो दोनों के बारे में बता दिया। इसके अंदर एक चीज और ऐड कर लो, आईक्यू का जो फॉर्मूला होता है, तो बुद्धि लब्धांक का फॉर्मूला होता है, वो होता है आपका M A upon C A into hundred. ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। ये फॉर्मूला रख देना, वैल्यू पुटअप करना, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। हाँ भाई, संस्कृत की भी होने वाली है, बेफिक्र रहिए, संस्कृत की होगी मैराथन। क्वेश्चन आपका, which one of the following is central to learning.
कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सीखने के लिए प्रमुख है? अनुबंधन यानी कंडीशनिंग, रट कर याद करना, अनुकरण या फिर अर्थ निर्माण। बताओ सही आंसर क्या होगा। और रट कर तो आप लोगों ने पहले गलत काट दिया होगा, मैंने क्या बताता, चाहे मैंने बताया चाहे एनसीएफ ने बताओ, बच्चों को रोट लर्निंग बिल्कुल भी नहीं करानी है, ठीक है, इस बात को हमारा एनसीएफ भी कहता है। बाकी तीन में सो आंसर बता दो। देखिए जो इसमें आंसर सही हो जाएगा, आंसर सही हो जाएगा भाई इसमें आपका फोर्थ अर्थ निर्माण। सीखने के लिए जो सबसे पहली चीज है आपको अर्थ निर्माण पता होना चाहिए, या उसका भाव अर्थ के साथ साथ कभी कभी भाव देखने को मिल जाता है। जब तक आपको अर्थ ही नहीं पता चलेगा चीजों का तो आप कैसे सीख पाओगे, सीख नहीं पाओगे आप लोग, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका फोर सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। देखिए आगे आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि एक समावेशी कक्षा यानी इंक्लूसिव एजुकेशन वह है जहां कैसे वो आपको बताना है। समस्याओं का अधिकाधिक समाधान करने की संभावना की दृष्टि से बच्चों की सक्रिय भागीदारिता रहती है। दूसरा, अध्यापक प्रत्येक अधिगमकर्ता के लिए वैविध्यपूर्ण व सार्थक अधिगमनात्मक अनुभव हेतु परिवेश का निर्माण करता है। थर्ड, तब तक आकलन की पुनरावृत्ति नहीं होती, ठीक है, यानी रिपीटेड नहीं होती जब तक प्रत्येक अधिगमकर्ता न्यूनतम श्रेणी प्राप्त न कर ले। फोर्थ, विद्यार्थियों का भार कम करने के लिए अध्यापक केवल, देखो केवल आ गया ना, ऑप्शन ही नहीं पड़ रहा इससे आगे में, ये मेरा भाई साहब मुझे दिख गया, इसको मैंने उड़ा दिया। अब इन तीन ऑप्शन में से बताओ सही आंसर क्या होगा आपका। ये सब पॉजिटिव नेगेटिव टैग वर्ड की वजह से, जहां पर भी आपको दिख जाए ये वर्ड देखते काट देना गलत। देखो बिल्कुल सही, कुछ बच्चे फर्स्ट के साथ भी जा रहे हैं, फर्स्ट नहीं होगा भाई, सेकंड ही होगा आपका आंसर, ठीक है। यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ पर बोला है वो समस्याओं का अधिकाधिक समाधान करने की संभावना की दृष्टि से, तो अधिकाधिक संभावना की दृष्टि से नहीं होगा, बच्चों की सक्रिय भागीदारिता होना पॉजिटिव साइन होता है, लेकिन यहाँ पर देखो उससे पहले क्या चीज दे दी, ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। इंक्लूसिव क्लासरूम मैंने क्या बताई थी, एक ऐसी क्लासरूम या एक ऐसी शिक्षा जहां पर सभी बच्चों को समान रूप से समान शिक्षा दी जाती है बिना किसी भेदभाव के, वो होती है आपकी इंक्लूसिव क्लासरूम यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आ गया आपका, ये भी आपका महत्वपूर्ण है, प्रोग्रेसिव एजुकेशन यानी प्रगतिवादी शिक्षा कैसी होती है वो आपको बताना है। अनुबंधन और पुनर्बलन के सिद्धांतों पर आधारित है, पाठ्य पुस्तकों पर आधारित है, क्योंकि वे ज्ञान के एकमात्र, एक सेकंड में इसको लिख लूं कभी ये मेरी आंखों से छूट ना जाए, एकमात्र, <laughs> ठीक है। इस मत पर विश्वास करते कि शिक्षकों को अपने उपागम में दृढ़ रहना और वर्तमान में समय में बिना दंड का प्रयोग किए बिना बच्चों को पढ़ाया नहीं जा सकता। अच्छा जी, फोर्थ, समस्या समाधान और आलोचनात्मक चिंतन पर बल देती है। बताओ सही आंसर क्या होगा। ये बोल रहा है बिना दंड के उनको पढ़ाया नहीं जा सकता। बेटा पहले तो हमें मार कूट लिया, जितने भी हम लोग पिटे, चाहे वीडियो देखने वाले पिटे हो चाहे मैं पिटा हूं, आज की डेट में नहीं दे सकते बच्चों को किसी भी तरीके का दंड, चाहे शाब्दिक हो चाहे किसी भी तरीके का हो, ठीक है।
देखिए जो आंसर से हो जाएगा वो हो जाएगा इसके अंदर इसके अंदर आंसर से हो जाएगा आपका फोर्थ, समस्या समाधान और आलोचनात्मक चिंतन पर बल देती है प्रोग्रेसिव एजुकेशन। इसके अंदर आपका क्या होता है, इसके अंदर आपका बच्चे का सर्वांगीण विकास यानी ऑलराउंड डेवलपमेंट करना होता है, जरूरी होता है बच्चे का प्रोग्रेसिव एजुकेशन के अंदर करके सीखने पर यह बल देती है, learning by doing progressive education बल देती है, ठीक है। और जॉन डीवी इसके बहुत ही बड़े समर्थक रहे हैं लाने में। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन देखिए, मनोसामाजिक सिद्धांत यानी कि साइको सोशल थ्योरी निम्नलिखित में से किस पर बल देती है वो आपको बताना है। उद्दीपन व प्रतिक्रिया, लिंग व प्रसुप्ति स्तर पर, उद्यम के मुकाबले में हीनता स्तर या फिर क्रियासूत अनुबंधन पर। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। गुरुजी टॉप पर है, लेकिन मेरे स्टूडेंट भी इस बार टॉप पर होने चाहिए। मैं चाहता हूं जो भी इस बार टॉपर निकले वो अपने यहाँ का बच्चा निकले। देखिए मनोसामाजिक सिद्धांत मैंने इसके बारे में आपको बताया भी हुआ है, वीडियो भी डिटेल में बनाई हुई है। तो मनोसामाजिक सिद्धांत भाई आपका किसने दिया था? ये दिया था एरिक्सन जी ने। ये मनोवैज्ञानिक थे, तो इन्होंने मनोसामाजिक सिद्धांत दिया था, जिसमें इन्होंने बताया था कि जो हमारी जो जिंदगी है, हमारी जो लाइफ है, वो आठ स्टेप से होकर गुजरती है। कितने बताए थे? आठ स्टेप बताए थे। तो उसी में जो स्टेप आपका आंसर जो इसके अंदर है आपका थर्ड, कि उद्यम के मुकाबले, उद्यम होते हैं यानी मेहनत, परिश्रम, इंडस्ट्री जिसको बोल देते हैं, उसके मुकाबले में हीनता स्तर। ये कौन सी स्टेज में होता है बच्चा? जब वो होता है छह से लेके बारह साल तक का बच्चा। अब देखो इस, इस स्टेज में क्या होता है, इसके अंदर, इस स्टेज के अंदर जो बच्चा होता है वो मम्मी पापा का काम करने की पूरी कोशिश करता है। मम्मी ये वाला काम मुझे तो मैं करूंगा, पापा नहीं मुझे तो मैं करूंगा। अगर बच्चों को काम करने की आपने फ्रीडम दे दी तो बच्चा उस काम को रिपीट करेगा, बहुत अच्छी तरीके से सीख जाएगा और मेहनत करेगा, ठीक है। अगर बच्चों को बोल दिया, उसको धमका दिया, नहीं तेरे बस की नहीं काम, छोड़े तो ये हो, तो बच्चे के अंदर क्या आ जाएगी, उसके अंदर हीन भावना आ जाएगी, ठीक है। तो ये होता है आपका एरिक्सन के सिद्धांत के अंदर, जो कि होता है आपका उद्यम के मुकाबले में हीनता स्तर पर, ठीक है। और इसी से रिलेटेड एक और मेरा एग्जाम्पल जो मैं बात बहुत बार देता हूं, जैसे आप CTET का एग्जाम दे रहे हो, बेसिकली जो बच्चा तैयारी कर रहा है वो पास भी होगा, और मेरे ख्याल से भगवान करे सभी पास हो जो तैयारी करे। मान लीजिए कोई बच्चा अगर फेल हो जाता है तो पेरेंट्स का क्या क्वेश्चन होता है, दो टाइप के पेरेंट्स देखने को आपको मिलेंगे। पहले मिलेंगे, अगर मान लीजिए कोई बच्चा फेल हो गया, कोई बात नहीं बेटा, तुम एक बार और दे देना, अगली बार CTET निकलेगा उसमें ट्राई कर लेना, इस तरीके से मोटिवेट करेंगे, ये तो होता रहता है। अगर दूसरे टाइप के पेरेंट्स क्या कहेंगे, वो छुटते कहेंगे तेरे बस की नहीं है कुछ भी काम, जाके जा, या तो कोई नौकरी ढूंढ ले या जाके दुकान पे बैठ जा, वरना एक काम कर तेरी शादी वादी करवा देते हैं, उसके बाद खत्म ये मामला, तेरे बस की नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है, हीन भावना हमारे अंदर आ जाएगी या नहीं आ जाएगी। तो इसी तरीके से एज ए टीचर भी आपको बच्चे के अंदर कभी हीन भावना नहीं लानी, उसको हमेशा आपको प्रोत्साहित करना है, इंकरेज करना है। बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। एग्जाम्पल बढ़िया था ना, स्कूल बेस्ड असेसमेंट यानी एसबीए, विद्यालय आधारित आकलन कौन सा होता है? परिणामों की अपेक्षा परीक्षा तकनीकों पर केंद्रित है, क्या आकलित किया जाएगा इस पर शिक्षार्थियों को कम नियंत्रण प्रदान करता है। थर्ड, रचनात्मक प्रतिपुष्टि उपलब्ध कराते हुए सीखने में संवर्धन करता है। फोर्थ, परीक्षण के लिए शिक्षण को बढ़ावा देता है क्योंकि उसमें निरंतर परीक्षण होता रहता है। बताओ सही आंसर आपका क्या होगा।
नन ऑफ दीज, ये तो ऑप्शन में ही नहीं है। S B A, school based assessment, एक तो आपने पढ़ा होगा CC, continuous and comprehensive evaluation, वो आपका आगे आएगा क्वेश्चन। यहाँ पर स्कूल बेस्ड जो असेसमेंट होता है वो होता है भाई आपका कि रचनात्मक प्रतिपुष्टि उपलब्ध कराते हुए सीखने में संवर्धन करता है आपका, ठीक है, इंप्रूवमेंट करता है ये स्कूल बेस्ड असेसमेंट। सीसीए के बाद आया आपका, सीजी के बाद, ठीक है। बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर, इसको देखिए ध्यान से देना आंसर कि which one of the following is not a defence mechanism, कि निम्नलिखित में से कौन सी रक्षात्मक युक्ति नहीं है वो आपको बताना है। आइडेंटिफिकेशन, कंपनसेशन, रैशनलाइजेशन या फिर एसोसिएशन। बताओ सही आंसर क्या होगा। सचिन को टॉप पर ही रहने देना है। हाँ, नोट से कवर हो जाएगा। जो देखो कुछ बच्चों का आ रहा है मेरी मैथ्स बहुत वीक है, तो मैथ्स पहली बात तो CTET के अंदर बहुत आसान आती है, तो मैथ्स के अंदर जो मैंने सॉल्यूशन डाले हुए, अपने खुद के सॉल्यूशन डाले हुए, जिन बच्चों ने लिए होंगे उनको पता होगा, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैंने डाले। बेसिकली जितने नोट्स बनाए हैं सब इतनी ईजी लैंग्वेज में, आपको मेरे ख्याल से एक ही पार्ट बार पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो आप लोग बेफिक्र रहिए किसी भी सब्जेक्ट के लिए। देखो डिफेंस मैकेनिज्म क्या होता है पहले तो आप ये जान लो, रक्षात्मक युक्ति क्या होती है। ये होता है जब हम अपनी जो हमारी इच्छाएं होती है, जो हमारी समस्याएं होती है, डिजायर होती है, जब हम उसको डायरेक्ट नहीं पा, पा पाते, अप्रत्यक्ष रूप से पा लेते हैं। जैसे मान लीजिए तैयारी करते हैं बच्चे, उनको टीचर बनना है, गवर्नमेंट टीचर बनना है। अब मान लीजिए किसी कारणवश सभी बच्चे तो बन नहीं पाएंगे, लाखों का कंपटीशन होता है। अगर कोई गवर्नमेंट टीचर नहीं बन पाया तो क्या बन जाएगा, प्राइवेट टीचर बन जाएगा कि छोड़ यार बाहर में जाए, <laughs> गवर्नमेंट तो बन नहीं पाए, प्राइवेट बन जाते हैं। तो बेसिकली उसने क्या काम किया, जो उसकी डिजायर थी, इच्छा थी, उसको किसमें, उसको पा नहीं सका, तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष रूप से उसको पा लिया। एक मेरे वाला एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जो मैं आपको हमेशा देता हूं। जैसे सलमान खान थे, तो सलमान खान बेसिकली ऐश्वर्या राय से शादी करना चाहते थे, लेकिन ऐश्वर्या राय उनको नहीं मिली, तो इन्होंने इनकी जगह इनके डुप्लीकेट उतार दिए। जैसे जरीन खान को उतार दिया था, एक और शायद हीरोइन थी, मुझे उनका नाम ध्यान नहीं आ रहा। तो बेसिकली इनको प्रत्यक्ष रूप से पा नहीं सके, तो यहाँ पर क्या काम कर रहे हैं, अप्रत्यक्ष रूप से पा रहे हैं सलमान खान जी, ठीक है। तो ये होता है आपका डिफेंस मैकेनिज्म, रक्षात्मक युक्ति। अब इसके अंदर जो आंसर आपका फोर्थ हो जाएगा, बाकी तीनों के बारे में देखो, तीनों महत्वपूर्ण है। इसकी एक होती है आपकी आइडेंटिफिकेशन। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जब कोई आदमी खुद की पर्सनैलिटी को छोड़कर दूसरे की पर्सनैलिटी को ढाल लेता है। कैसे, जैसे मान लो जी ये बताता हूं मैं आपका सलमान खान का। अब एक मूवी आई थी इनकी, तेरे नाम वाली मूवी आई थी ना, तेरे नाम वाली मूवी। तो इस मूवी को देखकर सभी लड़कों ने सलमान खान जैसे हेयर स्टाइल रखने शुरू कर दिए, और उसके अलावा वो हाथ में क्या था, ब्रेसलेट था, उसको पहनना शुरू कर दिया, मुंह में डाली सिगरेट और बन गए हम राधे भैया। तो अपनी पर्सनैलिटी को छोड़कर सलमान खान की पर्सनैलिटी को जीने लग गए। ये होता है आपका आइडेंटिफिकेशन। हालांकि जी नहीं पाए थे, बॉडी उनकी कंकाली थी, <laughs> ठीक है। दूसरे पर होता है आपका कंपनसेशन। कंपनसेशन में क्या होता है, देखो इसमें जब कोई आदमी अपनी जो कमियां होती है, जो अपने या कोई भी अवांछनीय लक्षण होते हैं, उसको पॉजिटिव वे में बदल देता है। जैसे जो सलमान खान थे, आज मैं सलमान खान को ही पकड़ लेता हूं, जब इनको ऐश्वर्या राय नहीं मिली तो ये बहुत परेशान हो गए, बहुत दुखी हो गए थे, ठीक है। इनका फिल्मी कैरियर भी बहुत बेकार होता चला जा रहा था, लेकिन इन्होंने क्या काम किया, जो यहाँ पर इनका फेलियर था इसको इन्होंने पॉजिटिव में बदल दिया। ये आज की डेट में आउट ऑफ सिलेबस आ गया, एग्जामिनर ने पेपर आउट ऑफ सिलेबस बना दिया, किसी दूसरे ग्रह वाले से बना दिया। तो बेसिकली अपनी कमियों को छुटाने के, छुपाने के लिए झूठ का सहारा ले रहा है, ये होता है आपका रैशनलाइजेशन, ठीक है। तो समझ गए फ्रेंड्स इसको, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट टर्म्स थी, तीनों मैंने आपको बता दी। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए इसको अगला क्वेश्चन, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009, यानी यहाँ पर बात हो रही है आरटीई 2009 की। दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकारों को सुनिश्चित करता है, वो आपको बताना है दिव्यांग बच्चों के बारे में। 3 से लेकर 18 साल तक के लिए, 6 से 14 साल तक के लिए, 6 से 22 साल तक के लिए, 6 से 18 साल तक के लिए। बताओ सही आंसर क्या होगा आरटीई एजुकेशन के बारे में। एग्जाम्पल बढ़िया है ना सलमान खान का, कभी नहीं भूलोगे एग्जाम्पल में, इस एग्जाम्पल के थ्रू इस वाले क्वेश्चन को, ठीक है। RTE 2009 right to education, ठीक है। अधिसूचना कब जारी हुई थी? अधिसूचना जारी हुई थी आपकी 2009 में, ठीक है। अच्छा, इस बिल, इसको लागू कब किया गया था? लागू किया गया था इसको 1 अप्रैल 2000, बताइए 10 से लागू किया गया था। आरटीई राइट टू एजुकेशन को 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया था, ठीक है। अब इसके अंदर ये क्या बोलता है बोल कि इसके अंदर 6 साल से लेके 14 साल तक के बच्चों के लिए, अभी आंसर पे मत आना, ध्यान से सुनना, 6 साल से लेके 14 साल तक के बच्चों के लिए फ्री और कंपलसरी एजुकेशन की बात कही गई है, निःशुल्क और अनिवार्य, अनिवार्य शिक्षा की बात कही, कही गई है 6 से लेकर 14 साल तक के बच्चे के लिए, नो इसमें राइट टू एजुकेशन में। लेकिन क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है दिव्यांग बच्चों की बात की गई है, वो तो आपके नॉर्मल हो गए 6 से 14, अगर दिव्यांग बच्चों की बात हो जाएगी तो आपके 6 से लेकर 18 साल हो जाएगा, ठीक है, 14 की जगह 18 हो जाएगा, आंसर आपका 4 सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। वेरी गुड, उन्होंने कहा आर्टिकल 21 इसके अंदर दिया हुआ है, पूरा करो इसे, आर्टिकल 21 ए ये पूरा आता है इसके अंदर, ठीक है। वेरी गुड, आपने इसके अलावा भी चीजें बताई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निचली कक्षाओं में पढ़ाते समय, निचली कक्षा यानी कि जो लोअर क्लास यानी प्राइमरी क्लास हो रही है, एक शिक्षक को प्राथमिकता देनी चाहिए, किसको देनी चाहिए? लेक्चर मेथड को यानी व्याख्यान विधि को, सर आपने कहा था जहां पर भी व्याख्यान देखने को मिले गलत काट देना, काट दो। असाइनमेंट को या फिर स्टोरी टेलिंग को या फिर ग्रुप डिस्कशन को, बताओ तीन में से सही आंसर क्या होगा? स्टोरी टेलिंग को, ठीक है, वेरी गुड। स्टोरी टेलिंग, कहानी कथन सबसे बढ़िया तरीका होता है छोटी कक्षा में पढ़ाने के लिए, ठीक है। स्टोरी के माध्यम से बच्चा बहुत जल्दी चीजें सीखता है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर, बहुत ही महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना, एक नंबर का जरूर आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। देखिए कैसे क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित करता है यानी उसको कलेक्ट करता है, और उन्हें पढ़ता है, उसके बाद योजना बनाता है और अपने अगले पाठ को शिक्षार्थियों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए समायोजित करता है। बेसिकली एक शिक्षक नहीं है तो मैं हूं, मैंने भी तो आज ये काम किया, जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उनको इकट्ठा किया, ठीक है, फिर आप सभी को पढ़ा रहा हूं और फिर योजना बना रहा हूं आप सभी के लिए। तो ये मेहनत आप लोगों के लिए कर रहा हूं ना, तो एक शिक्षक की जगह आपका शिक्षक है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि वह क्या कर रही है, सीखने का आकलन यानी assessment of learning, assessment as learning, assessment for learning या फिर असेसमेंट एट लर्निंग। एक नंबर का इनमें से आपको जरूर पूछा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बताइए इसे आंसर क्या होगा। क्वेश्चन बहुत सारे हैं, मुझे नहीं पता आज की वीडियो के अंदर कितने क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन करते जाना, इन क्वेश्चन से बाहर मुझे नहीं लगता आपका कुछ बैठेगा मामला। 20 प्लस आपके CTET के एग्जाम में आपको दिला देंगे CDP के अंदर, इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज की वीडियो के अंदर लिए। आंसर जो इसमें से हो जाएगा भाई आपका, आंसर से हो जाएगा आपका असेसमेंट फॉर लर्निंग। मैंने आपको बताया था सीखने के लिए आकलन क्या होता है, जो ड्यूरिंग यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता रहता है, जब जैसे भी हमारा चल रहा है, अगर मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने लग जाऊं तो आप उसका आंसर दो, ये हो जाएगा असेसमेंट फॉर लर्निंग। या फिर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस से पहले होता है, जैसे इसने क्या काम किया, पहले काम को इकट्ठा किया, क्वेश्चन बनाया, ये सब चीज फलाना फलाना की, ये हो जाता है आपका असेसमेंट फॉर लर्निंग, समझ गए। दूसरे अलावा इसका क्वेश्चन होता है असेसमेंट ऑफ लर्निंग, ये वाला कौन सा होता है, जब हमारा काम यानी शिक्षण खत्म हो जाता है, ये हो जाता है आपका असेसमेंट ऑफ लर्निंग। जैसे बच्चे की जो वार्षिक और अर्धवार्षिक जो परीक्षाएं होती है वो हो जाता है आपका असेसमेंट ऑफ लर्निंग। एक होता है आपका असेसमेंट एज लर्निंग, सीखने के रूप में आकलन, जिसमें आकलन असेसमेंट बच्चा खुद करता है, अपने फ्रेंड के थ्रू करता है। जैसे बचपन में हम लोगों ने काम किया है ना, एक बच्चा दूसरे को अपना कॉपी दे देता है या रजिस्टर दे देता है, किताब दे देता है कि भाई तू मेरे से क्वेश्चन पूछ, मैं इसका आंसर दूंगा। तो हमारा दोस्त हमसे क्वेश्चन पूछता था, फिर हम उसका आंसर देते थे, यानी खुद का ही असेसमेंट कर रहे हैं कि हमें कितना आता है, या अपने फ्रेंड के थ्रू करा रहे हैं, ये होता है आपका असेसमेंट एज लर्निंग। तो फ्रेंड्स ये तीनों ही आपके बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोई ना कोई सा आपके एग्जाम में एक नंबर को देखने को जरूर मिलेगा, इनको अच्छे तरीके से कर लेना। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है, वो आपको बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका, प्राकल्पना का निर्माण करना यानी फॉर्मेशन ऑफ हाइपोथेसिस, दूसरा प्राकल्पना, प्राकल्पना का परीक्षण करना, तीसरा समस्या के प्रति जागरूकता होना, फोर्थ प्रासंगिक जानकारी को एकत्रित करना यानी उसका, उसको कलेक्ट करना। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा। देखिए समस्या समाधान करना है आपको। आपके सामने मान लीजिए कोई समस्या आ गई, कौन सी समस्या आ गई, मान लीजिए CTET की आपके सामने समस्या आ गई कि हमको CTET का एग्जाम पास करना है। अब इसको ध्यान से देखते जाना आप, तो आपको CTET का एग्जाम पास करना है। सबसे पहले क्या काम करोगे, सबसे पहले आप समस्या को जानोगे, यानी इसके प्रति जागरूकता दिखाओगे, ठीक है, आपने जागरूकता दिखा दी, इसके बारे में जान गए। दूसरी बात, जानकारी को इकट्ठा करोगे, कलेक्ट करोगे। दूसरे नंबर पे ये करोगे CTET से संबंधित जानकारी, यानी CTET का सिलेबस देखोगे, क्वेश्चन आंसर देखोगे, तो जानकारी को आपने इकट्ठा कर लिया। तीसरा बात, उसके बाद जो भी संभावित साधन है उनका निर्माण करेंगे, ठीक है। तीसरा हो जाएगा संभावित साधनों का निर्माण करेंगे कि यार CTET की तैयारी कैसे कराए, उसमें कौन आ जाएगा संसाधन में, मैं आ जाऊंगा कि भाई सचिन सर तैयारी कराते हैं यूट्यूब पर, ठीक है। नोट्स आ जाएंगे कि इनको कर लेना, इनसे आपका CTET का एग्जाम पास हो जाएगा। यहाँ पर संसाधन आ गए। उसके बाद चौथे नंबर पर आता है मूल्यांकन, ये तो ऑप्शन में ही नहीं दिया, यहां से लिख लेता हूं मैं।
चौथे नंबर पर आता है आपका मूल्यांकन। स्टेप बाय स्टेप आपको ऐसे देखना है, ठीक है। उसका फिर आप लोग मूल्यांकन करोगे। उसके बाद आ जाएगा आपका परीक्षण पाँचवें नंबर पे, फिर आप परीक्षण करोगे कि क्या बेस्ट है मेरे लिए। और सबसे लास्ट में यानी छठे नंबर पर आ जाता है आपका निष्कर्ष का यानी कंक्लूजन का डिसीजन लेना कि अब मुझे क्या करना चाहिए बेसिकली। तो देखो समस्या समाधान करने की ये आपकी पद्धति होती है स्टेप बाय स्टेप जो मैंने आपको बताया। पहले पर ये दो, तीन, चार, पांच और छह, इनमें से आपको कोई भी एग्जामिनर देखने को दे सकता है आपके एग्जाम के अंदर, इनको कर लेना अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लो आप लोग, वीडियो को 480 पर देखिए आप लोग, मेरे ख्याल से कम पर देख रहे हो इसलिए वीडियो आपको साफ नहीं दिख रही, बाकी बच्चों को तो साफ दिख रही है ना। हम्म, देखिए किसी कहा गया क्वेश्चन, कहा गया क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को उत्प्रेरित करना होगा, यानी उनको मोटिवेट करना होगा। कैसे? रटकर याद करने आ गया, उन आंसर ही नहीं पड़ रहा, ये मुझे दिख गया ना रटकर, तो समझाओ देखते गलत काट दो। दंडात्मक आगे ऑप्शन ही नहीं पड़ रहा, नेगेटिव दिख गया पहले ही, दंड आपको दिख गया। ऐसे काम करने के लिए जिससे परीक्षा के अंत में वे अच्छे अंक पा सके, ये देखिए दिख गया अच्छे अंक पा सके या परीक्षा के अंत में शुरुआत में। देखो तीन ऑप्शन तो वैसे गलत कट गए भाई, अब आपका सिर्फ एक ही आंसर बचा ना, ये होती है आपको जो मैंने पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड बताए थे, ठीक है। मेरी एनसीएफ वाली वीडियो और ये पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड वाली वीडियो देख लेना, और साथ में नोट्स के अंदर जो क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस के लिए दिए हुए हैं, CTET के अंदर पेडागोजी में कभी मात नहीं खाओगे, सबसे ज्यादा स्कोर करोगे। आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ। मैंने आपको बताया था जिस भी ऑप्शन में आपको जिज्ञासु यानी क्यूरियोसिटी की बात आ जाएगी वो ऑप्शन आपका हमेशा पॉजिटिव होगा, आंसर आपका फोर्थ सही हो जाएगा। समझ गए आप? चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर, देखते हैं इसको। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे के संवेगात्मक विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला यानी उसका पूछा है उसमें जो इमोशनल डेवलपमेंट है बच्चे के लिए, उसके लिए सबसे बढ़िया कौन सा होगा? कक्षा कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश, आगे के ऑप्शन में देख नहीं रहा, मुझे प्रजातांत्रिक दिख गया यानी डेमोक्रेटिक क्लासरूम दिख गया, प्रजातांत्रिक को लोकतांत्रिक परिवेश भी बोल देते हैं, ये आपका सबसे पॉजिटिव हो जाएगा, आंसर आपका पहले ही हो जाएगा, आगे के ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी। नियंत्रित परिवेश, अधिकारवादी परिवेश आपके नेगेटिव होते हैं, समझ गए आप लोग? ठीक है, बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। देखिए फ्रेंड्स कितनी जल्दी आंसर निकाल लो आप, जो ये आपकी पेडागोजी पूछी जाती है, और आपको बेसिकली टाइम ही अपना सेव करना है। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि which of the following identifies the broad domains of development, कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान करता है? सामाजिक, शारीरिक, व्यक्तित्व, स्वयं, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक, संवेगात्मक, बौद्धिक, आध्यात्मिक और स्वयं, और शारीरिक, व्यक्तित्व, आध्यात्मिक और संवेगात्मक। बताओ सही आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा? मानव विकास के अंदर कौन कौन सी चीजें आ जाएगी? अभी तक 35 सही है, यानी 36 में से 35, बहुत बढ़िया स्कोर है भाई अभी तक आपका। इसका मेरे ख्याल से अभी तक शायद आप ही अभी तक टॉपर चल रहे हो। आज की वीडियो बेसिकली ये भी बताएगी टॉप कौन करेगा आज। 20 क्वेश्चन तो ले ही जाओगे, टॉप की भी बात हो गया। देखिए जो इसका आंसर सही हो जाएगा वो जाएगा इसमें आपका आंसर आपका सेकंड, कि एक तो शारीरिक होता है, ठीक है, यानी फिजिकल होता है, संज्ञानात्मक कॉग्निटिव होता है, सामाजिक होता है, सोशल होता है, स्वयंआत्मक होता है, इमोशनल होता है, ये आपके विकास के अंदर होते हैं। इनके अलावा और कौन सा होता है वो भी आप लोग चाहे तो लिख सकते हो, ठीक है। बेसिकली आप लोग चाहे मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो और कौन कौन से होते हैं, <laughs> ठीक है।
<laughs> वेरी गुड, मानसिक आप लिख लो, ठीक है, मेंटल डेवलपमेंट लिख लो, मानसिक विकास लिख लो। उसके अलावा कौन सा हो जाएगा आपका, नैतिक हो गया, नैतिक नहीं हुआ, नैतिक विकास लिख लो, मोरल डेवलपमेंट लिख लो। उसके अलावा कौन सा बचा, भाषा का विकास लिख लो, ठीक है। तो चार तो ऑप्शन में दे दिए, तीन ये मैंने बता दिए, सात बता दिए। अब एग्जामिनर देख लो, इसके अलावा कहां से पूछेगा, कहीं नहीं पूछ पाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सा स्वयंगात्मक बुद्धि से संबंधित है, वो आपको बताना है। इमोशनल इंटेलिजेंस से संबंधित कौन है वो आपको बताना है। याद करना, पहली दिख गया गलत कर दो। गतिक परिक्रमण यानी जो मोटर प्रोसेसिंग होता है, विचार करना या फिर समानुभूति देना। बताओ सही आंसर क्या होगा बाकी तीन में से। कोई बात नहीं, अपना स्कोर चलते जाओ, देख जाओ कितना स्कोर करोगे, और जो क्वेश्चन आपका गलत है उनको लिख लेना हो सके तो, ताकि आप लोगों का स्कोर अच्छा बैठे एग्जाम के अंदर। देखो यहां पर बात हो रही है इमोशनल इंटेलिजेंस की, स्वयंगात्मक बुद्धि की, तो वो संबंधित होती है समानुभूति देना। अच्छा, मैंने आपको चीज बताई हुई थी, एक होता है सहानुभूति देना, इन दोनों में अंतर होता है। एक होता है सहानुभूति देना किसी को, जैसे मान लीजिए किसी के साथ गलत हो गया तो दूसरा उसको सहानुभूति देता है। लेकिन जो समानुभूति होती है, समानुभूति में अगर मान लीजिए किसी को जो भी चीज वो फेस कर रहा है तो दूसरा आदमी भी ऐसी फेस करेगा। अगर इसको दुख है तो ये भी दुख फेस करेगा। अगर ये खुश है, जैसे हमारा घर का मेंबर कोई खुश होता है तो हम भी खुश होते हैं, दुख हुआ तो हम भी दुखी होंगे, ठीक है। ये होता है आपका समानुभूति। आंसर फोर से हो जाएगा। तो सहानुभूति में और समानुभूति में आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना इनके अंदर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है, वो आपको बताना है। देखिए, समायोजन यानी अकोमोडेशन, सामाध्यारण यानी इक्विलिब्रेशन, आत्मसातकरण एसिमिलेशन या फिर संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन। बताओ सही आंसर क्या होगा। जीन पियाजे से संबंधित ये आपके टर्म है जो पूछी गई है। देखो मैंने आपको क्या बताया था, मान लीजिए कोई बच्चा डॉग देख लेता है, ठीक है, मान लीजिए उसने ब्लैक डॉग देख लिया। अब ब्लैक डॉग के बाद उसने देख लिया कि डॉग है, इसकी चार टांगे, एक पूंछ है, मूछ है और भोभो करता है। अब ब्लैक डॉग देखने के बाद मान लीजिए बच्चे ने व्हाइट डॉग देख लिया, ठीक है। अब इसने कहा कि यार ये भी ऐसी दिख रहा है, इसकी ये भी भोभो कर रहा है, इसकी भी एक पूंछ है, चार टांगे, लेकिन ये ब्लैक है, ये व्हाइट है। तो इसने क्या काम किया, जो प्रचलित योजनाएं थी पहले थी उसमें नई जानकारी को जोड़ दिया कि यार जरूरी नहीं है काले रंग के सारे डॉग होंगे, वो सफेद भी हो सकते हैं, भूरे भी हो सकते हैं। तो बेसिकली होता है आपका एसिमिलेशन, ठीक है। उसके अलावा दूसरी टर्म होती है आपकी एकोमोडेशन। ये क्या होती है, अब बच्चा समझ गया डॉग के बारे में, सभी काले भूरे सभी हो सकते हैं। अब कुछ दिन के बाद इसने देख ली कैट यानी बिल्ली देख ली। अब इसने कहा यार ये भी चार टांगे ले रही है, एक पूंछ है, लेकिन ये भोभो नहीं करती तो म्याऊं म्याऊं कर रही है। यानी इसने क्या काम किया, संशोधित कर लिया, जो भी उसकी जानकारी थी उसको संशोधित कर लिया। ये हो जाता है आपका अकोमोडेशन। दोनों टर्म कंप्लीट। उसके अलावा इक्विलिब्रेशन जो होता है, सामान्यकरण होता है, ये आपका एसिमिलेशन और इसमें अकोमोडेशन में आपका समानता का काम करता है, बैलेंस बनाने का काम करता है, ठीक है। ये होता है आपका इक्विलिब्रेशन। तीनों कंप्लीट। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के ऊपर।
अगला टाइप देखते हैं कि गतिक कौशल में अधिगम नियोगिता कहलाती है। यहां पर पूछा है जो लर्निंग डिसेबिलिटी होती है मोटर स्किल्स में वो क्या कहलाती है, डिस्फेजिया, डिस्प्रेक्सिया, डिस्कैलकुलिया या फिर डिसलेक्सिया। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक नंबर का जरूर आता है आपके लर्निंग डिसऑर्डर से। कोई बात नहीं, गलत हो गया कोई बात नहीं, पेपर में मत करना बस, आज पता ही चल जाएगा। बेसिकली देखो सही तो सभी नहीं दे पाएंगे आंसर, कोई ना कोई तो गलत देगा, लेकिन इससे पता चल जाएगा आज के टॉपर का। आपके नोट्स बहुत अच्छे हैं, सेकंड सही है, अभी तक रोंग नहीं हुआ, कोई भी रोंग नहीं हुआ आपका, बहुत बढ़िया। देखो जो आपके गतिक कौशलों से संबंधित आपका जो विकार होता है वो हो जाता है भाई आपका डिस्प्रेक्सिया, ठीक है, जिसमें माइंड मसल कनेक्ट नहीं बन पाता। मान लीजिए अगर किसी बच्चे की तरह को कोई बॉल फेंकेंगे तो बच्चा पकड़ने के लिए इसको बॉल इधर को आ रही है, बच्चे के हाथ होंगे इधर को, बॉल उसके मुंह पर लग जाएगी, यानी माइंड मसल कॉन्टेक्ट नहीं बन पाया, ये हो जाता है आपका डिस्प्रेक्सिया। डिस्फेजिया आपका हो जाता है, जब मैंने इसमें आपको ट्रिक भी बताई थी, डिस्फेजिया में फेज आ रहा है ना, फंस जाता, यानी बच्चा जब अपनी भाषा में फंस जाता, बोलते हुए फंस जाता, अपने विचारों को अभिव्यक्त नहीं कर पाता। उसके अलावा डिस्कैलकुलिया होता है आपका गणित से यानी मैथ से संबंधित विकार आपका। डिस्कैलकुलिया में आपका कैलकुलिया आ रहा है यानी कैलकुलेटर, कैलकुलेटर होता है आपका मैथ से संबंधित, ये आपको ट्रिक बताई थी। डिसलेक्सिया होता है आपका पढ़ने से संबंधित विकार यानी आपका पठन से संबंधित विकार, जब बच्चा पढ़ने में कठिनाई महसूस करता है। उसके अलावा एक होता है आपका डिसग्राफिया, तो डिसग्राफिया होता है आपका लेखन से संबंधित विकार, इसको भी लिख लेना, ठीक है। एक होता है आपका डिस्थीमिया, तो डिस्थीमिया वो होता है जो आप लोग अभी आप लोगों के अंदर भी है, ये होता है आपका तनाव से संबंधित विकार, जब बच्चा तनाव के अंदर, वो बच्चा तनाव ले लेता है। और देखो तनाव मत लो, सात दिन करो मेहनत अच्छी तरीके से भर के तैयारी, जो लास्ट का एक हफ्ता बताया बचा है, CTET का एग्जाम पक्का पास होगा, मेरे से आप लिखवा कर ले लीजिए। बस सात दिन अपने पूरे एफर्ट लगा दो, पूरी मेहनत लगा दो, जितनी मेहनत मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूं ना उतनी भी आप लोगों ने कर दी ना तो भी आप पास नहीं करोगे, बहुत अच्छे नंबर से पास कर जाओगे। तो तनाव नहीं लेना, एग्जाम का प्रेशर होता है मुझे पता है, मैंने बहुत एग्जाम फेस किए हैं तो मुझे पता होता है क्या प्रेशर होता है, लेकिन डटे रहना बिल्कुल, और मैं तो हुई आप लोगों के साथ। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका कि विद्यार्थियों के पोर्टफोलियो के लिए सामग्री का चयन करते समय, यानी कोई मटेरियल है का चयन करना है पोर्टफोलियो के लिए, तो डैश और डैश का होना जरूरी है। किन का होना जरूरी है? विद्यार्थियों और समावेशन का, दूसरा अभिभावकों और समावेशन का, थर्ड विद्यार्थियों और बहिष्करण का, फोर्थ अन्य शिक्षकों और समावेशन का। बताओ सही आंसर क्या होगा। शिव कुमार बोले भाई आपकी क्लास लेने का मन करता है बस। Thank you Shiv Kumar ji, मैं आप लोगों के लिए अकेला ही बहुत हूं, बेफिक्र रहिए आप लोग, ठीक है। आंसर जो इसमें सही हो जाएगा, देखो मैंने आपको क्या बताया था पोर्टफोलियो के अंदर क्या बताया था, पोर्टफोलियो एक ऐसी फाइल होती है जिसके अंदर बच्चे के सभी प्रकार के रिकॉर्ड रखे जाते हैं, जैसे चाहे बच्चे की व्यक्तिगत जानकारी हो, भाई बच्चे का नाम क्या है, उसकी हाइट कितनी है, उसका रंग कैसा है, चाहे बच्चे की और उसकी घर वालों की जानकारी हो, मम्मी पापा उनके बिजनेस के बारे में जानकारी हो, चाहे बच्चे की जो भी उपलब्धि हासिल करी होगी बच्चे ने एक साल के अंदर, या डेली जो भी उपलब्धि हासिल करता हुआ, जो भी बच्चे की कमियां होगी, इन सभी को किसके अंदर रखा जाता है, वो रखा जाता है भाई आपका पोर्टफोलियो के अंदर। ये एक ऐसी फाइल होती है जो टीचर होता है एक साल के लिए ऐसी फाइल बनाता है पोर्टफोलियो, इसके अंदर सभी चीजें रख लेता है बच्चे से जुड़ी हुई। जब बच्चा मान लीजिए फर्स्ट क्लास में दूसरी क्लास में जाएगा तो पहली क्लास वाला टीचर कह देगा लो भाई ये बच्चे का पोर्टफोलियो है, ताकि अब आपको चीजें समझने में आसानी हो जाएगी इस बच्चे से संबंधित। तो अगर आपको मटेरियल का चयन करना है तो भाई उसमें स्टूडेंट तो होना ही होना जरूरी है, ठीक है, और उसके साथ समावेशन होना जरूरी है। तो आंसर जो सही हो जाएगा इसमें आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर।
अगला क्वेश्चन आपका, एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है? सीखने का सादृश्यता नियम यानी law of analogy of learning, law of effect of learning यानी प्रभाव नियम, law of attitude of learning process यानी अभिवृत्ति नियम, या फिर तत्परता नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस। बताओ सही आंसर क्या होगा आपका। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका। देखिए ये किसने दिए थे सीखने के नियम? ये दिए थे भाई आपके थॉर्नडाइक ने। किसने दिए थे सभी नियम सीखने के? थॉर्नडाइक ने दिया था। बेसिकली आप लोगों को पता भी होंगे। तो देखो जो इसका सही आंसर आपका, हाँ बिल्कुल सही जा रहे हो, law of analogy of learning हो जाएगा। ठीक है, आंसर आपका पहला सी हो जाएगा इसके अंदर। जैसे मान लीजिए बच्चों को पहले साइकिल सिखा दी, अब देखो क्वेश्चन आप लोग खुद समझ जाओगे। बच्चों को पहले साइकिल सीख गई, जैसे आप लोग भी बचपन में जब साइकिल सीखे थे तो साइकिल जब सीख गई तो बाइक को बड़ी इजीली चला लोगे ना, बाइक को स्कूटी को बड़ी इजीली चला लेंगे, गाड़ी को भी बड़ी इजीली चला लेंगे। यहाँ पर क्या हो रहा है, अतीत की समान अनुपस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर, यानी जो साइकिल सीखी थी नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करते हैं, यानी बाइक और गाड़ी के प्रति अनुक्रिया कर रहे हैं, तो हो जाएगा आंसर आपका एनालॉजी ऑफ लर्निंग, सादृश्यता नियम। उसके अलावा ये थॉर्नडाइक ने आपके नियम दिए थे, बाकी के नियम और देख लो। Law of effect of learning यानी सीखने का प्रभाव नियम। मान लीजिए कोई बच्चा किसी काम को करना चाहता है, अगर उसको बच्चों को आजादी दे दी कर लो तो बच्चा इजीली और जल्दी सीखेगा, अगर उसको वही रोक दिया तो बच्चा नहीं सीख पाएगा। सीखने वाला मेरा एग्जाम्पल वही देता हूं। मान लीजिए कोई बच्चा बिल जमा कराने चला गया, बिजली का या पानी का बिल जमा कराने चला गया, ठीक है। अब कुछ पेरेंट्स ऐसे होंगे कहेंगे अरे वाह मेरा बच्चा बिल जमा करा के आ गया, कितना बढ़िया बच्चा है, तो बच्चा अगली बार खुद खुश होकर जाएगा, ठीक है, अगली बार फिर बिल जमा कराएगा, लाइन में लगेगा, सब चीज करेगा। अगर मान लीजिए कोई बच्चे को आती घर वालों ने तोड़ दिया, उसको धमका दिया कि तू अकेला कैसे चला गया, तुझे कोई उठा के ले जाता, तो बच्चा बताओ दोबारा बिल जमा करा पाएगा? नहीं। तो यही होता है आपका law of effect of learning, यानी प्रभाव पड़ रहा है किसी काम का, ठीक है। उसके अलावा तीसरा होता है लॉ ऑफ एटीट्यूड। एटीट्यूड क्या होता है? देखिए अगर मान लीजिए आपका पॉजिटिव एटीट्यूड है कि भाई CTET के एग्जाम को हम 100% क्रैक कर सकते हैं, अगर आपका पॉजिटिव एटीट्यूड है तो भाई आप कर जाओगे इस एग्जाम को क्रैक। अगर किसी बच्चे का नेगेटिव एटीट्यूड है, क्या नहीं होगा, कैसे होगा, एक हफ्ता बचा है बस, कैसे होगा, तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव एटीट्यूड होता है आपका लॉ ऑफ एटीट्यूड, जो थॉर्नडाइक ने दिया था। अगला नियम है आपका सीखने का तत्परता नियम। नाम से पता चल रहा है किसी सीखने के लिए तत्पर है कि भाई जल्दी से जल्दी हमको CDP सीखनी है ताकि एग्जाम पास करके बाद में हम जॉब ले जाए, तो आप आप लोग देख लेना कितनी जल्दी चीजों को सीख पाएंगे। ये हो जाता है आपका तत्परता नियम। तो फ्रेंड्स मैंने चारों ही नियम बता दिए, चारों ही नियम आपके महत्वपूर्ण है, इनको अच्छे तरीके से आप लोग देख लेना। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि which one of the following is related to creativity, निम्नलिखित में से कौन सा सृजनात्मकता से संबंधित है? पहला अभिसारी चिंतन यानी कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट थिंकिंग, सामूहिक चिंतन, अहमवादी चिंतन या फिर अपसारी चिंतन। बताओ सही आंसर क्या होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
थैंक यू जी। तो बच्चा बोल रहा है सर मैंने आज तक कोई किताब नहीं ली, सिर्फ आपकी नोट्स और आपकी वीडियो देखी है। बेफिक्र रहिए और भरोसा रखिए, आपके भरोसे को मैं तोड़ूँगा नहीं, बस आप मेहनत करते रहिए, ठीक है। इसको उड़ा के फेंक देना है CTET के एग्जाम को, कोई ज्यादा बड़ा एग्जाम नहीं है, बेफालतू में इसका हवा मचा हुआ है। मैंने आपको क्या कहा हुआ था, जहाँ पर भी देखो आपको बात आ जाएगी क्रिएटिविटी की, रचनात्मकता की या सृजनात्मकता की बात आपको कहीं पे भी देखने को मिल जाएगी, तो वहाँ पर आपको अपसारी चिंतन यानी कि डाइवर्जेंट थिंकिंग जरूर देखने को मिलेगी। ये चीज आपको मैंने बताई थी। अपसारी चिंतन क्या होती है, जहाँ पर किसी समस्या के एक से ज्यादा समाधान होते हैं। जैसे कैसे होते हैं एक से ज्यादा समाधान, मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछने लग जाऊँ कि भाई जब आप टीचर बन जाओगे, और बन भी जाओगे बेसिकली, भगवान से ये दुआ करूँगा आप लोग जल्दी टीचर बन जाओ, तो सबसे पहले स्कूल में जाके क्या काम करोगे? तो अभी आप लोगों में से कितने क्वेश्चन देंगे, सर मैं तो जाते ही स्कूल में पहले अपने स्टाफ से मिलूँगा, देखूँगा कौन कौन है। कोई कहेगा सर मैं तो जाते ही स्कूल की बिल्डिंग को देखूँगा, कोई कहेगा सर मैं तो जाते बच्चों से मिलूँगा, उनसे इंटरेक्ट करूँगा। यानी क्वेश्चन तो मैंने पूछा एक, आंसर कितने दे दिए, आंसर मिले बहुत सारे। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर क्रिएटिविटी आपको देखने को मिल रही है, यानी अपसारी चिंतन देखने को मिल रहा है। जहां पर भी आपको ये देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको अपसारी देखने को मिलेगा, ठीक है। आंसर आपका फोर से हो जाएगा। उसके अलावा एक होता है आपका अभिसारी चिंतन, जहाँ पर किसी भी समस्या का सिर्फ एक समाधान होता है। जैसे कि CTET पास करने के बाद आप क्या बनोगे, तो भाई CTET पास करने के बाद सिर्फ एक ही चीज बना जा सकता है, वो है टीचर, बाकी और कुछ नहीं बन सकते, ना पुलिस वाले, ना बैंक वाले, ना कुछ और, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका कि according to NCF 2005 the role of a teacher has to be. NCF 2005 के अकॉर्डिंग शिक्षक की भूमिका पूछे कैसा होना चाहिए, अधिनायकीय, अनुमति परक, सुविधादाता या फिर सत्तावादी। बताओ सही आंसर, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपका। हाँ, क्लास को शेयर कर देना, जितने भी आपके यार दोस्त हो उनमें शेयर कर देना आप लोग, ठीक है, ताकि उनका भी बेनिफिट मिल जाए आपको, याद करेंगे वो भी कि कितनी अच्छी क्लास दी है। देखिए आंसर जो सही हो जाएगा इसमें आपका, भाई सिंपल सी बात है, ये कई बार रिपीट करा चुका हूँ, सबसे हल्का क्वेश्चन है, फिर भी बच्चे इसका आंसर गलत दे रहे हैं। भाई वो होते हैं सुविधादाता, फैसिलिटेटर की बात कही है एनसीएफ ने टीचर की भूमिका कैसी बताई है, सुविधादाता। हिंदी में इसका एक और नाम दे देता है, सुगमकर्ता की बात कही गई है, ठीक है, फैसिलिटेटर की बात कही गई है। आंसर आपका तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, ये भी आपका एनसीएफ से जुड़ा हुआ है कि एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग जो गलतियाँ होती है, एरर्स होती है, त्रुटियाँ होती है, इस कारण महत्वपूर्ण होती है। तो सबसे पहली बात तो पता चल गया आपको कि एनसीएफ बोलता है कि जो गलतियाँ होती है बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। जब तक बच्चा गलतियाँ नहीं करेगा तब तक टीचर कैसे समाधान कर पाएगा कि बच्चे की क्या गलती है, ठीक है, क्यों होती है वो पूछा है। यह विद्यार्थियों को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण यानी कि पास और फेल के समूह में क्लासिफाई यानी वर्गीकृत करने के लिए महत्वपूर्ण उपकरण है। दूसरा, यह अध्यापकों को बच्चों को डांटने के लिए एक तरीका उपलब्ध कराती है। एक सेकंड, इसे कर लिया। यह बच्चे के विचारों को अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधान, समाधानों को पहचानने में सहायता करती है। उसके अलावा चौथा, कुछ बच्चों को कक्षा से निकालने के लिए स्थान प्रदान करें। देखो दो ऑप्शन तो आपके वैसे ही नेगेटिव है, बाकी के ऑप्शन बता दो आपको क्या सही होगा।
सर आप मल्टी टैलेंटेड हो, आपको सारे सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से नॉलेज है। अच्छा देखो, सभी सब्जेक्ट के आप लोग बोलते हो ना कि सर यूट्यूब पे सिर्फ एक आज एक खाली आप एक ऐसे टीचर हो जो सभी सब्जेक्ट हमारे कराता हो। देखो इसका पता है क्या रीजन है? बेसिकली इसका रीजन सबसे बड़ा ये रीजन है कि मैंने एग्जाम क्रैक किए हुए हैं और आप सभी को पता है एक से ज्यादा मैंने गवर्नमेंट एग्जाम क्रैक किए हुए हैं। अब उनकी तैयारी मुझे करनी पड़ती थी, तो एग्जाम वो क्रैक करेगा भाई जिसके सभी सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग हो गए। अगर मान लीजिए किसी एक में थोड़ा बहुत कमजोर है, लेकिन मोस्टली सब्जेक्ट आपके स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, तभी आप एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। वरना किसी का कोई एक एग्जाम तो स्ट्रॉन्ग है, सिर्फ एक एग्जाम, और बाकी नहीं है, वो कभी नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो आपको अपने सभी जो आपके सब्जेक्ट होते हैं उनको स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है, तभी आप एग्जाम के अंदर क्वालिफाई करोगे, जॉब ले पाओगे। इसलिए मैं बोलता हूँ सभी सब्जेक्ट के ऊपर अपनी पकड़ बनाए रखिए। और बेसिकली ये सभी इसी वजह से निकली है क्योंकि मैंने सभी की तैयारी करी है। आंसर सही हो जाएगा भाई इसमें आपका, इसमें भी गलत दे रहे हो। थर्ड हो जाएगा कि बच्चे के विचारों को अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है और समाधानों को पहचानने में सहायता करती है। ठीक है, जो गलतियां होती है, एरर्स होती है, इसलिए महत्वपूर्ण होती है। चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। फ्रेंड्स पढ़ते जाना, जब तक जॉब नहीं मिलती पढ़ते जाना, बीच में रुकना मत, जरूर मिलेगी आपको, ये मेरा विश्वास है, देख लेना। एक चौदह वर्षीय अंजना अपने आप से पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रही है। ठीक है, वह विकसित कर रही है, क्या कर रही है? नियमों के प्रति घृणा यानी हेट, स्वायत्तता यानी ऑटोनॉमी, थर्ड किशोरावस्थात्मक अखंडपन, या फिर फोर्थ परिपक्वता या फिर मैच्योरिटी। बताओ सही आंसर इसके अंदर आपका क्या हो जाएगा। कमेंट्स क्या था आपका? कमेंट्स ऊपर चला गया, मैं पढ़ नहीं पाया। स्वाति सिंह, थोड़ा क्लास में ध्यान रहता ना तो थोड़ा पढ़ नहीं पाया। आप लोग अगर दोबारा कमेंट्स बता दोगे तो मैं उसको पढ़ लूंगा अच्छी तरीके से। बताइए आपका क्या क्वेश्चन था। देखिए आंसर जो इसके अंदर सही हो जाएगा भाई आपका आंसर सही हो जाएगा इसमें आपका सेकंड ऑटोनॉमी, स्वायत्तता। इसमें आदमी किसी का इंटरफेयर नहीं करना चाहता, यानी खुद के डिसीजन लेना चाहता है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी करंट में क्या हो रहा है, जैसे मोदी गवर्नमेंट है तो मोदी गवर्नमेंट किसी का इंटरफेयर नहीं चाहती, सभी अपने जो डिसीजन होते हैं खुद लेती है। जैसे अभी हाल ही में चल रहा है कृषि बिल, ये वाला मैटर चल रहा है अभी कृषि बिल का। अब उसके अंदर दो पक्ष है। अब एक पक्ष को तो ये बोलता है कि भाई किसानों से पहले पूछनी चाहिए थी, उनकी बात सुननी चाहिए थी। दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई अगर ऐसे सबसे पूछ के करेंगे तो सरकार का क्या काम रह जाए। तो बेसिकली आपस में क्या हो रहा है, दोनों में मतभेद चल रहा है। लेकिन जो गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट का ये काम होता है कि भाई अपना डिसीजन ले लेती है और उस पर अडिग हो जाती है कि भाई अब मैं इससे पीछे नहीं हट सकती, वो इंटरफेयर नहीं चाहती किसी की। तो ये होती है आपकी स्वायत्तता यानी ऑटोनॉमी, जो बेसिकली यहाँ पर अंजना कर रही है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक शिक्षिका पाठ्य पुस्तक यानी टेक्स्ट बुक और फल सब्जियों के कुछ चित्र का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम पर है, किस पर है? ज्ञान के निर्माण पर यानी कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज पर, अधिगम के शास्त्रीय अनुबंधन पर, पुनर्बलन के सिद्धांत पर और अधिगम के सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत पर। बताओ सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन बहुत बड़ा था इसलिए थोड़ा आपको छोटा दिख रहा होगा, बड़े-बड़े क्वेश्चन भी आपके CTET के एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। ठीक है, देखिए राजनीति में भी इंटरेस्ट लेना चाहिए। बोलते हैं कुछ बच्चों का देखा है कि आई हेट पॉलिटिक्स, ठीक है, मुझे राजनेता या राजनीति पसंद नहीं है। अगर आपको पसंद नहीं होगी तो फिर किसे पसंद नहीं होगी भाई? राजनेता अपना काम करता जाएगा तो फिर उनको क्यों कोसते हो आप लोग कि वो ऐसा कर रहा है वैसा कर रहा है? तो इंटरेस्ट तो लेना पड़ेगा ना। जो गलत दिखे एक्स वाई जेड कोई भी हो उसको टोकना चाहिए कि भाई ये चीज गलती है, कमी है। तो ये बड़े यूथ का एक बड़ा ये रहता है कि मुझे राजनीति पसंद नहीं है, मुझे पॉलिटिक्स पसंद नहीं है। पसंद करिए भाई, अगर अपनी और अपने देश की चिंता करनी है तो इस पे इंटरेस्ट लीजिए। कोई भी हो गलत कर रहा है तो गलत करिए, सही बोलता है तो उसको अप्रिशिएट करिए, ठीक है। आंसर सही हो जाएगा इसमें आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, यानी पहला हो जाएगा ज्ञान का निर्माण, आपका आंसर सही हो जाएगा। बाकी के क्वेश्चन में बता दो मुझे, अगर बता सकते हो तो आप लोग इनका आंसर मुझे बता सकते हो, ठीक है। अधिगम का शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत, अधिगम के सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, ये सिद्धांत किसने दिया था, इसको जल्दी से जल्दी मुझे बता दो, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखकर दे दो, ठीक है। क्लासलिंग, क्लास लिख कह रहा हूँ, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी, ठीक है, क्या दे रहे हैं, पेवलोव है। उसके अलावा operant conditioning theory BF Skinner है। पेवलोव ने किस पर सिद्धांत किया था, डॉगी के ऊपर। स्किनर ने किसके ऊपर किया था, चूहे कबूतर के ऊपर। थ्योरी ऑफ रेनफोर्समेंट किसका है, स्किनर का है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यानी जो डेवलपमेंट होता है वो नेवर एंडिंग प्रोसेस है। यह विचार किससे संबंधित है? पहला अंतर संबंध का सिद्धांत यानी इंटर रिलेशन का जो प्रिंसिपल होता है, निरंतरता का सिद्धांत यानी कंटिन्यूटी का प्रिंसिपल, एकीकरण का सिद्धांत या फिर अंतःक्रिया का सिद्धांत। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहां से ऐसे देखने को मिलता है, ठीक है। हाँ परी पूछिए, अब अपना कमेंट करिए। देखिए जो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन सिंपल सा है, इसमें पूछा आपका कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, ये होता है आपका निरंतरता का सिद्धांत यानी कंटिन्यूटी। जो विकास होता है वो हमेशा चलता रहता है, और मैंने आपको क्या बताया हुआ है, मां के गर्भ से लेकर जो विकास शुरू होता है और मृत्यु तक चलता रहता है, जब तक मौत नहीं आ जाती, ठीक है। तो लगातार चलता रहता है, कंटिन्यूटी होती है विकास के अंदर, ठीक है। आप लोग समझ गए इसको। उसके अलावा अंतर संबंधित तो होता है, बिल्कुल विकास के सभी पक्ष आपस में संबंधित होते हैं, चाहे शारीरिक हो मानसिक हो कैसे भी हो। एकीकरण का सिद्धांत ये भी होता है कि भाई जैसे विकास के हाथ पैर को एक साथ कोई काम किया जाए, एकीकरण का सिद्धांत। अंतःक्रिया का सिद्धांत तो वैसे हो जाएगा, यानी तीनों के तीनों आपके चारों विकास के सिद्धांत तक कोई ना कोई आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। बढ़ते हैं आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। फ्रेंड्स अभी आप लोग थके तो नहीं हो? मेरे ख्याल से अभी आपकी आधी भी वीडियो नहीं हुई है, आज आपकी पूरी CDP को खत्म करा दिया जाएगा, इसलिए थकना मत, लगे रहना बिल्कुल आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन आपका कि ग्रेड अंकों से कैसे अलग है, यह प्रश्न निम्न में से किस प्रकार के प्रश्नों से संबंध रखता है? अपसारी, विश्लेषणात्मक, मुक्तांत या फिर समस्या समाधान। बताइए सही आंसर क्या होगा।
चालीस स्कोर चल रहा है, बहुत बढ़िया, यानी 49 में से 40 अभी तक। देखते हैं आज, वो तो वीडियो के एंड में पता चलेगा कौन सबसे बढ़िया स्कोर करेगा आज की वीडियो के अंदर। मतलब दो दो फायदे हो जाएंगे, एक तो अपने 20 प्लस नंबर ले जाओगे वीडियो से, और दूसरी बात क्या हो जाएगा, टॉपर का पता चल जाएगा कि कौन CDP के अंदर सबसे बढ़िया है आज की डेट में। देखिए इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, आपका सेकंड एनालिटिकल हो जाएगा, ठीक है, विश्लेषणा, विश्लेषणात्मक हो जाएगा। यहाँ पर पूछा ग्रेड अंकों से कैसे अलग है, कुछ बच्चे इसके अंदर डाइवर्जेंट भी दे रहे हैं आप सारी, सही बात है भाई, मैंने आपको बताया था जब किसी क्वेश्चन के या किसी समस्या के एक से ज्यादा समाधान हो तो हो जाता आपका अपसारी। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है कि ग्रेड अंकों से कैसे अलग है। यहाँ पर बेसिकली क्वेश्चन को समझिए, ये आपका ब्लूम टेक्सोनोमी की जो आपके स्टेप है उसमें से पूछा हुआ है, तो आंसर हो जाएगा आपका एनालिटिकल हो जाएगा, ठीक है, सेकंड हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आप देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो आपको बताना है। Easy type question, short answer question, open ended question या फिर ट्रू और फॉल्स। बताओ सही आंसर इसका क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। थर्टी नाइन का, थर्टी नाइन का मैं ऊपर जाना पड़ेगा, ऊपर आप लोग वीडियो को दोबारा देख लेना, उसमें आपको आंसर मिल जाएगा। अभी फिफ्टी चल रहा है, मैं आपका आंसर कैसे दे पाऊंगा अभी। देखिए यहां पर पूछा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न कौन से होते हैं, तो एक तो होता है आपके ट्रू फॉल्स वाले, जिसमें सिर्फ सिंपल पूछना होता है कि कोई क्वेश्चन पूछा सिर्फ उसमें ट्रू या फॉल्स बताओ, ये हो गए। उसके अलावा कौन से होते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स वाले, कि इस वाले रिक्त स्थान को भरिए, ये हो जाते हैं आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। मिलान वाले क्वेश्चन, मैच द फॉलोइंग वाले होते हैं आपके क्वेश्चन, ठीक है, कि इनको मैच करो मिलाओ, इस तरीके वाले, ये हो जाते हैं आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। ये सभी क्वेश्चन होते हैं आपके ऑब्जेक्ट। अच्छा, जो आप अपने एग्जाम में आपके सामने स्क्रीन पर देख रहे हो, ये भी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन होते हैं यही होते हैं आपके, ठीक है। तो समझ गए इसके बारे में। निबंधात्मक प्रश्न आपके कौन से हो जाते हैं, जैसे ये जो आपका लघु उत्तरा, लघु उत्तरात्मक प्रश्न है ना, ये इसी का एक पार्ट है। लघु के बाद आपका अति भी होता है, इसके अंदर दीर्घ उत्तर भी होता है, ये निबंधात्मक के आपके टाइप्स होते हैं। तो ऑब्जेक्टिव के आप लोग समझ गए, ट्रू और फॉल्स, आंसर फोर से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं के संदर्भ में शिक्षिका को क्या चाहिए? पहला, निगमना, निगमनात्मक पद्धति के आधार पर समस्या को आप समाधान करना, एल्गोरिथम का अधिकतम प्रयोग करना, याद करने आ गया तो इसको पूरा मत पढ़ो, यही रोक जाओ, विविध प्रकार की अधिगम परिस्थितियों को उपलब्ध कराना। विविध प्रकार आ गया, ये आपका पॉजिटिव मैंने आपको बताया था, यानी आपका क्या हो जाएगा, देखते ही सही कर दो भाई, फोर्थ आंसर आपका सही हो जाएगा पॉजिटिव के जरिए, ठीक है। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। एल्गोरिथम नहीं होगा, अभी तक सभी सही हुए राहुल के, वेरी गुड राहुल, अभी तक सभी सही चल रहे हो आप, इसका मतलब टॉपर अभी तक आप ही हो। क्वेश्चन आपका, वे विधियां जिनके प्रयोग में विद्यार्थियों की स्वयं पहल व प्रयास शामिल होते हैं, निम्न में से किसका उदाहरण है? ट्रेडिशनल मेथड का यानी परंपरागत विधि का, अंतर्वैयक्तिक विधि, निगमनात्मक विधि या फिर अधिगमकर्ता विधि। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा।
नहीं राहुल जी, मेरी देन नहीं है, आपकी देन है, आप लोग तैयारी कर रहे हो। परी 39 का वीडियो दोबारा देख लेना, मिल जाएगा। 52 क्वेश्चन चल रहा है, ऊपर मैं अगर जाऊंगा तो आप बच्चे बाकी का डिस्टर्ब हो जाएंगे आपको, ठीक है, उसमें आंसर मिल जाएगा आपको। देखिए देखिए 52 का जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ, अधिगमकर्ता केंद्रित विधि। यहां पर क्या काम हो रहा है, जिसमें खुद स्टूडेंट के सब काम हो रहे हैं, वो खुद की पहल भी शामिल हो रही है, उसके प्रयास भी शामिल हो रहे हैं, ये हो जाएगी अधिगमकर्ता विधि हो जाएगी। आंसर आपका फोर से हो जाएगा। इसको भी देख लो, निगमनात्मक विधि यानी डिडक्टिव आपकी जो विधि है, इसके अंदर क्या होता है, मैंने आपको बताया था इसके अंदर पहले बच्चों को नियम बताए जाते हैं यानी रूल्स बताए जाते हैं, रूल बताने के बाद उनको उदाहरण यानी एग्जाम्पल दिए जाते हैं, ठीक है। और जो इसका एक और दूसरा भाई है आगमनात्मक विधि, इसको भी लिख लो, इंडक्टिव मेथड, इसके अंदर सेम इसका अपोजिट होता है। इसमें पहले बच्चों को उदाहरण दिए जाते हैं यानी एग्जाम्पल दिए जाते हैं, उसके बाद नियम बताए जाते हैं, ये इसका अपोजिट होती है। ये दोनों ही विधि महत्वपूर्ण है, दोनों आपके एग्जाम में देखने को मिलती है। बढ़ते हैं अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। Motivation in the process of learning यानी सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा क्या है। विद्यार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है। अच्छा जी, स्मरण शक्ति आ गई ना। दूसरा, पिछले सीखे हुए को नए अधिगम से अलग करती है। तीसरा, शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के योग्य बनाती है। फोर्थ, शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। बताइए सही आंसर आपका इसके अंदर क्या हो जाएगा। जैसे अभी आप लोग सीख रहे हो, अभी मैं आपको मोटिवेट कर दूं कि जैसे आप CTET का एग्जाम आप अपना पास कर जाओगे तो इसके बाद आपकी वैकेंसी निकलेगी टीचिंग की, ठीक है, और उससे आपको जॉब मिल जाएगी और आप लोग गवर्नमेंट टीचर बन जाओगे। मैंने आपको क्या काम कर दिया, मैंने आपको मोटिवेट कर दिया, ठीक है। तो इससे क्या होगा, सीखने के प्रति आपकी रुचि का विकास हो जाएगा, आपके अंदर इंटरेस्ट जग जाएगा कि सर पढ़ाइए, ज्यादा से ज्यादा पढ़ाइए ताकि हम जल्दी से CTET एग्जाम करके अपनी जॉब को क्रैक कर सके, ठीक है। और बेसिकली जॉब तो निकलेगी आपको CTET के बाद, तो आप में क्या होगा, आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, आंसर आपका फोर्थ सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी होती है, ठीक है, यानी मल्टीलिंगुअल होती है, जहां पर एक से ज्यादा भाषाएं बोली जाती है। इसे शिक्षक द्वारा डैश के रूप में देखा जाना चाहिए, किसके रूप में, परेशानी, समस्या, संसाधन या फिर बाधा। बताओ सही आंसर क्या होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका। देखिए फ्रेंड्स, आपने अभी तक देख रहे होंगे इतनी बड़ी वीडियो बन गई है अभी तक, और अभी वीडियो कंप्लीट भी नहीं हुई, अभी आधी भी नहीं होगी मेरे ख्याल से, और मैं अभी तक बिल्कुल थका नहीं हूं, तो आप लोग भी मत थकिए। 31 तक पूरी मेहनत डाल दो, पूरा एफर्ट डाल दो, उसके बाद आराम कर लेना थोड़े दिनों का, ठीक है, लेकिन 31 तक मेहनत कर दीजिए अच्छी तरीके से। देखिए आंसर जो इसमें से हो जाएगा, मैंने आपको बताया था, जब भी बहुभाषा की बात आ जाएगी, मल्टीलिंगुअल की बात आ जाएगी, चाहे बच्चे की मदर टंग की बात यानी मातृभाषा की बात आ जाएगी, वो हमेशा एक संसाधन का, एक रिसोर्स का काम करती है, ना कि परेशानी होती है, ना समस्या होती है, ना बाधा होती है। या आपकी लैंग्वेज में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे आपने हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत कुछ भी लिया हो, उसमें पूछा जाता है। तो इसको हमेशा एक संसाधन के रूप में देखना है आपको, ठीक है। मान लीजिए भाई कोई क्लासरूम है या जैसे भारत है, अलग अलग भाषा वाले लोग रहते हैं यहाँ पर, अलग अलग भाषा बोलते हैं, कोई हिंदी बोलता है, कोई पंजाबी बोलता है, तो सब एक दूसरे की भाषा से सीखते हैं, समाज सामाजिक चीजें सीखते हैं, कल्चरल चीजें सीखते हैं। तो ये हमेशा एक संसाधन का काम करती है, ना कि एक समस्या का। आंसर थर्ड से हो जाएगा। और मेरे ख्याल से वाला क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को भी मिलेगा, बहुत रिपीट होता है क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपका, इसको देखते हैं कि पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी, ठीक है, यानी यहाँ पर बात हो रही है जो बच्चे देख नहीं सकते, उनको निचले स्तर के कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए, उनके माता पिता और मित्रों के द्वारा उसे दैनिक कार्य को करने में सहायता की जानी चाहिए। थर्ड, उनके साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार करना चाहिए और सर्वे सीडी के माध्यम से यानी टीएलएम की यूज से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए, के साथ विशेष व्यवहार करना चाहिए। बताओ कैसा व्यवहार करोगे? अब देखो आपकी क्लासरूम में कोई दृष्टिबाधित बच्चा है, पेडागोजी सोल्व करने का तरीका मैंने आपको क्या बताया था, अपने आप को एक अच्छा टीचर मानना है और बच्चे को अपना बच्चा मानना है। अब इसके हित में क्या आप आंसर सही दोगे वो बताइए। आंसर से हो जाएगा इसमें आपका थर्ड, कि सामान्य रूप से व्यवहार करेंगे, उसको पता नहीं लगनी चाहिए कि बच्चा किसी तरीके की बीमारी से ग्रस्त है, ठीक है, बिल्कुल समान रूप से व्यवहार करेंगे जैसे दूसरे बच्चों के साथ करते हैं। बस एक चीज और ऐड कर देना, टीएलएम का यूज कर देना, जैसे यहाँ पर सीडी का यूज कर दिया है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल का ज्यादा से ज्यादा यूज करना ऐसे बच्चों के साथ। आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, वंचित समूह के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ाना पढ़ाया, पढ़ाया जाना चाहिए, पढ़ाना चाहिए। <laughs> इसका अभिप्राय क्या है? समावेशी शिक्षा, विशेष शिक्षा, एकीकृत शिक्षा या फिर अपवर्जक शिक्षा, एक्सक्लूसिव एजुकेशन। बताओ सही आंसर क्या होगा। देखिए जूनियर का मैंने आपको बताया हुआ है, जिन बच्चों का सोशल साइंस, एसएसटी और साइंस है, ठीक है, या जिन बच्चों का चाहे ईवीएस है, पर्यावरण अध्ययन है, ये सारा का सारा आपका एनसीईआरटी किताब में से आता है। और इसलिए मैं कहता हूं आपको कोई एनसीईआरटी नहीं पढ़नी, नोट्स के अंदर सारा एनसीईआरटी आपको दी हुई है, उनको पढ़ लेना अच्छी तरीके से, आपका कंटेंट यहीं से फंस जाएगा सारा एनसीईआरटी का, ठीक है, तो बेफिक्र रहिए उसकी, और कंप्लीट भी कर दोगे आप उसको एक हफ्ते के अंदर। एनसीईआरटी तो तीन दिन में पढ़ दोगे। आंसर जो सही हो जाएगा इसमें आपका पहले से हो जाएगा इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा, जहां पर जिस भी समूह का बच्चा होगा उसको सभी सामान्य विद्यार्थियों के साथ पढ़ाया जाना चाहिए, चाहे ठीक है, चाहे उसकी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि कैसी भी हो, उसको समान शिक्षा दी जानी चाहिए। क्वेश्चन आपका, भाषा विकास में सहयोग, फोर्थ, भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना। बताओ सही आंसर क्या होगा, कौन सा गलत है वो आपको पूछा है। बेसिकली देखो मैंने नेगेटिव है ना कि बच्चे के भाषा प्रयोग को अमान्य कर दिया, उसकी मातृभाषा को अमान्य कर दिया, ये आपका नेगेटिव होता है। लेकिन क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है तो इसका आंसर आपका सेकंड ही सही हो जाएगा, बाकी तीनों आपके पॉजिटिव आंसर है, इनको देख लेना। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, इसका तो सब आंसर सही दे देना कि बाल केंद्रित शिक्षा में क्या शामिल है, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन के अंदर क्या शामिल है। बच्चों का एक कोने में बैठना, प्रतिबंधित परिवेश में अधिगम, वे गतिविधियां जिनमें खेल शामिल नहीं होते, और बच्चे के लिए हस्तपरक गतिविधियां यानी हैंड्स ऑन एक्टिविटीज। बताओ सही आंसर क्या होगा। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ, हैंड्स ऑन एक्टिविटी। मैंने आपको क्या बताया था, जितना भी बच्चा अपने हाथों से करके चीजें सीखेगा, लर्निंग बाय डूइंग, वो आपका सबसे अप्रोप्रिएट आंसर होगा, क्योंकि एनसीएफ भी इस बात को बोलता है। तो आंसर से हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ, बाल केंद्रित शिक्षा में सब चीज शामिल होती है। बढ़ते हुए आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर।
अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं माना जाना चाहिए? शैक्षिक संस्थानी एकमात्र, एकमात्र दिख गया मुझे, इसको लगा दो, आगे ऑप्शन नहीं पढ़ रहा मैं, ठीक है। सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है, सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है यानी गोल ओरिएंटेड होता है, अनअधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है यानी जो अनलर्निंग है सीखने की प्रक्रिया है। अब देखो किसको विशेषता नहीं माना, क्वेश्चन क्या पूछा, नेगेटिव, ऑप्शन में हमें एकमात्र दिख गया ये नेगेटिव है, तो आंसर यही सही हो जाएगा इसमें आपका, नेगेटिव का भाई नेगेटिव, पहला आंसर सही, खत्म। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, जब बच्चा कार्य करते हुए ऊबने लगता है तो यह इस बात का संकेत है कि बच्चों को अनुशासित करने की जरूरत है, संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा है, बच्चा बुद्धिमान नहीं है, या फिर बच्चे में सीखने की योग्यता नहीं है। बताओ सही आंसर क्या होगा। अब देखो मैंने क्या बताई थी, अगर बच्चों को अपना बच्चा मानोगे तो क्या आंसर दोगे कि बच्चों को अनुशासित करने की जरूरत है। हमारे बच्चों को कोई अनुशासित करेगा, डिसिप्लिन में करेगा? नहीं करेगा, ठीक है, बता देंगे हम उसको। बच्चा बुद्धिमान है, सुन लोगे अपने बच्चे के बारे में ऐसी बात? नहीं सुन पाओगे। बच्चे में सीखने की योग्यता नहीं है, अपने बच्चे के बारे में ये चीज सुनना पसंद करोगे? नहीं करोगे। आंसर क्या हो जाएगा कि इसका मतलब टीचर के पढ़ाने में ही गलती है भाई, या टीचर ही कोई अच्छा यूज नहीं कर रहा पढ़ाने का मेथड, या फिर कोई काम को यांत्रिक रूप से बार बार किया जा रहा है, रिपीटेटिव किया जा रहा है। आंसर सही क्या हो जाएगा, सेकंड सही हो जाएगा आपका, ठीक है। इसलिए बच्चा उबने लगता है। बच्चे की गलती कभी नहीं बतानी, हमेशा टीचर की बता देना, शिक्षण व्यवस्था की बता देना, बच्चे की कभी मत बताना आंसर, ठीक है। चलिए अब देखिए अपना बच्चा मानकर आंसर दोगे ना, कभी गलती नहीं करोगे। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक बच्चा अपनी मातृभाषा सीख रहा है वह दूसरा बच्चा वही भाषा द्वितीय भाषा के रूप में सीख रहा है, तो दोनों निम्नलिखित में से कौन सी समान प्रकार की त्रुटि यानी गलती यानी एरर्स करेंगे? पहला ओवर जनरलाइजेशन, दूसरा सिंप्लीफिकेशन, तीसरा डेवलपमेंट और तीसरा हाइपर करेक्शन यानी अत्यधिक संशुद्धता। बताओ सही आंसर क्या होगा। एक बच्चा तो अपनी मातृभाषा, मान लीजिए किसी की मातृभाषा हिंदी है, वो इसको सीख रहा है, और मान लीजिए कोई दूसरी भाषा का बच्चा है, मान लीजिए पंजाबी बच्चा है कोई, ठीक है, जिसको पंजाबी भाषा आती है, अब पंजाबी भाषा वाला हिंदी भाषा को द्वितीय भाषा के रूप में सीख रहा है, अब दोनों के अंतर में क्या, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस आएगा, वो आपको क्वेश्चन पूछा है। आंसर इसमें सिंपल सा हो जाएगा आपका भाई, आंसर सिंपल हो जाएगा इसमें, विकासात्मक डेवलपमेंट का आंसर से हो जाएगा, ठीक है, दोनों के विकास में अंतर है इसलिए। चलिए बढ़ते अब आपका अगले क्वेश्चन के ऊपर, विकास के अंतर की वजह से वो गलतियां करेंगे। क्वेश्चन आपका, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता माना जानी चाहिए? बताओ। एक टीचर के बारे में आ गया, टीचर का मैंने आपको क्या बताया था, अपने आप को एक आदर्श शिक्षक के रूप में आंसर देना है। पढ़ाने की उत्सुकता सबसे महत्वपूर्ण पूछा है, तो पढ़ाने की उत्सुकता तो आपको होनी चाहिए, होनी चाहिए। धैर्य और दृढ़ता यानी आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण माना है इसमें आपको। अगला, शिक्षण पद्धति और विषय के ज्ञान में दक्षता, ये भी होनी चाहिए। अति मानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता, ये भी हो जानी चाहिए, ठीक है, रोब मनाने के लिए। सबसे महत्वपूर्ण बताओ मुझे इन चारों में से कौन सी होगी।
आंसर हो जाएगा इसमें आपका सेकंड। देखो एक टीचर के साथ ये चीज हमेशा जुड़ी होती है, पेशेंस, धैर्य, ठीक है। आंसर हमेशा जब भी आपको दिखेगा धैर्य तो समझ जाना आपका टीचर से संबंधित है। एज ए टीचर आपको धैर्य रखना बहुत जरूरी है। आप लोग धैर्य रखिए, पेशेंस रखिए, आपको सफलता भी जरूर हासिल होगी। ये आपका टीचर का एक अच्छा गुण होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब बच्चा फेल हो जाता है तो इसका क्या तात्पर्य है कि भाई हमारा बच्चा फेल हो गया, अब इसका क्या मतलब है? बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। जी हाँ, हमारा बच्चा मतलब पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है, गलत यार। बच्चे ने उत्तर को सही तरीके से नहीं किया, बच्चे ने तो सही किया, तुमने कॉपी सही चेक नहीं की होगी। बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी तो स्कूल को बंद कर दे क्या? देखो अपना बच्चा मानकर आंसर दिया तो तीनों ऑप्शन गलत हो गए। क्या आंसर है? व्यवस्था फेल हुई है। भाई हमारे बच्चे के अंदर गलती नहीं है, तुम्हारी व्यवस्था फेल हुई है, मतलब टीचर ने सही नहीं पढ़ाया या फिर कॉपियां सही चेक नहीं करी, स्कूल बेकार था। बच्चा कभी गलत नहीं हो सकता। इसलिए मैंने आपको कहा था जब भी बच्चे का क्वेश्चन आएगा अपना बच्चा मानकर आंसर देना। आंसर क्या हो जाएगा? चौथा सही हो जाएगा आपको, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अति संवेदनशील बच्चों को सिखाने के लिए, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से देखना, अति संवेदनशील हो रही है यानी हाइपर एक्टिव चिल्ड्रन की बात हो रही है, उसकी मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त तरीका नहीं है? बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना, अच्छा जी, एक कार्य को छोटे प्रबंधीय खंडों में तोड़ना, अधिगम के वैकल्पिक तरीकों की पेशकश या फिर उन्हें दैनिक कार्यक्रम में शारीरिक गतिविधि का समावेश। बताओ सही आंसर क्या होगा? ये तो आपका गलत हो ही गया पहले ही, ठीक है। लॉक किया जाए फोर्थ को, ठीक है भाई, लॉक कर दिया। आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसमें पूछा है भाई कौन सा नहीं है, फंस गया ना लोग के चक्कर में। इसलिए मैं कहता हूं जब भी ऑप्शन में आपको नहीं है दिखे उसमें कान को अपने बड़े कर लेना। नेगेटिव पूछा आपको, बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना, ये तरीका उपयुक्त नहीं है, बाकी तीनों तरीके आपके उपयुक्त है। इसलिए क्वेश्चन को जल्दबाजी में मत पढ़िए, थोड़ा रुक कर उसका आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। अगला क्वेश्चन आपका, ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन और क्रेडिट संचय प्रणाली किसके उदाहरण है वो आपको बताना है। कक्षा में बच्चों की स्थिति के निरूपण विधि, दूसरा रिपोर्ट कार्ड में अकादमिक प्रगति को दर्शाने, तीसरा अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि, फोर्थ परीक्षा के उत्तर पत्रों के मूल्यांकन की प्रक्रिया। बताओ सही आंसर क्या होगा? ये क्वेश्चन कई बार हो चुका है आपका मेरे ख्याल से। थर्ड बिल्कुल सही, अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि, ये किसके आपके सब उदाहरण है, आपके थर्ड आंसर से हो जाएगा। कुछ नहीं क्वेश्चन में सिर्फ इतने आता है, इसके अंदर ज्यादा चीजें बताने के लिए भी नहीं है कुछ। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी वस्तु के स्थायित्व की अवधारणा, यहां पर बात हो रही है ऑब्जेक्ट परमानेंस की, ये पियाजे के विकास के किस चरण में प्राप्त हो जाती है वो आपको बताना है। प्री ऑपरेशनल में, कंक्रीट में, फॉर्मल में या फिर सेंसरी मोटर स्टेज में। बताओ सही आंसर क्या होगा। वस्तु स्थायित्व, ये आपका सिंपल सा क्वेश्चन है। वस्तु स्थायित्व में क्या होता है, जब बच्चा किसी भी चीज को, ऑब्जेक्ट परमानेंस में क्या होता है, किसी भी चीज को अपने सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू सीख लेता है। जैसे मान लीजिए एक तकिया है, तकिए के पीछे आप लोग अपना मोबाइल फोन छिपा देना, तो देख लेना बच्चा अपने सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू इस मोबाइल फोन को ढूंढ कर दिखा देगा। ये होता है भाई आपका फर्स्ट स्टेज में, यानी आंसर इसके अंदर क्या से हो जाएगा आपका फोर्थ सेंसरी मोटर स्टेज, जब बच्चा दो जन्म से लेकर दो साल तक का होता है। अच्छा मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, पांच जो ऑर्गन्स होते हैं, सेंसरी ऑर्गन्स, ज्ञानेंद्रिय जो होती है, जिनके मदद से बच्चा चीजें सीख, ये ढूंढ पाता है, और सेंसरी मोटर स्टेज में इन्हीं के यूज से बच्चा चीजें सीखता है, ठीक है। बता दो कमेंट बॉक्स में पांचों के नाम। निम्नलिखित में से कौन सा भूलने का कारण नहीं है, वो आपको बताना है। मानसिक द्वंद यानी मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा पुनरावृत्ति का अभाव, सीखने की मात्रा, शिक्षक की योग्यता। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। तीनों ही आपके बोलने के कारण है, शुरू वाले तीनों वाले कैसे गलत आंसर दे दिया आपने, ठीक है। शिक्षक की योग्यता का कोई मतलब ही नहीं है बोलने से, किसकी क्या योग्यता है क्या नहीं। आंसर आपका चौथा सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, प्रत्ययों का बनते रहना यानी जो कंसेप्ट होते रहते हैं उनका बढ़ते रहना क्या है आपका? विषम, अनियमित, सामयिक या फिर संचय। बताओ सही आंसर क्या होगा। जैसे आपका माइंड है, जैसे बच्चे का भी माइंड होता है, तो इसके अंदर कंसेप्ट बनते रहते हैं कि भाई जैसे मान लीजिए कोई जानवर को देख लेगा, डॉग को देख लिया, किसी गाड़ी को देख लेगा, कार को देख लेगा, ठीक है। आप लोगों ने आपके माइंड में मेरी फोटो है या नहीं है कि भाई यहाँ ये सचिन सर ऐसे दिखते हैं, मतलब कुछ ना कुछ कंसेप्ट बनते रहते हैं। तो बेसिकली पूछा है ये क्या होता है कंसेप्ट का बनते रहना, ये होता है आपका संचय, नाम से पता चल रहा है क्यूमुलेटिव, ठीक है, यानी संचय का मतलब होता है इकट्ठे होते रहना, ये हमारे माइंड के अंदर इकट्ठे होते रहते हैं। आंसर फोर से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। समस्या समाधान पर आए उन विद्यालयों में सफल है जहां केवल पहला ऑप्शन केवल दिख गया, बाकी का ऑप्शन में पढ़ ही नहीं रहा। अध्यापक केंद्रित, दूसरे में दिख गया अध्यापक केंद्रित, जहां पर भी बाल केंद्रित के अलावा कुछ भी देखने को मिल जाएंगे वो आपका हमेशा क्या हो जाएगा, ये क्या हो रहा है एक सेकंड, अध्यापक केंद्रित हो गया। उसके बाद देखिए तीसरा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा कि परिवर्तनशील और लचीली पाठ्य पाठ्यचर्या होनी चाहिए, यानी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए जो करिकुलम है। कक्षाओं में छात्रों का सामूहिकरण उपलब्ध करें। देखो दो तो गलत हो गए आपके, तीसरा सही क्या हो जाएगा, थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा, यानी जो करिकुलम है वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए, परिवर्तनशील होना चाहिए, ताकि ताकि बच्चे के अकॉर्डिंग उसमें चेंज किया जा सके। बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित कुछ तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर करती है। पहला, जो प्रश्न पत्र है उसके पैटर्न से परिचित कराना, दूसरा परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना, तीसरा समर्थन प्राप्त करना, फोर्थ विशेषताओं पर बल देने की पदानुक्रमिक। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। ये सचिन को आप लोगों ने नीचे कर दिया, इसको ऊपर पहुंचा दो भाई, इस CTET में ऊपर होना चाहिए। ये तो आपसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर करता है। आप लोगों भी तो चिंता में हो ना, CTET की चिंता में, तो कौन दूर करेगा? पैटर्न से परिचित होना, आपको पैटर्न मैंने बता दिया, सिलेबस भी आपको बता दिया, तरीका भी उसकी तैयारी करा रहा हूं, समर्थन मैं आपको पूरा दे ही रहा हूं, ठीक है, या चाहे आप लोग अपनी बुक में से पढ़ रहे हो वहां से समर्थन ले रहे हो। विशेषताओं पर बल देने के पदानुक्रम भी मैं आपको बता रहा हूं स्टेप बाय स्टेप, लेकिन परिणामों के बारे में बहुत अधिक सोचना ये आपका नहीं है, ये आपका नेगेटिव है कि यार क्या होंगे, पास हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे, ठीक है, या कभी फेल ना हो जाए, इस तरीके का कंसेप्ट आपके माइंड में चलना है। तो बिल्कुल मैं नहीं सोचना, परिणाम के बारे में बिल्कुल आपको नहीं सोचना, आंसर आपका यही सही हो जाएगा। मेहनत करते जाइए, पढ़ते जाइए, देख लेना जरूर पास हो गए, लेकिन सोच सोचने में ये इतना ही टाइम निकाल दोगे अपना और डिमोटिवेट हो जाओगे। और बेफिक्र रहिए, मैंने बार बार कहता हूं, मैं आप लोगों के साथ खड़ा रहूंगा आपके एग्जाम तक, जब तक आपका पास नहीं होता।
क्वेश्चन आपका, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि डैश का एक सशक्त साधन है। पहला, रोजमर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करने में। दूसरा, अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रचार प्रसार करने में। थर्ड, सामाजिक भागीदारिता को सुगम बनाना। फोर्थ, शिक्षकों के भार को हल्का करने। जहां पर भी आपको टीचर को रिलैक्स देने की बात आ जाएगी कि भाई टीचर को भार कम कर दो, इसको थोड़ा रिलैक्स दे दो, उस ऑप्शन को देखते गलत काट देना, टीचर को रिलैक्स नहीं मिल सकता कभी भी, ठीक है। देखिए आंसर से हो जाएगा, सीबीएसई ने किसको प्रस्तावित किया है समूह परियोजना गतिविधि में, ठीक है। इसका आंसर भाई सिंपल सा क्वेश्चन आपका, और सिंपल सा ही आंसर बता देते हैं, इसके अंदर भी बच्चे गलती कर रहे हैं। सामाजिक भागीदारिता को सुगम बनाता है आपका आंसर, इसमें आपका थर्ड सही हो जाएगा। जब आपको समाज दिख गया था तो वैसे ही सही लगा देते। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? ऊपर मैंने आपको बताया था वीडियो में, प्रतिभाशाली शिक्षार्थी यानी जो गिफ्टेड स्टूडेंट्स होते हैं, जिनका आईक्यू कितना होता है आपका 140 प्लस आईक्यू होता है, ठीक है। अभी हाल ही में हुए मैच का प्रतिवेदन लिखना, दूसरा दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना, थर्ड पांच पाठों के अंत में दिए गए, ये आ गया ना, पाठों के अंत या शुरुआत में काट दो, शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना। बताओ सही आंसर क्या होगा प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के बारे में। जब हम स्कूल में थे तो चाहे प्रतिभाशाली भी ना हो, हमारी क्लास के जो सबसे बिगड़े हुए भी थे तो टीचर डे पर वो भाई साहब भी पढ़ाते थे क्लासरूम में। वो पता नहीं भगवान जाने क्या पढ़ाया उन्होंने क्या नहीं पढ़ाया, लेकिन टीचर डे पर वो पढ़ाते थे एक दिन के लिए, ठीक है। तो ये चलता था स्कूल में, आप लोगों के स्कूल में भी ऐसा हुआ होगा। आंसर सही हो जाएगा भाई इसमें आपका गॉड गिफ्टेड स्टूडेंट से संबंधित, यानी प्रतिभाशाली विद्यार्थियों से संबंधित, गॉड गिफ्टेड नहीं गिफ्टेड होगा आपका, तो इसमें आंसर से हो जाएगा। इसमें आपका सिंपल है भाई, आपका जो भी संकल्पना हुई है उसके बेस पर मौलिक नाटक लिख देगा प्रतिभाशाली बच्चा, ठीक है। आंसर आपका सेकंड से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश व्यक्तियों की बुद्धि औसत यानी एवरेज होती है और बहुत कम लोग प्रतिभा संपन्न होते हैं और बहुत कम व्यक्ति मंद बुद्धि के होते हैं। यह कथन डैश के प्रस्तावित सिद्धांत पर आधारित है। किस पर आधारित है वो आपको बताना है। चलिए बात कर लेते हैं क्या आंसर सही है। इंटेलिजेंस एंड रेशियल डिफरेंसेस यानी बुद्धि और जाति विभिन्नताओं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटेलिजेंस, ग्रोथ है ऑफ इंटेलिजेंस या फिर इंटेलिजेंस एंड सेक्स डिफरेंसेस। बताओ सही आंसर क्या होगा। जो लोग आप वीडियो देख रहे हो आप लोगों में से मोस्टली ऐसी ही है, कुछ लोगों की तो एवरेज बुद्धि होगी, कुछ लोग प्रतिभा संपन्न होंगे बहुत इंटेलिजेंट, और बहुत कम व्यक्ति मंद बुद्धि के होंगे। देखो यहाँ पर लिखा है बहुत कम व्यक्ति <laughs> मंद बुद्धि की। क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको, अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा। तो बेसिकली ये किस सिद्धांत पर आधारित है वो आपको बताना है। तो आंसर है भाई इसमें आपका सिंपल सा बुद्धि के वितरण पर, यानी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटेलिजेंस, सभी की अलग अलग टाइप की बुद्धि होती है। आंसर सेकंड से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, नैना हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है जबकि सुनैना उसे सीखने में ज्यादा समय लेती है। यह विकास के डैश सिद्धांत को दर्शाता है। किस व्यक्ति की विभिन्नता यानी जो उनके अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, अंतर संबंध, निरंतरता या फिर सामान्य से विशिष्ट की ओर। बताओ सही आंसर क्या होगा। निरंतर वाला मैंने आपको बता दिया विकास के बारे में, जब विकास निरंतर चलता रहता है यानी मां के गर्भाधान से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। आंसर बताइए।
बिल्कुल सही, पहला से हो जाएगा। इंडिविजुअल डिफरेंस है भाई, हमारे दोस्त यार में, में आप लोगों के भी दोस्त यार में ऐसे होते हैं ना, कोई तो बहुत जल्दी सीख लेते हैं और कोई सीखने में बहुत ज्यादा टाइम लेता है, या फिर किसी को पढ़ते टाइम कोई बिल्कुल एकांत में पढ़ना चाहता है, या किसी को पढ़ने के लिए थोड़ा शोर शराबा गाने की जरूरत होती है। ये सब चीज होती है, आपके इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं जो आप और हम सभी के बीच में होते हैं, ठीक है। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका क्या मतलब है कि शिक्षार्थियों में ना तो कोई समान विशेषताएं होती है और ना ही उनके सामान्य लक्षण होते हैं। अच्छा जी, सभी शिक्षार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या बड़े नंबर की कराता हूं ताकि बड़ा स्कोर आप लोग लाओ, पास तो अपने आप ही वैसे हो जाओगे। मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, यूपी में अभी भर्ती निकली थी उनहत्तर हजार टीचर की वैकेंसी निकली थी। शुरू से बच्चों को बोलता था कि अपना स्कोर 120 प्लस का रखना, 150 में से 120 प्लस का, क्यों? वहां पर आपके एकेडमिक भी जुड़ते हैं, अगर इससे कम आ जाएंगे तो वहां पर आपको दिक्कत हो जाएगी। अब कुछ बच्चे तो ऐसे तो पूरी मेहनत करते थे, कुछ ये सोचते थे कि सर सीट इतनी है तो जैसे भी अपना मेरिट में आ जाते काम हो जाएगा। तो देखो उसके अंदर जितने भी स्टूडेंट की मैंने तैयारी कराई थी मोस्टली का निकल गया, कुछ दो चार रह गए। क्यों भाई? मैं अप्रोच ये थी कि बस जैसे तैसे हमें पास करा दो। तो ये वाली अप्रोच आपको कभी नहीं रखनी अगर अपने हाथ में गवर्नमेंट जॉब आपको लेनी है, ठीक है। हमेशा अपनी तैयारी बड़ी करिए अच्छे नंबर की। आंसर से हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ कि कोई भी दो स्टूडेंट अपनी योग्यता और रुचि और प्रतिभा में एक समान नहीं होते, दोनों अलग-अलग होते हैं, दोनों में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। इसलिए प्रत्येक बच्चा अपने आप में यूनिक है, विशिष्ट है। अगला क्वेश्चन है, सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से केवल अवलोकनीय व्यवहार पर, ठीक है, यानी आपका इस पर अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, ये सीखने के डैश सिद्धांत से संबंधित है, वो आपको बताना है। देखिए पहला आपका विकासवादी यानी डेवलपमेंटल, दूसरा व्यवहारवादी, तीसरा रचनावादी, फोर्थ संज्ञानवादी। बताइए इसे आंसर क्या होगा, जो सिर्फ ऑब्जर्व पर डिपेंड है, उस पर बेस आपका। हाँ, नाम से ज्यादा काम जरूरत है। जब आपको ये चीज मिल जाएगी ना, देख लेना कितनी रिस्पेक्ट मिलेगी आपको अपनी सोसाइटी में, अपने फ्रेंड सर्कल में, आपकी लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आप लोग खुद यकीन मानना क्यों, ठीक है, क्योंकि भाई बेसिकली मैं भी तो आप लोगों में से उठकर आया हूँ, मैंने भी तो एग्जाम क्रैक किया, तो मेरी लाइफ भी तो थोड़ी ऐसी थी जैसा आप लोगों की करंट में है। तो ये चीज मिलने के बाद, जॉब मिलने के बाद कैसे लाइफ चेंज होती है वो आप लोग खुद एक्सपीरियंस करोगे, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, हार्ड वर्क करना पड़ेगा, तुक्के की कोई इसमें जगह नहीं है यहाँ पर। बेसिकली सिंपल क्वेश्चन है, आंसर भी इसका मोस्टली सभी आंसर ने सही दिया है आपके व्यवहारवादी, आंसर दूसरा से हो जाएगा। बात होगी ना अवलोकन करना, ऑब्जर्व करना, तो ऑब्जर्व के लिए व्यवहार तो होगा ही होगा, आंसर आपका सेकंड से हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके अगले टाइप के क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, ये तो बड़ा क्वेश्चन है, देखिए ऐसे कई कई क्वेश्चन आपके CTET के एग्जाम में पूछे जाते हैं बड़े बड़े, कि कक्षा कक्ष को सक्रिय अधिगम केंद्र बनाने के लिए अध्यापक को अपना अधिकांश समय व्यतीत करना होगा। किसमें करना होगा? बच्चे द्वारा एक दूसरे के प्रति गैर आक्रामक तरीकों से संप्रेषण तथा समूह में कार्य करवाकर। दूसरा, अधिगम संसाधन तथा अधिकांशतः कला शिक्षण सामग्री उपलब्ध करवाकर। थर्ड, उच्च उपलब्धि के लिए ट्रॉफी लाने हेतु अन्य कक्षाओं के साथ समूह के रूप में प्रतियोगिता करवाकर। फोर्थ, अधिकतम सावधानी पूर्वक गृह कार्य जांचने और त्रुटियों को इंगित करने में। बताओ सही आंसर क्या होगा?
पढ़ाते पढ़ाते पानी की बोतल रखना भूल गया और मुझे लग रही है प्यास, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, पढ़ते रहिए, अब क्लास खत्म होने के बाद ही आज पानी पिया जाएगा, ठीक है। रुकना नहीं है जब तक थकना नहीं है, जब तक चीजें कंप्लीट ना हो जाएगी। देखो फंस गए आप लोग इस क्वेश्चन के अंदर, आप लोग फर्स्ट के साथ जा रहे हो, फर्स्ट के साथ क्यों जा रहे हो? हाँ सही है भाई, आपका आंसर पहले ही सही है। बच्चों द्वारा एक दूसरे के प्रति गैर आक्रामक व्यवहार। क्वेश्चन आपको क्या पूछा है? अधिगम केंद्र बनाने के लिए अधिकांश समय कैसे व्यतीत करना होगा? गैर आक्रामक आ गया ना, अगर गैर नहीं आता तो आपका नेगेटिव हो जाता, ठीक है, लेकिन गैर आ गया तो समझ जाओ आपका आंसर यही से होगा, ठीक है। ये बेसिकली कभी-कभी मैं बीच में क्लास बच्चों को ऐसे बनाता रहता हूं ताकि वो कंफ्यूज होकर गलत आंसर दे दे। अगला क्वेश्चन आपका, एक प्राथमिक कक्षा कक्ष में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? उदाहरण या गैर उदाहरण दोनों देनी चाहिए। केवल, ये केवल आ गया, इसको तो देखते हैं। अगला भी ऑप्शन केवल, अगला देखते हैं, ये दो तो इसका मतलब पहले गलत हो गए। उदाहरण और गैर उदाहरण दोनों देनी चाहिए। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। जैसे मैंने भी आपको कुछ क्वेश्चन में कभी-कभी वीडियो के अंदर आपको मैं कंफ्यूज कर देता हूँ, देख लेना जब आप इंटरव्यू दोगे ना, तो स्टेट गवर्नमेंट में तो अभी है नहीं, लेकिन जब आप इंटरव्यू दोगे, जैसे मान लीजिए केवीएस के अंदर इंटरव्यू दोगे, तो वहां पर जो इंटरव्यू लेने वाले होते हैं बेसिकली बहुत चालू होते हैं, पैनल में बैठे होते हैं वो लोग, चेहरे को देखते बता देंगे कि किस टाइप का आदमी है, तो वो फंसाते हैं ऐसे, तो वहां से सीख दिए फंसाने की ट्रिक मैंने कि फंसा दो बच्चों को। आंसर से हो जाएगा इसमें आपका भाई फोर्थ, दोनों देनी चाहिए उसमें, ठीक है, आंसर फोर्थ से हो जाएगा, चाहे उदाहरण और गैर उदाहरण दोनों देनी चाहिए प्राथमिक कक्षा में, ठीक है। ये केवल वालों को देखते गलत काट दिया करो, 99.9% चांस होता है आपका गलत होगा। क्वेश्चन आपका, जिस दिए गए कार्य को करते समय बच्चा स्वयं आनंद लेते हुए अनुभव प्राप्त करता है उसे क्या कहते हैं? उपभोक्ता प्रकार का कार्य यानी कंज्यूमर टाइप का टास्क, निर्माणात्मक प्रकार का कार्य यानी प्रोड्यूसर टाइप टास्क, समस्यात्मक प्रकार का कार्य प्रॉब्लम टाइप टास्क, या फिर ड्रिल एंड प्रैक्टिस टास्क। बताओ सही आंसर क्या होगा। जी हाँ, मैं गवर्नमेंट जॉब में हूं। पिक्चर क्लियर नहीं तो आप वीडियो की क्वालिटी बढ़ाइए, आपको मिल जाएगी। देखिए सिंपल क्वेश्चन है, इसके अंदर बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं इस वाले क्वेश्चन के अंदर, इसको आप देख लीजिए अच्छे तरीके से। यहां पर क्या हो रहा है, टास्क के अंदर बच्चा खुद आनंद ले रहा है और अनुभव प्राप्त कर रहा है, तो जो टास्क खुद कर रहा है वो कौन होगा, वो होगा कंज्यूमर। और जो टास्क ऑर्गेनाइज कर रहा है, जो टास्क बना रहा है, ठीक है, तो टास्क बनाने वाले, बनाकर देने वालों को क्या कहेंगे, प्रोड्यूसर बोलेंगे, ठीक है, समझ गए। टास्क जो कर रहा है कंज्यूमर और बनाने वाला प्रोड्यूसर, ठीक है। आंसर इसमें आपका पहले से हो जाएगा क्योंकि वो खुद ही आनंद लेते हुए अनुभव प्राप्त कर रहा है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, बच्चे को अपने अध्ययन में प्रयास कर, करने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए शिक्षकों को किसकी आवश्यकता है, वो आपको बताना है। पहला, बच्चों को नियंत्रण में रखने, आगे ना बच्चों को नियंत्रण रखने की बात आ जाएगी। अच्छा भाई साहब, हमारे बच्चों को मतलब नियंत्रण में रखेगा, अपने बच, अन्य बच्चों के साथ तुलना करना, बच्चों को प्रेरित करना, उसके अलावा बच्चों को डांटना। देखो पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड में मैंने आपको चारों बताए थे। बच्चों को मोटिवेट करना, प्रेरित करना, ये आपका क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव वर्ड होगा, ठीक है। तो आपको हमेशा बच्चों को प्रेरित करना चाहिए। इन ऑप्शन को देखते गलत काट देना, ये आपके नेगेटिव होते हैं। तो आंसर सिंपल सा क्या हो गया, आंसर आपका तीसरा सही हो जाएगा। मैं भी तो आप लोगों को मोटिवेट करता रहता हूँ, जिस दिन मोटिवेट नहीं करूंगा कमेंट बॉक्स में भर दोगे गालियां, <laughs> ठीक है, वैसा ऐसा काम मैं कभी करूंगा नहीं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा समूह सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी के तत्वों के संबंध में सही है, वो, वो आपको बताना है। परवाह विविधता मौलिकता सहकारिता, परवाह व्यवहार्यता मौलिकता विस्तारण, बारंबारता विविधता मौलिकता विस्तारण, फोर्थ परवाह विविधता मौलिकता या फिर विस्तारण। बताइए सही आंसर क्या होगा, क्रिएटिविटी के एलिमेंट से संबंधित जो सही है। अब वो पूछे सर आपका क्या हुआ सरकारी नौकरी में, तो भाई मेरी तीसरी गवर्नमेंट जॉब है, मैं अभी करंट में जॉब कर रहा हूँ, ठीक है। तो करंट में मेरी गवर्नमेंट जॉब है, एक नहीं है, इससे पहले मैं दो छोड़ चुका हूँ, वीडियो भी बना चुका हूँ डिटेल में उसके ऊपर, ठीक है। लेकिन आप मत छोड़ना, पहले एक ले लो, जब एक ले लोगे तो उसके बाद आगे के एग्जाम की तैयारी करना, जो भी आपका मनपसंद जॉब होती है पहले आप एक ले लीजिए, उसके बाद तैयारी अपनी स्टार्ट करनी है, ठीक है। देखिए जो इसका आपका आंसर सही हो जाएगा, सिंपल क्वेश्चन आपका, चलिए बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, फोर्स हो जाएगा भाई, प्रवाह विविधता मौलिकता और विस्तार, ये आपके क्रिएटिविटी से संबंधित होते हैं, आंसर आपका फोर से हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, इसको देखते हैं जरा कि रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस परीक्षण, ठीक है, ये जो प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस टेस्ट दिया था रेवन ने, इसका उदाहरण क्या है? पहला नॉन ग्रुप आईक्यू, दूसरा पर्सनैलिटी, तीसरा verbal IQ, fourth culture free IQ. बताओ सही आंसर क्या होगा। जो रेवन थे इन्होंने भी एक आईक्यू का टेस्ट दिया था, ठीक है, इन्होंने भी एक आईक्यू का टेस्ट दिया था। तो इसमें जब इन्होंने आईक्यू का टेस्ट लिया था तो उसमें कहा था कि उस टेस्ट पर संस्कृति का फर्क नहीं पड़ना चाहिए, यानी कल्चर फ्री होना चाहिए वाला टेस्ट। बेसिकली बहुत लंबी चीज है, उसके ऊपर बताऊंगा तो पूरी वीडियो चली जाएगी। तो इसमें समझ लीजिए आंसर जो सही हो जाएगा इसमें आपका फोर सही हो जाएगा, कल्चर फ्री आईक्यू, ये इन्होंने अपने टेस्ट के अंदर कहा था। चलिए बात करते हैं अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। मूल्यांकन के मानकीकृत उपकरण में शामिल है, क्या शामिल है मानकीकृत उपकरण में, ठीक है, निष्पक्षता, वैधता और विश्वसनीयता, यानी ऑब्जेक्टिविटी, वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी, शिक्षक ने परीक्षण किए, रेटिंग स्केल या फिर बी और सी दोनों। बताइए इसे आंसर क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कुलदीप जी बोल रहे सभी लाइक कर दो फ्रेंड्स। मेरा काम फ्रेंड्स आप लोग खुद आसान कर देते हो, मैं सिर्फ एक बार बोलता हूँ वीडियो के अंदर, वरना मुझे आदत ही नहीं लाइक करो लाइक करो, और आप लोग खुद ही कर देते हो बिना कहे, ठीक है। देखिए यहां पर बात हो रही है जी, यहाँ पर बात हो रही है मूल्यांकन के मानकीकृत उपकरण की बात हो रही है। इसमें क्या क्या होना चाहिए भाई? निष्पक्षता होनी चाहिए। अगर मूल्यांकन कर रहा है एक टीचर, कॉपियां चेक कर रहा है तो निष्पक्ष होना चाहिए। वैलिडिटी का तो होना जरूरी जरूरी है, और विश्वसनीयता सबसे महत्वपूर्ण चीज है। ये तीन चीजें, उसके अलावा उसके अंदर व्यापकता होनी चाहिए। ये चार पॉइंट आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, चारों ही आपके महत्वपूर्ण है, ठीक है, कर लेना इनको, आपको अच्छे टेस्ट की निशानियां ये आपकी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संरचनावादी उपागम बताता है कि डैश ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक है। क्या आवश्यक है? विद्यार्थियों का पूर्व ज्ञान, अनुबंधन, दंड, यंत्रवत याद कराना, यानी रोट मेमोराइजेशन। बताइए सही आंसर क्या होगा? जी, पहला से हो जाएगा विद्यार्थियों का पूर्व ज्ञान, यानी जो प्रायर नॉलेज होती है बच्चे की, कुछ भी जो पहले का ज्ञान होता है जो उसने सीखा होता है, ये बताता है कि ज्ञान की संरचना के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। इससे टीचर को आइडिया पता लग जाता है कि बच्चों को चलो इतनी चीजें आती है, इतना बच्चे का लेवल है, तो अब मैं यहाँ से पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। तो बच्चे टीचर के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? देखो बच्चा आ गया ना, मैंने क्या बताई थी, आंसर कैसे देना है, अपना बच्चा मानकर आंसर देना है कि बच्चे जानकारी के निष्क्रिय है। आगे ना, मतलब हमारे बच्चों को कोई निष्क्रिय बोल देगा, उसको पैसिव बोल देगा, नहीं, हमारा बच्चा हमेशा एक्टिव होगा। तो आपका ऑप्शन गलत हो गया। बच्चे समस्या समाधान करता है, ठीक है, हमारा बच्चा खुशी हो गया हमें। बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है, ठीक है। बच्चे पर्यावरण, पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक है। देखो भाई तीन ऑप्शन सही है हमारे बच्चे के बारे में, हमें खुशी मिल गई, हमारे बच्चे के बारे में तारीफ हो रही है, तो यानी बी सी एंड डी कौन सा ऑप्शन है? पहला, पहला इसके अंदर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान वाला जोड़ा है वो आपको बताना है। यहाँ पर स्टेज दी हुई है, स्टेज के अंदर आपको ये बताना है कौन सा सही पेयर है वो आपको बताना है। मूत्र सं, मूत्र संक्रियात्मक बच्चा, ये संसा, इसके अंदर संधारण एवं वर्गीकरण करने योग्य होता है। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में अनुकरण प्रारंभ हो जाता है, कल्पनात्मक खेल होते हैं। शैशवावस्था में तर्क का अनुप्रयोग और अनुमान लगाने में सक्षम हो जाता है। पूर्व संक्रियात्मक बच्चा जो होता है वो निगमनात्मक तर्क यानी जो डिडक्टिव थॉट होते हैं वो करना स्टार्ट कर देता है। बताइए बेसिकली आंसर इसके अंदर सही क्या होगा। देखिए सही पूछा है इसके अंदर, और इसके अंदर अलग अलग आंसर आ रहे हैं। देखो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कंक्रीट स्टेज, जिसमें बच्चा सिर्फ वही चीजें करता है जिनको देख पाता है, पकड़ पाता है। मूर्त चीज उनको ही तो कहते हैं जिनको बच्चा छू सकता है, पकड़ सकता है। तो संधारण और वर्गीकरण करने योग्य हो जाता है इस वाले स्टेज में, ये मैंने आपको बताया था। जैसा आपकी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है फॉर्मल, उसमें अनुकरण नहीं सीखता, अनुकरण सीखता है शैशवावस्था में, ये आपका गलत हो गया। शैशवावस्था में आपको दिया हुआ है तर्क का अनुप्रयोग करना शुरू कर देता है, तो शैशवावस्था में तर्क का अनुप्रयोग करता ही नहीं है। और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, में निगमनात्मक विचार आ जाते हैं। भाई जो डिडक्टिव थॉट आते हैं ना आपके, वो आपके औपचारिक में आते हैं, ठीक है, सब चौथी वाली स्टेज में आते हैं निगमनात्मक, तो ये भी आपका गलत हो गया। तो सिंपल सा आपका पहला वाला आंसर सही हो जाएगा। ये जीन पियाजे की स्टेज के बाद।
अगला क्वेश्चन आपका आकलन यानी असेसमेंट से जुड़ा हुआ। आकलन क्या है? बच्चों को लेवल करना, ये वाली बात आ गई। बच्चों को लेवल करने की बात जहां भी, भी आ जाएगी वो आपका नेगेटिव होगा। बच्चों में प्रतियोगितात्मक भावना को सक्रिय रूप से बढ़ाना, ठीक है भाई, अब तक देखते हैं उसके आगे। सीखने को सुनिश्चित करने के लिए तनाव और दबाव को उत्पन्न करता है। देख लीजिए हमारे बच्चों को मतलब दबाव को उत्पन्न कराए गए। सीखने में सुधार का एक तरीका है। बताओ सही आंसर क्या होगा? दो तो आपको पहले गलत हो गए, इन दो में से बताओ। देखिए आकलन की बात हो रही है, असेसमेंट की बात हो रही है, तो जो असेसमेंट होता है भाई आपका वो सीखने में सुधार का एक तरीका है। मान लीजिए कोई बच्चे को सीखने में कोई कमी रहेगी, कोई गलती कर दी, तो उसके बाद हमें असेसमेंट किया हमने बच्चे का, हमें उसकी कमी का पता लग गया, फिर हमने उसका सुधार कर दिया। तो सुधार का सीखने का तरीका है, एक वे होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण, सीसी का विस्तारित रूप क्या है? आंसर इसका आप सही बता दोगे, ठीक है, वो आपको सही बताना है। Continuous and comprehensive evaluation, comprehensive and coded evaluation, computer coded evaluation या फिर चाइल्ड कंसेप्ट ऑफ इवोल्यूशन। बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। फ्रेंड्स मेरे ख्याल से अभी आप लोग थके नहीं होंगे, थकना भी मत है क्योंकि आपकी आज CDP कंप्लीट है, ठीक है, खत्म है आज आपकी CDP. आज आपकी CDP का इस वीडियो के माध्यम से 20 प्लस स्कोर ले जाओगे आप अपने आने, आने वाले एग्जाम के लिए, ठीक है। और साथ ही आपको टॉपर का भी पता लग जाएगा आप लोग कितने पानी में हो आज की वीडियो के अंदर। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका continuous and comprehensive evaluation. Answer पहला हो जाएगा कि इसमें एक तो लगातार मूल्यांकन किया जाता है किसी चीज का और कॉम्प्रिहेंसिव किया जाता है यानी व्यापक रूप से किया जाता है। इसके अंदर क्या चीजें शामिल होती है मैंने आपको बताया था। इसके अंदर बच्चे के शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों ही पक्षों को शामिल किया जाता है, चाहे बच्चे की टेक्स्ट बुक, करिकुलम, चाहे योगा, पीटी से संबंधित जो भी चीज होगी उनको ऐड किया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए बड़ा क्वेश्चन आ गया, ध्यान से पढ़ना। ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन में आप लोग CTET के एग्जाम में फंस जाओगे क्योंकि इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन कितने हैं मुझे नहीं पता, लेकिन आपकी कंप्लीट CDP आज, इसलिए क्वेश्चन पूछे मत, पूरे करते जाइए। सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा के प्रतिमान में बच्चों का सामाजिकरण जिस प्रकार से किया जाता है उससे अपेक्षा की जा सकती है कि वे समय नष्ट करने वाली सामाजिक प्रकृति का त्याग करें तथा सीखे कि किस प्रकार अच्छी श्रेणियां पाई जा सकती है। वे सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल सीखे। वे बिना प्रश्न उठाए समाज के नियमों विनियमों का अनुपालन करने के लिए तैयार हो सके। किसी भी प्रकार की सामाजिक पृष्ठभूमि होते हुए वे भी सब स्वीकार करें जो विद्यालय द्वारा प्रदान किया जाता है। बताओ सही आंसर क्या होगा। सीबीएसई द्वारा अपनाए गए जो प्रगतिशील शिक्षा में प्रतिमान है, ठीक है, उसमें पूछा बच्चे का सामाजिकरण कैसे होगा। और दूसरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया इसको कर लेना, CP study point. CP study point पर आपको फरमान सर सोशल साइंस की क्लास देते हैं एसएसटी, क्योंकि आपको पता है एसएसटी का सिलेबस कितना होता है। मैंने आपको कहा हुआ है जितना मेरे से हुआ जाएगा मैं एसएसटी आपको कंप्लीट कराऊंगा वीडियो के माध्यम से, ठीक है। और मेरे से ज्यादा आपको सोशल साइंस नहीं करा पाएगा कोई भी, क्योंकि मैं आपको सोशल साइंस का बहुत कंटेंट देता हूँ। लेकिन अगर आप ये कहो कि 60 में से सर पूरा 50 ला देना, तो उसके लिए आपको दो ही चीजें करनी पड़ेगी, चाहे सोशल साइंस हो, साइंस हो, पेपर वन भी हो, आपके हाथ में मटेरियल होना चाहिए और वीडियो होनी चाहिए, बस काफी है। तो साथ में सीपी स्टडी पॉइंट को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लेना सोशल साइंस के लिए।
आंसर जो इसका आपका सही हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें आपका भाई आंसर सेकंड, कि वह सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करे और सामाजिक कौशल सीखे। ये सामाजिकरण किया जाता है सीबीएसई के प्रोग्रेसिव एजुकेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। आंसर सेकंड से हो जाएगा। कितना बड़ा क्वेश्चन था, बेसिकली एग्जाम ने इनको इसलिए देता ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का क्या परिणाम होता है? देखो अगर कोई हमारे बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड दे रहा है, ठीक है, क्या परिणाम होगा? उन्हें कार्य करने के लिए प्रेरित करना, कार्य करने के लिए प्रेरित करेगा नहीं करेगा। बच्चे की छवि की सुरक्षा करना, इससे छवि की सुरक्षा का होगी। उनके अंकों में सुधार करना, ये भी नहीं होगी। उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट कर देता है अगर बच्चे को किसी भी तरीके का शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड दे देते, ठीक है। जैसे हम लोग थे, आप लोग जो वीडियो देख रहे हो, तो हम लोगों को तो पनिशमेंट मिली हुई है, पनिशमेंट मिलते ही हमारे अंकों में सुधार हो जाता था, जबरदस्ती पढ़ते थे। बेसिकली ये सब कंसेप्ट पहले है, आज की डेट में नहीं है ऐसा कुछ भी, ठीक है। आज की डेट में बच्चा सब कुछ है, जो चीज है उनके प्रति अवधारणा को नष्ट करता है अगर आपने उनको किसी भी तरीके का शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड दिया। क्वेश्चन देखते हैं, कोलबर्ग के सिद्धांत में परंपरागत स्तर पर यानी कन्वेंशनल लेवल पर नैतिकता क्या है वो आपको बतानी है। व्यक्ति के अपने परिप्रेक्ष्य से नियंत्रित होती है, बाह्य रूप से नियंत्रित होती है, स्वयं के दोषों को स्वीकारना या फिर सामाजिक परंपराओं का अनुमोदन। बताइए सही आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा। थैंक यू जी, आप सभी लेक्चर देखते हो, वैसे जितने भी सब्जेक्ट होते हैं मैं सारी कंप्लीट कराता हूं, तो आप लोग बेफिक्र रहिए। देखिए इसका जो आंसर सही हो जाएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार मैं आपको बता चुका हूं। सामाजिक परंपराओं का अनुमोदन यानी समाज के अकॉर्डिंग चलता है, जो समाज ने सही कह दिया उसको सही, जो गलत कह दिया वो गलत। ऊपर आपको बताया भी था नैतिक विकास सिद्धांत के बारे में, जो अभी ऊपर क्वेश्चन भी गया है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्न में से कौन सा स्टर्नबर्ग का, स्टर्नबर्ग का बुद्धि का त्रिस्तरीय सिद्धांत पूछा है यहाँ पर, ठीक है। कौन सा एक रूप है वो आपको पूछा है। व्यवहारिक बुद्धि, प्रायोगिक बुद्धि, संसाधनपूर्ण बुद्धि या फिर गणितीय बुद्धि। बताओ सही आंसर क्या होगा। त्रिस्तरीय सिद्धांत दिया था स्टर्नबर्ग ने, जिसमें इन्होंने तीन टाइप की बुद्धियाँ बताई थी। तो क्वेश्चन पूछा कौन सी है वो इनमें से एक बुद्धि। देखिए आंसर जो इसमें से हो जाएगा आपका जी, आंसर हो जाएगा भैया आपका पहले ही से हो जाएगा, ठीक है, व्यवहारिक बुद्धि। इसके अलावा बाकी की दो बुद्धि और लिख लो, एक होती है आपकी ये लिख लो विश्लेषणात्मक बुद्धि, ये राइटिंग इतनी खराब होगी, ठीक है, विश्लेषणात्मक बुद्धि होगी। दूसरी हो जाती है आपकी सृजनात्मक बुद्धि। ये तीन बुद्धियाँ बताई थी स्टर्नबर्ग ने। इन तीनों के बारे में एग्जामिनर ऐसी पूछ लेता है कौन सी नहीं है कौन सी है, तो तीनों को कर लेना, तीनों ही महत्वपूर्ण है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। देखो मेरे गले की आवाज भी बदल गई क्लास कराते कराते, और आज पानी की बोतल भी नहीं है। क्वेश्चन आपका, मूल रूप से बिनेट साइमन स्केल में कितनी सामग्रियों की व्यवस्था की गई है, 90, 30, 11 या फिर 12? बताओ सही आंसर क्या होगा। साथ में एक आंसर ये भी दो, बिनेट साइमन स्केल का जो प्रयोग हुआ था सबसे पहले किस साल हुआ था?
वो बोले कितने क्वेश्चन है सर, थक गए, क्वेश्चन नहीं पता, करते जाओ। जब मैं बोला आपकी आज CDP कंप्लीट करा दूँगा, खत्म करा देंगे आज आपकी CDP कंप्लीट करा देंगे, तो थकिए मत। देखो बेसिकली मैं भी नहीं थक रहा, बिना पानी के मैं आपको क्लास करा रहा हूँ, तो आप लोग क्यों हार मान रहे हो, ठीक है। आंसर जो सही हो जाएगा इसमें से हो जाएगा थर्ड। बिनेट साइमन ने स्केल का जो परीक्षण हुआ था जी 1905 में, ठीक है, तो उसके अंदर कितनी इन्होंने जो सामग्रियों का यूज किया था, तीस, तीस का यूज किया था, ठीक है। आंसर सेकंड से हो जाएगा। चलो बढ़िया, बच्चों को चीजें पता है। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गति कौशल का उदाहरण है? देखो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ना। लिखना, चढ़ना, फुदकना या फिर दौड़ना, बताओ सही आंसर क्या होगा। फाइन मोटर स्किल का पूछा है, नहीं आया पानी है, कोई नहीं आया लेने। फाइन मोटर स्किल सूक्ष्म गति कौशल, देखो ये क्या होता है, इसमें जो हमारी मसल्स होती है ना, उनका यूज बहुत कम होता है, मसल्स का यूज बहुत कम होता है। जैसे अभी आप लोगों ने हाथ में मोबाइल फोन लिया होगा, कुछ लोगों ने हाथ में कॉपी और पेन भी लिया होगा, साइड में अपने लिख रहे होंगे कुछ ना कुछ, ठीक है, या अपने कान में ईयरफोन लगा के मोबाइल हाथ में लिया होगा। तो यहाँ पर मसल्स का यूज कितना हो रहा है आप लोगों का, कम हो रहा है ना। तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फाइन मोटर स्किल, यानी लिखना, ठीक है। पहला, अगर मैं बात करूं ग्रोस मोटर स्किल की, ग्रोस मोटर स्किल हो जाएगा जहां पर मसल्स का यूज ज्यादा होता है। जैसे अभी पढ़ते पढ़ते आपकी कोई बेल बजा दे, आपके घर का कोई, घर पर कोई आ जाए बेल बजा दे, तो आप एकदम कैसे करोगे, फुदकते हुए या दौड़ते हुए जाओगे गेट खोलने के लिए, ठीक है। तो हो जाता है आपका ग्रोस मोटर स्किल, जहां पर मसल्स का ज्यादा यूज होता है। समझ गए दोनों के बारे में कंप्लीट। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका माइंड मैपिंग यानी मन का मानचित्रण किससे संबंधित है? बोझ बढ़ाने की तकनीक से, साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, मन का चित्र बनाने से, या फिर मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। बताओ सही आंसर आपका क्या होगा। अरे थको मत, अभी मैं ही नहीं थका, आप लोग क्यों थक रहे हो? बेफिक्र रहिए, पूरा कंप्लीट कराऊँगा आज। जब खत्म कर रहे तो खत्म करो, अगर आप लोग इसे खत्म नहीं करोगे हमें खत्म कर देगा भाई, ठीक है, एग्जाम तक लग रही है। आंसर से हो जाएगा फोर्थ, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, मन का मानचित्रण मानी माइंड मैपिंग। इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ है। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा है, ये देखिए मैं बता, बता देता हूँ, ये बच्चा है, ये बच्चा अपने माइंड के अंदर, ये इसका माइंड है, इस माइंड के अंदर मान लीजिए जो चित्र बना लेता है, जैसे बच्चे ने मान लीजिए डॉग देख लिया तो इसका डॉग का चित्र बना लिया, कार देखी कार का चित्र बना लिया, कुछ भी देखा तो माइंड के अंदर जो चित्र बनाता है वो ही होता है आपका मन का मानचित्रण। इसको मन की क्रियाशीलता का अनुसंधान भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर क्रियाशील होती रहती है, ठीक है। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, मान लीजिए कोई अच्छा लड़की अच्छी लड़की दिख जाती है तो फिर हमारे माइंड के अंदर उसकी फोटो बन जाती है, फिर हम उस पर क्रियाशील करते रहते हैं कि देखो इसका घर कहाँ पर है, पता करते हैं कहाँ पर है, ठीक है। तो ये आपका माइंड मैपिंग होता है। देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे की संरचना है, वो आपको बतानी है। स्कीमा, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग, कंडीशनिंग या फिर एनफोर्समेंट। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा।
देखो वो बच्चा बोल रहा है हम खाना नहीं बनाए, हम पढ़ाई करते जा रहे हैं और आपके टीचर ने पानी नहीं पिया, अब इससे बढ़िया तरीका क्या होगा? तो आप लोग थकिए मत, पढ़ते रहिए, कुछ दिन की बात है, हफ्ते भर की बात है, उसके बाद आराम कर लेना, ठीक है। आंसर से हो जाएगा भैया इसमें आपका स्कीमा, ठीक है। तो जीन पियाजे का अकॉर्डिंग स्कीमा से हो जाएगा। बेसिकली स्कीमा मैंने आपको बताया कि माइंड के द्वारा जो एक्टिविटीज होती है, हमारी बॉडी जो एक्टिविटीज करती है, जैसे अभी आपने हाथ में आपने मोबाइल फोन पकड़ा हुआ है तो माइंड द्वारा हमारी एक्टिविटीज हो रही है बॉडी की। अगर मान लीजिए बच्चा किसी बॉल को पकड़ता है तो ये भी क्या हो जाएगा, स्कीमा हो जाएगा, ये हो जाता है आपका स्कीमा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। रेनफोर्समेंट देख लो, ये रखा आपका रेनफोर्समेंट, पुनर्बलन। ये क्या होता है? ये जब हमारे व्यवहार में उत्तेजना ला देगा, व्यवहार को हमारे बढ़ा देगा। जैसे कि अभी आप लोग CTET का एग्जाम दे रहे हो, अब CTET का एग्जाम देने अभी कमेंट में जैसे आ रहे हैं कि सर आज थक गए, क्वेश्चन बहुत ज्यादा है, आज थक गए, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ आप अपने घर वालों का चेहरा देखो कि यार घर वालों ने कहा हुआ है कि बेटा पास कर ले CTET का एग्जाम, उसके बाद वैकेंसी निकलेगी, जॉब मिल जाएगी, हमारी घर की हालत सुधर जाएगी। अगर ये चीज आपको अपने घर वालों से सुनने को मिले, देखने को मिले, आप लोग अपनी घर की स्थिति देखो, तो आपके अंदर क्या होगा, आपके व्यवहार में परिवर्तन आ जाएगा। रेनफोर्समेंट यही होता है, ठीक है, उत्तेजना ला देगा एकदम आपके अंदर, किसको उखाड़ फेंकना है, ठीक है। तो ये होता है आपका रेनफोर्समेंट। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपका, मानव विकास यानी ह्यूमन डेवलपमेंट क्या है? मात्रात्मक यानी क्वांटिटेटिव, गुणात्मक यानी क्वालिटेटिव, कुछ सीमा तक अपमान्य, या फिर ए और बी दोनों। बताओ सही आंसर क्या होगा। ये ऊपर अभी एक बच्चे ने क्वेश्चन भी पूछा था, सर ये वाला क्वेश्चन भी होगा क्या? तो भैया आ गया आपका ये वाला क्वेश्चन। देखिए जो मानव विकास होता है यानी मेरा आपका सभी का विकास ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, तो भाई आपका दोनों ही होता है आपका, ठीक है। ये आपका क्वांटिटेटिव भी होता है और क्वालिटेटिव भी होता है, यानी मात्रात्मक भी होता है, गुणात्मक भी होता है। लेकिन मैंने आपको वृद्धि में क्या बताई थी कि वृद्धि खाली आपकी मात्रात्मक होती है, यानी जो ग्रोथ होती है इसको सिर्फ मापा जा सकता है। जैसे जैसे हमारा वेट है हम इसको माप सकते हैं, अपनी हाइट है इसको भी माप सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहूं विकास को मापो, अगर मैं कहूं आप लोग सामाजिक विकास बच्चे का कितना हुआ है इसको माप सकते हो? नहीं माप सकते। बच्चे का कितना नैतिक विकास हुआ इसको माप सकते हो? नहीं माप सकते। तो मानव विकास दोनों ही है, मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है, और वृद्धि सिर्फ मात्रात्मक है क्योंकि इसको मापा जा सकता है क्वांटिटी में। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि क्या दृढ़ विश्वास है क्रिटिकल पेडागोजी का। एक शिक्षक को हमेशा कक्षा के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए, शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कना नहीं करनी चाहिए। अच्छा, ये बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं, यह अप्रासंगिक है, सारी चीज बच्चे के लिए हो रही है और बच्चों को यह अप्रासंगिक बोल दिया। शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। बताओ सही आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा। दो तो आपके वैसे गलत हो गए नेगेटिव देखते।
देखिए जो आंसर से हो जाएगा इसमें आपका फोर से हो जाएगा कि शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं, जो भी उनके परसेप्शन होते हैं, ठीक है, ये महत्वपूर्ण होते हैं। ये होता है आपकी क्रिटिकल पेडागोजी। और आपको पेडागोजी इसलिए पढ़ाई जाती है, आपके CTET में भी इसलिए दी जाती है ताकि आपको यहाँ से छठे हुए बच्चे ले सके। जो भी अपना बोर्ड टीचर बनाएगा आप लोगों को, तो कम से कम ये तो देख सके कि बच्चा हाँ भी कैपेबल है, उसके अंदर एबिलिटी है बच्चों को पढ़ाने की। तो पेडागोजी के थ्रू इसी चीज का आपका टेस्ट होता है कि आप बच्चों को कैसे पढ़ाओगे, कैसे उसके साथ बिहेव करोगे। अगला देखते हैं, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया? वेस्लर, बिने, स्पेरमैन या फिर रॉबर्ट स्टर्नबर्ग? बताओ सही आंसर क्या हुआ। देखिए एक मैंने आपको ट्रिक बताई थी, उस ट्रिक के माध्यम से आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा, जिसमें जिसमें मैंने आपको बुद्धि के सिद्धांत बताए थे। उसके अंदर क्या बताया था, एक बिने था जो दो सुपरमैन के साथ रहता था। दो सुपरमैन मतलब चार्ल्स स्पेयरमैन। दो सुपरमैन क्यों? क्योंकि इन्होंने द्विकारक सिद्धांत दिया था। एक बिना था यानी एक कारक सिद्धांत इन्होंने दिया था। उस ट्रिक वाली वीडियो को देख लेना, आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो इसका जो सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल आंसर है, एल्फ्रेड बिने ने बुद्धि परीक्षण दिया था। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका सौवा क्वेश्चन। देखो अभी तो हम सौ पर पहुंचे, इसलिए मैंने कहा ना आज CDP को खत्म कर देंगे आपका, ठीक है, ताकि हमें एग्जाम में परेशान ना करें। सौ तक आ गए। कोई भी नाराज हो सकता है, यह आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में, सही समय पर और सही उद्देश्य के लिए तथा सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं है। यह संबंधित है, किससे संबंधित है वो आपको बताना है। इमोशनल डेवलपमेंट से यानी संवेगात्मक विकास से, सोशल डेवलपमेंट से, कॉग्निटिव डेवलपमेंट से या फिर फिजिकल डेवलपमेंट से। बताइए सही आंसर आपका क्या होगा। देखिए आंसर हो जाएगा भाई, बिल्कुल सही, सही दे रहे हो, इमोशनल डेवलपमेंट रीजन उसका बता दिया था। फिलहाल आप इसका पढ़िए, पहले तो अपनी एक जॉब ले लो, उसके बाद देखना छोड़ने छाड़ने की बात तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है वो आपको बताना है। इंटेलिजेंस के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है। बुद्धि एक निश्चित योग्यता है जो जन्म के समय ही निर्धारित होती है। दूसरा, बुद्धि को मानकीकृत परीक्षणों के प्रयोग से सटीक रूप से मापा एवं निर्धारित किया जा सकता है। थर्ड, बुद्धि एक एकात्मक कारक तथा उसकी एकात्मक विशेष क्या है, विशेषक है। फोर्थ, बुद्धि बहुआयामी तथा जटिल योग्यता का एक समूह है। बताइए सही स्टेटमेंट क्या है इंटेलिजेंस यानी बुद्धि से संबंधित। सही करा रहा हूं ताकि आप लोग इनको इंप्लीमेंट कर रहे हो। तो आंसर देखो जिसका सही हो जाएगा फोर से हो जाएगा कि बहु आया बुद्धि बहुआयामी तथा जटिल योग्यता का एक समूह है। आंसर फोर से हो जाएगा, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने शिक्षा को बाल केंद्रित बनाने का प्रयास किया, चाइल्ड सेंटर्ड बनाने का प्रयास किया? Mahatma Gandhi, Rabindranath Tagore, John Dewey, Gijubhai Badheka. बताइए सही आंसर क्या होगा।
देखो क्वेश्चन थोड़ा सा इसमें मेरे ख्याल से एग्जामिनर ने कुछ अलग टाइप का दे दिया, बाल केंद्रित शिक्षा को बाल केंद्रित बनाने का प्रयास किया। अब इसको देना तो चाहिए था ना एग्जामिनर को कि पूरे विश्व की बात हो रही है यहाँ पर या खाली इंडिया की बात हो रही है, ठीक है। आधा क्वेश्चन इसने पूछ दिया। अब देखो अगर बात करें पूरे विश्व की बात करें तो जॉन डीवी ने प्रयास किया चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की, लेकिन इंडिया में जो लाने का इसको श्रेय जाता है तो इंडिया में लाने का श्रेय जाता है गिजुभाई बधेका को। आंसर इसमें सही हो जाएगा भाई आपका फोर से हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि कोलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरफ प्रवृत्त होगा, वो आपको बताना है। सही क्या होगा, व्यक्तिगत आवश्यकताएं तथा इच्छाएं, व्यक्तिगत मूल्य, पारिवारिक अपेक्षाएं या फिर अंतर्निहित संभावित दंड। बताइए आंसर क्या होगा आपका पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार, प्री कन्वेंशनल लेवल के अकॉर्डिंग। इसकी भी दो स्टेज मैंने आपको बताई थी, जैसे इनकी जो अवस्था है इनकी भी दो दो उप अवस्था है, ठीक है। तो उसके अंदर आपकी पहली क्या थी जी, आपका कमेंट ऊपर चला गया, मैं इसको ध्यान से नहीं पढ़ पाया, ठीक है, ऊपर चला गया वो आपका, दोबारा देखूंगा मैं देख लूंगा। चलिए आंसर आपका इसके अंदर से हो जाएगा फोर से हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। कमेंट इतनी जल्दी ऊपर जा रहे हैं मैं पढ़ भी नहीं पा रहा हूं क्योंकि सारा क्लास ध्यान क्लास के ऊपर रहता है। यदि मानसिक आयु और कालानुमर, क्या नाम है इसका, कालानुक्रमिक आयु यानी क्रोनोलॉजिकल एज और मेंटल एज दोनों सेम है यानी इक्वल है, तो आईक्यू क्या होगा, पचास, साठ, अस्सी, सौ। देखो मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया था, आईक्यू का फॉर्मूला क्या होता है, सिर्फ इसके अंदर फॉर्मूला आपको पुट करना है, M A upon C A into hundred, ठीक है। एम ए और सी आपकी क्या है, दोनों इक्वल है, तो कुछ भी मान लो, मैं मान लेता हूँ, मान लो एक मान लेता हूँ, आप लोग कुछ भी मान लो, तो one by one into hundred काट देंगे तो कितना आ जाएगा हंड्रेड। आंसर आपका हो गया फोर्थ, सही हो गया। चलिए देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, बेसिकली CTET भी आपका इतना ही सिंपल है, इसका बेफालतू में वैसी हवा बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है आरटीई 2009 के अकॉर्डिंग 60 छात्रों के लिए आवश्यक शिक्षकों की संख्या कितनी है। ऊपर मैंने आरटीई के बारे में आपको सारी चीजें बता दी, कब ये लागू हुआ था, ठीक है, और उसके अंदर 6 से 14 साल तक के बच्चों के लिए दी गई है शिक्षा, 6 से 18 आपका दिव्यांग हो गया। इसमें पूछा है 60 छात्रों के लिए शिक्षकों की कितनी संख्या होगी, 3, 4, 5 और 2। आपका सही आंसर हो जाएगा, सिंपल है भैया, आपका 2 की जरूरत है, 60 छात्रों के लिए 2, क्योंकि 30 पर 1 की होती है तो 60 के लिए कितनी हो जाएगी, 2 की जरूरत हो जाएगी। अच्छा आरटीई के अकॉर्डिंग कितने घंटे निर्धारित किए गए हैं वो भी बता दो, 45 घंटे निर्धारित किए गए एक टीचर के लिए, ये छूट गया था, बाकी आपका आरटीई सारा कंप्लीट करा दिया। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, छिपी हुई वस्तु ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त कर लेता है, वो आपको बताना है। Intentional behaviour, object permanence, problem solving या फिर एक्सपेरिमेंटल। बताइए सही आंसर क्या होगा।
हाँ आज ही मिल जाएंगे आपको नोट्स, आप मैसेज कर देना और आपको आज ही नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि टाइम तो वैसे भी कम बचा है ना, तो आपको जल्दी मिल जाएंगे, बेफिक्र रहिए आप लोग। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसके बारे में जीन प्याज आज की वीडियो के अंदर पूरा कंप्लीट करा दिया मैंने, जितनी भी जीन प्याज से चीजें बची हुई थी, तो आप लोगों ने देखते आंसर भी बता दिया होगा। सेकंड ऑब्जेक्ट परमानेंस, जैसे बच्चा छुपी हुई चीजों को ढूंढ लेता है अपने सेंसरी ऑर्गन्स के माध्यम से। क्वेश्चन आपका, एक विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है ताकि वह प्रवेश में उत्तीर्ण हो सके। एक विद्यार्थी की जगह अपने आप को सोचना आप लोग, ठीक है, आप लोग भी कठिन परिश्रम कर रहे हो ताकि आप लोग क्या हो सको, परीक्षा में पास हो सको CTET के अंदर। तो यह विद्यार्थी यानी आप लोग मुख्य रूप से किससे अभिप्रेरित हो वो आपको बताना है। इंडिविजुअली यानी व्यक्तिगत, आनुभविक, आंतरिक या फिर बाह्य। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। नीरज कुमार पुराने स्टूडेंट है, वो बोले कि सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, आपकी वजह से मेरे 104 मार्क आए, 104 नंबर आपके आए। ठीक नीरज जी, तो नीरज जी अपनी आगे की तैयारी करिए, वैकेंसी 2021 में जो आपको देखने को मिलेगी तो अपनी तैयारी स्टार्ट करिए। CTET का एग्जाम सिर्फ एक बार दो, इसका बार बार देने की जरूरत नहीं, एक बार पास दो, एक बार पास देने के बाद दोबारा मत दो इसको, ठीक है, सिर्फ अपनी जॉब के ऊपर फोकस करिए आप लोग। देखिए जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आपको दिख जाए कि कोई आदमी खूब मेहनत कर रहा है ताकि किसी चीज को पा सके वो, ठीक है, तो वो आदमी जो होगा वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होगा, इंटरनली रूप से अभिप्रेरित होगा, ठीक है, जैसा आप लोग कर रहे हो। जो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होगा उसके जो सक्सेस, सक्सेस होने के चांस होते हैं वो पूरे होते हैं, ठीक है, बहुत चांस होते हैं सक्सेसफुल होने के आंतरिक के, 100% नहीं कह सकते लेकिन बहुत चांस होते हैं। एक होता है आपका बाह्य, ठीक है, बाह्य क्या होता है, जब किसी काम को मोट बाहर से कुछ दिया जाता है, मान लीजिए रिवॉर्ड दे दिया बच्चों को, पुरस्कार दे दिए कि जैसे बेटा एक काम कर, तू CTET का एग्जाम पास कर ले और CTET का एग्जाम पास करने के बाद तुझे बाइक दिला देंगे, या CTET एग्जाम करने के बाद तेरी शादी करा देंगे आप लोग, ठीक है, या CTET का एग्जाम पास करने के बाद और क्या क्या कहेंगे कि और भी कुछ ना कुछ मतलब लालच दे देंगे, पुरस्कार दे देंगे इस तरीके से, तो हो जाएगा आपका बाह्य अभिप्रेरित। तो बच्चा यहाँ पर आंतरिक रूप से नहीं पढ़ेगा, सिर्फ बाह्य रूप से पढ़ेगा ताकि हमें ये चीजें मिल जाए, ठीक है। तो आपको आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होना है हमेशा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से आनुवांशिकता संबंधी कारक है वो आपको बताना है। आंखों का रंग, सामाजिक गतिविधि में भागीदारिता, समक्ष व्यक्ति के समूह, समूह के प्रति अभिवृत्ति या फिर चिंतन पैटर्न। बताइए इसे आंसर क्या, उसमें टाइम चाहिए। इसका सही आंसर हो जाएगा इसमें आपका फर्स्ट, आंखों का रंग आनुवांशिकता से संबंधित हो जाएगा। मैंने आपको क्या बताया था, जो भी जीन्स हमारे पेरेंट्स से हमको मिलते हैं, ठीक है, वो होते हैं आनुवांशिकता। जैसा आंखों का रंग मिल गया, हाइट हो गया, चिंतन हो गया, ये सब होते हैं हमारे जीन्स, ठीक है। पहला आंसर से बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। इसे देखिए, अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा चक्र यानी मोटिवेशन साइकिल निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है वो आपको बताना है। देखो चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, बताइए सही ऑप्शन क्या होगा मोटिवेशन साइकिल के बारे में। मैं भी थोड़ा सा बच्चों के कमेंट देख लूं, मैं भी बहुत देर से पढ़ा रहा हूं, ठीक है।
थैंक यू विनय जी। देखो अभी तक इतने हजारों बच्चे जुड़े हुए हैं लाइव, इसका मतलब बच्चे में डेडिकेशन आप लोगों में पढ़ने के लिए। मोटिवेशन साइकिल, इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था ना मोटिवेशन साइकिल के बारे में, तो यहाँ बन जाएगी, ये आपको समझ में नहीं आएगी। देखो आपको बताऊं अगर मैं आपको, चलो मैं आपको ऑप्शन के थ्रू समझाता हूँ इसको। देखो आंसर जो इसमें सही हो जाएगा, आंसर हो जाएगा भाई इसमें आपका फोर सही हो जाएगा। देखो अभिप्रेरणा चक्र मोटिवेशन साइकिल में सबसे पहली चीज क्या होती है भाई, सबसे पहली चीज क्या होती है, नीड होती है। सबसे पहली चीज नीड होगी। आपको क्या नीड है, आपको जॉब की नीड है। मान लीजिए किसको नीड है, अब इसको ऐसे समझो, मान लो कोई बच्चा है और वो बच्चा सो रहा था। अब बच्चा सो रहा था तो सोने के बाद सबसे पहले बच्चे को क्या लगेगी, बच्चों को सबसे पहले चाहिए भोजन, खाना, यानी उसको सबसे पहले किस चीज की नीड है, उसको नीड है भाई भोजन की, ठीक है, ये होगी नीड। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है आपका ड्राइव, यानी चालक, यानी ड्राइवर, यानी जो इसको पाने में मदद करेंगे, ठीक है, वो हो जाएगा आपका ड्राइव के अंदर हो जाएंगे भूख, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, उत्तेजना हो जाएगी। इसको पाने के लिए जो हम चीज करेंगे, ताकि जैसे इसको क्या मान लीजिए लड्डू मिलेगा उसको, ठीक है। उसके अलावा लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, ये इसके बाद हो जाएगा, उपलब्धि हासिल कर ली उसने और उत्तेजना में कमी। तो समझ गए इस स्टेप के बारे में कि मतलब सबसे पहले होनी चाहिए नीड, उसके बाद बाकी सारे के सारे स्टेप है। इसको मैं बहुत अच्छी तरीके से समझा पाता, लेकिन पूरा क्वेश्चन ही स्क्रीन पर आ रहा है। तो एक काम करना, वीडियो को देख लेना उस वाले को जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, आपको क्लियर हो जाएगा, आंसर आपका फोर से हो जाएगा। ये आपको ऐसे स्टेप बाय स्टेप देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की सदैव इस रूप में सहायता करती है कि वे एक विषय के क्षेत्र से प्राप्त ज्ञान को दूसरे विषय के क्षेत्रों के ज्ञान के साथ जोड़ सके, तो इससे किसको बढ़ावा मिलता है वो आपको बताना है। रिइंफोर्समेंट यानी पुनर्बलन, ज्ञान के सहसंबंध और अंतरण को यानी correlation of and transfer of knowledge, व्यक्तिगत विभिन्नता और यह शिक्षार्थी स्वायत्तता को। बताइए इसे आंसर आपका क्या होगा। देखिए यहां पर क्या काम कर रही है वो, एक सब्जेक्ट के क्षेत्र से प्राप्त ज्ञान को दूसरे ज्ञान के साथ जोड़ रही है, यानी भाई संबंध तो बना रही है। तो पहली चीज तो कोरिलेशन हो गया, सहसंबंध हो गया, यानी ऑप्शन आपका दूसरा सही हो गया। और ट्रांसफर को क्या, नॉलेज को क्या कर रही है, ट्रांसफर भी कर रही है, आंसर आपका दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स।
तो दोस्तों आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और प्लीज़ एक लाइक और एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप के अंदर वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और आगे भी अगर इस प्रकार की वीडियो चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप लोगों तक हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।